आज हमारा कौन सा टॉपिक शुरू होने वाला है? आज हमारा शुरू होने वाला है preposition. Preposition is a very beautiful topic. इससे भर भर के एरर्स आते हैं, ठीक है। preposition से भर भर के एरर्स आते हैं, बट दो इंपॉर्टेंट पार्ट है जहाँ से एरर्स आता है जिसको हम लोग इग्नोर कर देते हैं, लेकिन यूट्यूब पे मैंने काफ़ी पढ़ाया है। preposition का वो हिस्सा जो fixed preposition से रिलेटेड है। एक fixed preposition वाला भी आता है जो कि मैंने आपको काफ़ी सारा करवा भी दिया था प्री के पहले, और एक है फ्रेजल वर्ब, ठीक है। एक है fixed preposition और एक है फ्रेजल वर्ब। इससे भर भर के एरर्स आने वाले हैं। और फ्रेजल वर्ब का मैं एक नया प्लान लेके आ रही हूँ, मैं आप लोगों को यूट्यूब पे बता दूंगी। एक फ्रेजल वर्ब ना मैंने पहले भी यूट्यूब पे करवाया, एक और अच्छा सा करवाना है रिसेंट एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए, जो जो न्यू न्यू आया है। ये तो हो गया fixed preposition और फ्रेजल वर्ब। अब आप बोलोगे कि मैम तो आज वाले preposition में आप क्या पढ़ाओगे? हम कुछ कुछ इंपॉर्टेंट प्रेपोजिशंस करने वाले हैं, ठीक है। जैसे preposition of time में एट कहाँ लगता है, इन कहाँ लगता है, डबल ऑफ कहाँ लगता है, सिंगल ऑफ कहाँ लगता है, बिसाइड, अमंग, वो सब सारे करने वाले हैं, ठीक है। ये एक अलग ही चीज़ है fixed preposition और फ्रेजल वर्ब, और ये अलग चीज़, ओके। हम्म, तो चलो अब preposition, अगर मैंने आपसे पूछा, if I ask you कि what is a preposition, तो क्या आंसर दोगे? हम्म, अगर मैंने आपसे पूछा सिंपल लैंग्वेज में कि preposition होता क्या है, तो क्या एग्जाम्पल दो, मतलब क्या बोलोगे? What is a preposition? Slide नहीं दिया आज मुझे। सिंपल देखो, what, what is a preposition? Prepositions are relating words, ठीक है। लिखिए, ये भारी भरकम आपको डेफिनेशन देख के ना, ये भारी भरकम डेफिनेशन देख के आपको डर लगेगा कि ये क्या है, पूरा स्लाइड आपने डेफिनेशन में डाल दिया है। सिंपल लैंग्वेज में याद करो, what is a preposition? Prepositions are relating words. जैसे कंजंक्शंस आर ज्वाइनिंग वर्ड्स, वैसे ही प्रेपोजिशंस आर रिलेटिंग वर्ड्स। इसको संबंधवाचक बोलते हैं। They are relating words. Prepositions are relating words. Prepositions relate करता है, ठीक है। तो आप ये तो, ये तो सिर्फ डेफिनेशन है, तो आपको लगेगा कि वो what, what are these relating words, ये किसको रिलेट करता है। सबसे पहले, सबसे पहले याद रखना है कि अगर थोड़ा सा ये तो डेफिनेशन हो गया, preposition संबंध बताता है, रिलेट करता है। पहले तो इसका पोस्टमार्टम किया जाए ना, तो प्री प्लस पोजीशन, ठीक है, pre, pre plus position is equal to preposition. Preposition में इसका नाम preposition क्यों पड़ा है पहले ये देखते हैं। Pre plus position is equal to preposition. Position का मतलब क्या है? What is the meaning of preposition? Position, position का मतलब होता है स्थान, preposition का, पोजीशन का मतलब होता है प्लेस, और प्री का मतलब होता है पहले, पहले। तो preposition का स्थान किसके पहले होता है, ठीक है। preposition किसके साथ लगता है? preposition नाउन या प्रोनाउन के साथ लगता है, ठीक है, यस।
Preposition is use before a noun और अ प्रोनाउन। ठीक है, preposition का जो पोजीशन होता है पहले होता है, किसके पहले? It is use before a noun और अ प्रोनाउन। क्यों? क्योंकि preposition के बाद वाला वर्ड, preposition के बाद जो भी वर्ड आता है ना वो ऑब्जेक्ट होता है। ओके, preposition के बाद जो भी नाउन या प्रोनाउन आए वो ऑब्जेक्ट है, और किसी भी वर्ड को ऑब्जेक्ट होने के लिए उसको क्या होना है? नाउन या प्रोनाउन। ठीक है, किसी भी वर्ड को ऑब्जेक्ट होने के लिए क्या होना है? हमारे वाक्य का जो ऑब्जेक्ट होता है वो नाउन या प्रोनाउन होता है, और preposition के बाद आने वाले वर्ड ऑब्जेक्ट होते हैं। इसका मतलब है preposition के बाद नाउन या प्रोनाउन आता है, या, या नाउन और प्रोनाउन से पहले preposition का स्थान होता है। ठीक है, yes, neither of the two candidates has होगा, हैज, हैज। ओके, बीच बीच में ऐसा क्वेश्चन मत पूछिए। तो ये इतना तो आपने सीखा, pre plus position is equal to preposition. ठीक है, और preposition का नाम preposition क्यों पड़ा? ये किसके पहले आता है? ये नाउन या प्रोनाउन से पहले आता है। या preposition के बाद क्या आता है? नाउन या प्रोनाउन। क्यों? क्योंकि preposition के बाद ऑब्जेक्ट आता है, और ऑब्जेक्ट होने के लिए भी नाउन या प्रोनाउन होना है। और दूसरा, फिर आपके दिमाग में एक आएगा कि ये प्रेपोजिशंस रिलेट करता है, ये किसको रिलेट करता है? ये प्रे-, ये जो preposition है ये किसको रिलेट करता है? ये जिस नाउन या प्रोनाउन के पहले ये जो preposition आता है, ये उस नाउन या प्रोनाउन को सेंटेंस के किसी दूसरे वर्ड से रिलेट करता है, जोड़ता है, मतलब संबंध बताता है। यहाँ पे देखना, यहाँ म्यूजिक क्या है? He is fond of music, music is a noun. तो यहाँ पे देखो preposition किसके पहले आया? म्यूजिक के पहले। He slipped off the stairs, the लगा है, सबसे पहले तो ये नाउन है, नाउन है किस रूप में? ऑब्जेक्ट के रूप में। ठीक है, ऑफ preposition है और preposition के बाद ऑब्जेक्ट आता है, ऑब्जेक्ट है, और स्टेयर्स भी ऑब्जेक्ट है। ओके, और यहाँ भी ये preposition का ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट, और ये, ये जो ऑन है ये preposition है, ये किसके साथ आ रहा है? नाउन के साथ। यहाँ भी नाउन के साथ और यहाँ भी नाउन के साथ। और preposition का काम क्या है? जिस नाउन या प्रोनाउन के साथ वो लगता है उसका संबंध सेंटेंस में किसी दूसरे वर्ड के साथ बताता है, और वो दूसरा वर्ड कुछ भी हो सकता है। ठीक है, वो, अ, जिस नाउन या प्रोनाउन के साथ वो लगता है ना उसका संबंध सेंटेंस में किसी दूसरे वर्ड के साथ बताता है, और वो दूसरा वर्ड नाउन भी हो सकता है, एडजेक्टिव भी हो सकता है, एडवर्ब भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो देखो ये वाला जो preposition है ये क्या, ये किसको रिलेट कर रहा है? वो म्यूजिक को रिलेट कर रहा है फॉन्ड से। ही जो है वो म्यूजिक का शौकीन है और ये फॉन्ड एडजेक्टिव है, ये फॉन्ड एडजेक्टिव है, शौकीन है म्यूजिक का। तो यहाँ preposition ने क्या किया? नाउन को एडजेक्टिव से रिलेट किया। He slipped off the stairs, off the stairs से क्या किया? स्लिप किया। तो ये जो ऑफ है ये किसकी विशेषता बता रहा है? ऑफ the stairs, ये स्टेयर्स की विशेष, ये स्टेयर्स को रिलेट कर रहा है स्लिप से।
ठीक है, यहाँ पे preposition जो है ऑफ नाउन को रिलेट कर रहा है वर्ब से, नाउन को रिलेट कर रहा है वर्ब से। नीचे वाला the book is on the table, book कहाँ है? टेबल पर है। तो यहाँ preposition क्या कर रहा है? नाउन, जिस नाउन के पहले लगा है ना, उस नाउन को सेंटेंस में किसी नाउन से रिलेट कर रहा है। ठीक है, नाउन, नाउन से रिलेट कर रहा है। preposition किसी को भी किसी से रिलेट कर देगा। The book is lying on the table, तो यहाँ बुक, यहाँ टेबल है, ये जो ऑन है preposition का, का क्या काम है? टेबल को किससे रिलेट कर रहा है? बुक टेबल, जो, जो टेबल पे बुक लाइंग है, टेबल पर पड़ा हुआ है, वर्ब से रिलेट कर रहा है। तो यहाँ preposition ने नाउन को वर्ब से जोड़ा, रिलेट किया, नाउन को वर्ब क्या है, नाउन को वर्ब से रिलेट किया। यहाँ पे देखो there is a temple beside my house, यहाँ पे बिसाइड preposition है। ये preposition किसको जोड़ रहा है? घर को किससे जोड़ रहा है? टेम्पल से। घर कहाँ पे है? टेम्पल के बगल में। तो यहाँ preposition नाउन को नाउन से जोड़ रहा है। ओके, नाउन को नाउन से जोड़ रहा है। तो that is why, that is why मैंने यहाँ पे लिखा है what is a preposition is pre plus position is a word that is placed before a noun और अ प्रोनाउन। preposition नाउन या प्रोनाउन से पहले आता है और ये नाउन या प्रोनाउन से पहले आकर उस नाउन और प्रोनाउन का रिलेशन वाक्य में किसी दूसरे वर्ड के साथ बताता है। और वो दूसरा वर्ड ना नाउन भी हो सकता है, प्रोनाउन भी हो सकता है, एडवर्ब भी हो सकता है, एडजेक्टिव भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी। लाइंग, लाइंग यहाँ पे एडजेक्टिव नहीं है, lying is not an adjective, यहाँ पे लाइंग वर्ब का काम कर रहा है। ओके, हाँ <laughs> मैंने रिमूव नहीं किया आफ्ताब। हाय मैम, मैं आपका एडमिन हूँ, मैंने, मैं नहीं हैंडल करती हूँ ना, हो सकता है कुछ एडमिन आए होंगे, रिमूव किया होगा, मैं किसी को थोड़ी रिमूव करती हूँ। तो ये तो आपको क्लियर हो गया preposition होता क्या है, इसका काम क्या है, रिलेट करना। जिस नाउन या प्रोनाउन के साथ पहले वो लगता है उसको, उस नाउन या प्रोनाउन को वाक्य में किसी एडजेक्टिव से भी जोड़ सकता है, किसी वर्ब से भी जोड़ सकता है, किसी नाउन से भी जोड़ सकता है, किसी वर्ब से भी जोड़ सकता है, नाउन को नाउन से भी जोड़ सकता है। ठीक है, ये सब डेफिनेशन हो गया। अब दूसरी बात कि preposition का प्लेस कहाँ पे होता है, preposition कहाँ पे लगाया जाता है। preposition वाक्य के अंत में भी लग सकता है, preposition वाक्य के बीच में भी लग सकता है और शुरू में भी लग सकता है, कहीं भी लग सकता है। यहाँ पे देखो the postman was standing at the door step, यहाँ बीच में लगा है। पोस्टमैन कहाँ खड़ा था? डोर स्टेप पे, तो एट यहाँ preposition है जो बीच में लगा है। नेक्स्ट देखो at the time of opening ceremony, यहाँ पे जो एट है ये भी preposition है। और कई बार बच्चों का, बच्चे सोचते हैं ना कि सेंटेंस के जो शुरू में आ गया वही वाक्य का सब्जेक्ट हो गया, ऐसा नहीं है। ये एट preposition है, ठीक है, ये एट preposition है और preposition के बाद जो भी आया ना वो preposition का ऑब्जेक्ट है। तो गलती से भी ना इसको आप सेंटेंस का सब्जेक्ट मत समझ लेना। सेंटेंस का सब्जेक्ट ये है द मिनिस्टर, सब्जेक्ट ये है और वर्ब ये है।
ये तो ऑब्जेक्ट था, इसको मैं उल्टा करके भी लिख सकती, लिख सकती थी, the minister was present at the time of opening ceremony. तो हम, हम अपने वाक्य को preposition से भी स्टार्ट कर सकते हैं, बट preposition के बाद जो नाउन या प्रोनाउन आया ना उसको ऑब्जेक्ट समझना, सब्जेक्ट मत समझना, ठीक है। दूसरा, दूसरा व्हाट, एक तो यहाँ, आ, यहाँ पे preposition कहाँ पे लगा है, बीच में लगा है। यहाँ पे preposition कहाँ पे लगा है, शुरू में लगा है, और यहाँ पे preposition लास्ट में लगा है। तो preposition can be used इधर इन द बिगनिंग और in the middle of the sentence और एंड में भी यू कैन यूज। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि मैम यहाँ तो preposition का ऑब्जेक्ट है, ठीक है, यहाँ भी preposition का ऑब्जेक्ट है, लेकिन यहाँ तो आपने preposition से सेंटेंस को एंड ही कर दिया, यहाँ तो मेरे को कोई ऑब्जेक्ट नहीं दिख रहा है, बट आपने तो बोला है कि सेंटेंस में preposition के बाद ऑब्जेक्ट चाहिए। अब मुझे बताओ कि ये जो एट preposition है इसका ऑब्जेक्ट कौन सा है, इसका ऑब्जेक्ट, uh, कौन सा है? हम्म, बताना, हम्म, बताओ, अंडरस्टूड नहीं है। <laughs> ये देखो, ये देखो, ये हमारा वर्ब है, सॉरी ये सब्जेक्ट है और ये वर्ब है। यू आर लुकिंग, ये तो सब्जेक्ट वर्ब है। अब ये एट preposition है, इसका ऑब्जेक्ट ये है। At what are you looking, ठीक है, what are you looking at या at what are you looking, ऐसा भी करती ना, एट व्हाट, यहाँ तो दिक्कत नहीं होती। At what are you looking, यहाँ पे तो आपको दिक्कत नहीं होने वाली थी, at what are you looking. तो यहाँ तो एट का preposition का ऑब्जेक्ट व्हाट है, यहाँ भी preposition का ऑब्जेक्ट व्हाट है, व्हाट है, ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट है। ओके, तो सेकेंड स्टेप में हमने देखा कि preposition कहीं भी लगाया जा सकता है। अब हमें preposition को पढ़ना कैसे है, हम लोग preposition को तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। हम पहले वो सारे preposition पढ़ेंगे ना जो टाइम बताएगा, फिर वो सारे preposition पढ़ेंगे जो प्लेस बताएगा, फिर वो सारे preposition पढ़ेंगे जो डायरेक्शन बताएगा, ठीक है, बारी बारी से पढ़ेंगे। जैसे, जैसे मैंने लिखा, सॉरी, देखो यहाँ भी डाउन नहीं है, ये डॉन है, डॉन, डॉन का मतलब है सुबह, भोर। तो यहाँ भी एट preposition है, यहाँ भी एट preposition है और यहाँ भी एट preposition है, ठीक है, यहाँ भी एट preposition है। But he will come at dawn, वो सुबह में आएगा, भोर में आएगा। तो यहाँ जो एट है, it is denoting, it's a preposition, but since it is denoting time ना, तो so it's a preposition of time. He aimed at the bird, उसने किस ओर निशाना लगाया, तो उसने बर्ड की ओर लगाया, तो this is a preposition of direction. A single preposition can act in any of the ways. At, at in the sentence can act as a preposition of time since it is denoting time. Dawn is denoting time, at over here is denoting direction, so it is a preposition of direction. और he was standing at the bus stop, bus stop के पे खड़ा था, तो यहाँ place बता रहा है, so this is a preposition of place और position.
ओके, तो यहाँ पे देख लो, एक होता है preposition of time, एक होता है प्लेस और एक होता है डायरेक्शन। और एक ही preposition वाक्य में अलग अलग तरीके से काम कर सकता है, कहीं डायरेक्शन बन सकता है, जैसे he was standing in the room, in the room मतलब रूम में खड़ा है तो वो preposition of place है। He will come in the morning, तो वो आपका टाइम हो गया। अब हम क्या करेंगे ना, इन तीनों preposition में सबसे पहले हम वो सारे प्रेपोजिशंस पढ़ेंगे जो टाइम बताता है, फिर हम वो सारे preposition पढ़ेंगे जो प्लेस बताता है, फिर हम डायरेक्शन वाला अलग से करेंगे, ठीक है, डायरेक्शन वाला अलग से करेंगे। चलो पहले हम प्लेस वाला कर, सॉरी टाइम वाला करते हैं, ठीक है। और टाइम वाले में ना सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे इम्पोर्टेंट जो टाइम बताने वाले preposition में आता है वो है सिंस एंड फॉर। और आपको याद होगा ये सिंस एंड फॉर मैंने आपको टेंस में भी पढ़ाया है, ये मैंने आपको टेंस में भी पढ़ाया है। और उस समय मैंने बोला था ना कि ये सिंस एंड फॉर को मैं preposition में भी पढ़ाऊंगी, बट preposition में हम लोग preposition वाला एग्जाम्पल करेंगे और टेंस में मैंने टेंस वाला करवाया था। ये जो सिंस एंड फॉर है ये क्या बताता है, ये सिंस एंड फॉर टाइम बताता है, और जो वर्ड टाइम बताता है ना उससे टेंस का भी एरर जरूर आएगा। और सिंस एंड फॉर चूंकि preposition, वैसे सिंस एंड फॉर कंजंक्शन का भी काम कर जाता है, लेकिन यहाँ पे preposition पढ़ रहे हैं तो since and for as a preposition वाला भी एरर आ सकता है, टेंस वाला भी। अब हम देखेंगे कि preposition का एरर कैसा आता है, टेंस का एरर कैसा आता है, ठीक है। ओके, नहीं नहीं यहीं से पढ़िए अर्जुन, आप ऐसा करिए ना कि आप preposition यहीं से पढ़िए ना, कोई दिक्कत नहीं है। और जो मैंने चार टॉपिक पढ़ाया है ना आप उसका रिकॉर्डेड देख लेना, रिकॉर्डेड देख लेना। तो जब भी आपको whenever in a sentence you find this since and for, तो go check the errors of tense और गो फॉर preposition. और वैसा एक दो चीज़ और बताना है आपका कंफ्यूजन दूर करने का। ये जो सिंस एंड फॉर है, जब भी आप कोई चीज़ पढ़ते हो ना, जब भी आप कोई भी वर्ड पढ़ते हो ना, तो पहले तो उसके रूट पे जाओ, जानने की कोशिश करो कि वो वर्ड का पार्ट ऑफ स्पीच क्या है। ये जो सिंस एंड फॉर है ये वाक्य में preposition भी हो सकता है, ये कंजंक्शन भी होता है, कई बार तो ये एडवर्ब का भी काम कर जाता है सिंस। देखो यहाँ पे मैंने सेंटेंस लिखा, he has been absent, आज ना मेरे मैंने स्लाइड लिया नहीं है प्लेन वाला, he has been absent since Monday, ठीक है, मंडे से एब्सेंट है। और फिर मैंने लिखा he has been absent since I left. पहले तो मेरे को बताओ, क्योंकि सिंस का और फॉर का पार्ट ऑफ स्पीच जानना ज़रूरी है। तो पहले तो मेरे को बताओ कि ऊपर वाला सिंस क्या है, यहाँ पे सिंस क्या है और यहाँ पे सिंस क्या है, क्योंकि ये ना आपको पता होना चाहिए। सेंटेंस का पार्ट ऑफ स्पीच कैसे पता करते हैं ना, ये आपको पता होना चाहिए, तभी जाके आप आगे कुछ समझ पाओगे। बताओ, he has been absent since Monday. यहाँ मंडे, मंडे, यहाँ पे मंडे इसका ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ का सिंस preposition है, ठीक है, यहाँ का सिंस preposition है, ओके। और नीचे वाले में he has been absent since I left, जब से मैं गया हूँ ना तब से एब्सेंट है। देखो यहाँ पे एक सब्जेक्ट आ रहा है और एक वर्ब आ रहा है, और सब्जेक्ट और वर्ब मिलके क्या बनाता है, क्लॉज, और क्लॉज के साथ तो मैंने कंजंक्शन में पढ़ा दिया, कंजंक्शन है। अगर, अगर, अगर मैं ये लिखूं सिंस I left, अब आप बोलोगे ना कि मैम यहाँ सिंस को आपने preposition क्यों नहीं माना, सिंस को आपने preposition क्यों नहीं माना, क्योंकि preposition के बाद ऑब्जेक्ट आता है, preposition के बाद तो ऑब्जेक्ट आता है, बट I, आई तो ऑब्जेक्ट नहीं है ना, आई तो सब्जेक्ट का काम करता है, आई सब्जेक्टिव केस होता है, आई का ऑब्जेक्टिव केस मी होता है, मी। तो यहाँ तो ये अगर ये preposition होता तो यहाँ तो मी लगना चाहिए था ना, इसलिए ये preposition नहीं है, ये कंजंक्शन है, ठीक है। यहाँ पे सब्जेक्ट वर्ब आ गया है, क्लॉज आ गया, कंजंक्शन है, ठीक है। और यहाँ पे दो क्लॉज है, देखो ही सब्जेक्ट है, हैज बीन वर्ब है, और सब्जेक्ट वर्ब मिलके क्या बना रहा है, क्लॉज, और यहाँ भी क्लॉज है, और इन दोनों क्लॉज को, अ, सिंस जोड़ रहा है, तो since over here is a conjunction, ठीक है। तो सबसे पहले सीखना है कि सिंस preposition भी हो सकता है, सिंस कंजंक्शन भी हो सकता है। वो कैसे डिसाइड करेंगे वो तो आप सेंटेंस में देखोगे किस तरह से यूज है, ठीक है। ये एक हो गया आपका। अब आ जाओ सिंस एंड फॉर से रिलेटेड preposition का एरर क्या, क्या होता है, और सिंस एंड फॉर में देखती हूँ क्या डिफरेंस है, ठीक है। सिंस एंड फॉर में क्या डिफरेंस है, इससे रिलेटेड ना टेंस का भी एरर आता है और preposition का भी एरर आता है। अगर आपसे कोई पूछे कि सिंस एंड फॉर में क्या डिफरेंस है, ठीक है, सिंस एंड फॉर में क्या डिफरेंस है, तो आप लिख लो साइड में, ठीक है। कहीं पे मुझे ना मुझे स्लाइड ले लेना चाहिए था, चलो यहाँ पे मेरे को स्लाइड मिल रहा है, यहाँ पे लिखो। सिंस क्या बताता है, सिंस बताता है पॉइंट ऑफ टाइम, एक डेफिनेट पॉइंट ऑफ टाइम, ठीक है, ठीक है। और यहाँ पे डेफिनेट लिख लो, डेफिनेट पॉइंट ऑफ टाइम बताता है, ओके। और फॉर क्या बताता है, फॉर बताता है आपका लेंथ ऑफ टाइम, That is duration, duration बताते हैं, डेफिनेट पॉइंट ऑफ टाइम। ये और आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये क्या है, डेफिनेट पॉइंट ऑफ टाइम और लेंथ ऑफ टाइम में क्या डिफरेंस है, बता रही हूँ। एक निश्चित पॉइंट ऑफ टाइम के लिए सिंस लगाते हैं और ड्यूरेशन के लिए, ड्यूरेशन मतलब लेंथ ऑफ टाइम, या तो आप लेंथ ऑफ टाइम लिखो या ड्यूरेशन। सपोज आपने अपना काम दो बजे स्टार्ट किया, दो बजे एक फिक्स पॉइंट है और आपने एक फिक्स पॉइंट पे आके चार बजे, ठीक है, आपने अपना काम दो बजे स्टार्ट किया और एक दो बजे क्या है, एक निश्चित पॉइंट ऑफ टाइम, एक निश्चित पॉइंट ऑफ टाइम पे काम स्टार्ट किया और एक निश्चित पॉइंट ऑफ टाइम पे आके काम खत्म कर रहे हो चार बजे। लेकिन इस दो से चार आने में आपने एक ड्यूरेशन, आपने एक लेंथ ट्रैवल किया ना, कितने घंटों का, टू आवर्स का। तो ये टू आवर्स जो आपने दो से चार में आपका पॉइंट अपने दो बजे अपने जगह पे फिक्स्ड है, चार बजे भी अपने जगह पे फिक्स्ड है, मूव क्या किया आपका, मिनट सेकेंड्स आवर्स मूव किया, तो ये क्या है, लेंथ है। और लेंथ ऑफ टाइम के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, फॉर। और पॉइंट ऑफ टाइम के लिए क्या यूज़ करेंगे, सिंस। सिंस टू पी एम बोलूँगी but for two hours, for two hours, yes, ठीक है, हाँ, for two hours, since two P M but for two hours. Again आपने अपना काम स्टार्ट किया मंडे को, आपने अपना काम स्टार्ट किया मंडे को एक फिक्स पॉइंट पे, और आपने काम खत्म किया फ्राइडे को, ठीक है, मंडे से स्टार्ट किया, फ्राइडे को ख़त्म किया, लेकिन मंडे से फ्राइडे आने में चार दिन लगा ना, चार दिन लगा, फोर डेज लगा, तो फोर डेज के लिए मैं क्या यूज़ करूँगी, फॉर। बट मंडे तो फिक्स्ड है, मंडे तो मूव नहीं कर रहा है, फ्राइडे भी अपनी जगह पे फिक्स्ड है, तो फिक्स टाइम के लिए हम यूज़ करेंगे सिंस मंडे। लेकिन but four days is a length, Monday से च-, फ्राइडे आने में चार दिन का लेंथ ट्रैवल किया, तो so this is, uh, for, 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 for four days. Monday से फ्राइडे आने में you travelled a duration of four days. चलो नेक्स्ट, मैम लिखने का टाइम दीजिए, इसलिए मैंने दे दिया टाइम। लिख लिया सबने। सपोज आपने अपना काम स्टार्ट किया <laughs> 2014 में, ठीक है, और आके ख़त्म किया 2016 में, तो 2014 फिक्स्ड है सिंस 2014, बट 14 से 16 आने में दो साल लग गए ना, तो that is two hours, two years, two years, ठीक है। अब चलो स्टार्ट किया जाए। राम राम मैडम कर रहे हैं, बस पढ़ने पे ध्यान दीजिए। अब क्लास शुरू हो गया, राम राम का टाइम खत्म। अभी मैं आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे रही हूँ, लिख लिया सबने? Okay, let me give you some more examples. हम्म, ये तो कर लिया आपने। Since denotes a definite point of time और फॉर डिनोट्स लेंथ। चलो अब मुझे बताओ, रुको इसको हटा देती हूँ। He has been living here since या फॉर अ मंथ, बताना।
He has been living here. और सिंस में याद रखना ना, सिंस में एकदम डेफिनेट पता चलता है, ठीक है, डेफिनेट। जैसे मैंने लिखा सिंस, सिंस 2016, तो डेफिनेट ईयर पता चल रहा है ना, डेफिनेट है 2016। अगर मैंने लिखा फॉर अ मंथ, ठीक है, for a month, for a month में क्या है, फॉर अ मंथ में डेफिनेट नहीं पता चल रहा है। एक मंथ में ना, एक मंथ से जनवरी से फरवरी भी एक मंथ हो सकता है, ठीक है, मार्च से अप्रैल भी एक मंथ हो सकता है, एक मंथ में कोई सा भी मंथ हो सकता है, दिसंबर से जनवरी भी हो सकता है। तो फॉर में डेफिनेट नहीं होता है, बट सिंस में डेफिनेट पता चलता है, सिंस में डेफिनेट है। तो मुझे बताओ he has been यहाँ पता चल रहा है ना, वो एक मंथ से यहाँ पे रह रहा है। एक मंथ में कोई भी मंथ हो सकता है, जनवरी से फरवरी, अप्रैल से मई, जुलाई से अगस्त, कोई भी एक मंथ हो सकता है। और एक मंथ एक ड्यूरेशन है, इसीलिए फॉर लगाओ, for, for. He has been, अभी कोई कुछ नहीं पूछेगा, आपके जो भी मुझे डाउट्स दिख रहे हैं ना सब आने वाले स्लाइड्स में क्लियर हो जाएगा। He has been living here dash January, जनवरी में तो निश्चित पता चल रहा है ना, जनवरी में निश्चित पता चल रहा है, तो सिंस लगाओ। सिंस कब से, निश्चित जनवरी, एक निश्चित मंथ का नाम पता चल रहा है। January is a point of time, और पॉइंट ऑफ टाइम के लिए हम सिंस लगाएँगे, month is a duration. Next, I have known him dash 2014। आज आपके एक बजे वाला भी क्लास है अनअकैडमी पे, जो इंद्रधनुष पे एक से दो बैच होता है ना, ठीक है, वन टू टू ओ क्लॉक जो बैच होता है वो कैप का, जिसका लिंक मैंने टेलीग्राम पे डाल दिया है, तो जो बच्चे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है मैंने। हाँ, 2014 एक निश्चित ईयर का है, तो सिंस, बट वो एक साल से मैं उसको जानता हूँ, एक साल में कोई भी हो सकता है, 16 से 17 भी एक साल है, 19 से 20 भी, 22 से 23 भी, तो और year is a duration. He has been working dash Monday, he has been working dash Monday, निश्चित टाइम बता रहा, कब से, सिंस मंडे, बट वो एक वीक से काम कर रहा है। मंडे से मंडे एक वीक हो सकता है, ट्यूसडे से ट्यूसडे भी एक वीक हो सकता है, संडे से संडे भी, कोई भी वीक हो सकता है, तो फॉर, फॉर। हाँ, अब यहाँ पे सेंटेंस देखना, अब मैं एक सेंटेंस लिखूंगी, तीन सेंटेंस एक साथ लिखूंगी। ये तो इजी इजी वाला था, सब बच्चों को पता है, ठीक है, इजी इजी वाला था। अब मैं आपको ना दो तीन सेंटेंस लिख के बताऊंगी, रुको यहाँ वाला हटा रही, नेक्स्ट क्लास से मैं स्लाइड पहले से ही ले लूंगी। ये देख, he has been absent since या फॉर मंडे, पेन आज प्रॉब्लम कर रहा है। He has been absent since and for Monday. He, तो दूसरा पेन करवा रही हूँ। विकास, <clears throat> पहले इसको लिखिए, ठीक है। 4 सेंटेंसेस आई हैव रिटन। हाँ, अम, कुछ स्टूडेंट्स ना, अ, अभी मैं पढ़ा रही थी तो कुछ स्टूडेंट्स के कमेंट्स में डाउट्स आ रहे थे कि मैम लास्ट वाला आ गया तो क्या हो गया, तो मैंने उन्हें बोला कि बस थोड़ा सा होल्ड योर हॉर्सेस, थोड़ा सा वेट करो, जैसे जैसे स्लाइड आगे बढ़ते जाएगा ना तो मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगी, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो, he has been absent since and for Monday, तो इसमें तो आपको ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। He has been absent since and for Monday, और मंडे एक पॉइंट ऑफ टाइम है और पॉइंट ऑफ टाइम के लिए हम सिंस लगाते हैं, सिंस लगाते हैं, दिस इज करेक्ट, ओके। और he has been absent dash a week, Monday एक निश्चित पॉइंट ऑफ टाइम है तो आपने सिंस लगाया, बट वो एक हफ्ते से एब्सेंट है, एक हफ्ते में कोई सा भी हफ्ता हो सकता है ना, मंडे से Monday is also 1 week, Tuesday से ट्यूसडे भी एक वीक, कोई भी वीक हो सकता है, तो आप फॉर लगा रहे हो, फॉर। यहाँ तक तो बच्चों का क्लियर है। अब कुछ बच्चे बोल रहे थे मैम यहाँ तो लास्ट वीक है और यहाँ पे लास्ट 2 वीक्स है। अब मुझे बताओ कि थर्ड वाले का आंसर क्या है? He has been absent dash last week. यहाँ पे क्या बता रहा है ना, वो एक हफ्ते से एब्सेंट है, एक हफ्ता में कोई भी एक हफ्ता हो सकता है, मंडे से मंडे भी एक हफ्ता है, वेंसडे से वेंसडे भी कोई भी एक हफ्ता हो सकता है, बट यहाँ पे इन्होंने निश्चित कर दिया है, निश्चित कर दिया है मतलब पिछले एक हफ्ते से, लास्ट, लास्ट वीक से मतलब बीता हुआ वीक, तो यहाँ पे तो लास्ट लगा के नो डाउट यहाँ पे वीक लगा है, और आप बोलोगे मैम यहाँ तो वीक के साथ आपने फॉर लगाया, बट यहाँ पे इन्होंने निश्चित कर दिया कौन सा वीक, बीता हुआ वीक, तो यहाँ पे सिंस लगाओ, सिंस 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 सिंस। फिर दोबारा कोई, फिर दोबारा आपके मन में एक डाउट आएगा, he has been absent since या फॉर लास्ट 2 वीक्स, तो आप बोलोगे कि मैम जहां भी लास्ट आ जा रहा है ना तो वहां पे तो निश्चित हो जा रहा है और आप वहां पे सिंस लगा रहे हो, तो यहाँ पे तो सिंस लगाया आपने, सिंस लास्ट वीक, और यहाँ भी तो लास्ट 2 वीक्स है, यहाँ भी तो लास्ट 2 वीक्स है, लास्ट 2 वीक्स मतलब बीते हुए, जो अभी 2 हफ्ते बीते हैं, तो यहाँ भी तो निश्चित हफ्तों की बात हो रही है जो 2 हफ्ते बीते हुए हैं, लेकिन फिर भी हम यहाँ पे सिंस नहीं लगाएंगे, फॉर लगाएंगे, क्योंकि सिंस एक पॉइंट ऑफ टाइम बताता है और सिंस के साथ हम प्लूरल नहीं लगाते हैं, ठीक है। यहाँ पे 2 वीक्स, 2 वीक्स प्लूरल लगा है और जब भी प्लूरल आ गया तो एक ड्यूरेशन बताया जा रहा है, तो यहाँ लास्ट लगने के बावजूद भी ना हम सिंस ना लगा के फॉर लगाए। जब भी प्लूरल आ गया, लास्ट 2 डेज, लास्ट 3 मंथ्स, तो उसके लिए हम for the last 3 months, for the last 3 days, weeks यहाँ पे प्लूरल आ गया, बट यहाँ का वीक तो सिंगुलर था निश्चित, तो हमने सिंस लगाया। ओके ओके, अनअकैडमी का कोर्स नहीं लेना है ना तो यूट्यूब से पढ़िए, यूट्यूब से पढ़िए। ये तो मैंने मेंस के बच्चों को बोला भी है, मेंस के बच्चे ना अब रिस्क नहीं ले सकते हैं। आपको मैं बोल रही हूँ कि ज़्यादा लंबा बैच मत लो, अनअकैडमी पे थ्री मंथ्स का ही लो। जितना रेगुलरिटी से अन अनअकैडमी पे होगा ना उतना रेगुलरिटी से यूट्यूब पे नहीं हो पाता है। और मेंस के बच्चे आप ज़्यादा आप लोग रिस्क भी नहीं ले सकते हैं, थोड़ा सा पैसे इन्वेस्ट करिए और थ्री मंथ्स का ले लीजिए, ठीक है। ये बैच अच्छा, जो कल से मेंस का बैच शुरू हो रहा है, क्योंकि रिकॉर्डेड लेना बेकार है। मैंने जितने भी मेंस के बैचेस पढ़ाए हैं ना, आई थिंक स्टूडेंट्स मुझे समझ रहे हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं कि मैंने अब तक जितना भी रिकॉर्डेड बैचेस पढ़ाया है तो वो तो पुराने पैटर्न पे था, तो आप रिकॉर्डेड पढ़ के क्या करोगे, आपका कोई फ़ायदा भी नहीं होगा, आपका पैसा वेस्ट चला जाएगा। आपको लगेगा कि रिकॉर्डेड बैच थोड़ा सा सस्ता मिल रहा है, लेकिन फ़ायदे का नहीं है ना। अब चूंकि पैटर्न बदला है तो रिकॉर्डेड बैच का कोई फ़ायदा नहीं है, आपको एट एनी कॉस्ट न्यू और लाइव बैच लेना होगा। तो आप देखो कैसे क्या कर सकते हो। हम्म, मेंस का बैच ना रिकॉर्डेड बेकार है, पैटर्न नया पैटर्न का कल से मैं कंटेंट देने वाली हूँ जो पुराने वाले बैचेस में मैंने नहीं पढ़ाया है, बेकार हो जाएगा ना। चलो ये हो गया, जल्दी जल्दी करते हैं, एक बजे से क्लास भी है। ये आपको बता दिया, last for a week, last week के साथ सिंस लगा लेना, ठीक है, और लास्ट टू वीक्स थ्री वीक्स आ गया तो वो सब लगा लेना। अब आ जाओ, अब, अब मुझे बताओ, दिस कस्टम, ये जो कस्टम है ये प्रचलन में है एंशियंट टाइम से। लास्ट वीक में सिंगुलर है तो सिंस लगाना, लास्ट टू वीक्स प्लूरल आ गया तो नहीं लगाना, प्लूरल आ गया ना तो सिंस नहीं लगा के फॉर लगाना। हम्म, अब बताओ। हाँ, तो आप बोलोगे कि मैम अभी तो आपने बोला, अभी तो आपने बोला कि सिंस के साथ प्लूरल मत लगाना, यहाँ पे प्लूरल आया है तो आप फॉर लगाना, नहीं ले, लेकिन यहाँ पे सिंस ही होगा, क्योंकि ये यहाँ का सिंस ना कोई प्लूरल नहीं है। एंशियंट टाइम मतलब प्राचीन काल से ये प्रथा चली आ रही है। जैसे एंशियंट, आपने अपनी हिस्ट्री को थ्री फेजेस में डिवाइड किया, थ्री पॉइंट्स में, एशियंट, एंशियंट हिस्ट्री, मेडिवियल है, और दूसरा क्या है, एंशियंट, मेडिवियल और मॉडर्न है। तो ये कोई ड्यूरेशन नहीं है। This are, this, these are the different points in history, these are the different stages in history. तो ये सब एक फिक्स्ड पॉइंट है, तो इसके लिए आप सिंस लगाओ, सिंस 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 लगाओगे, क्योंकि प्लूरल आ गया निशांत। यही तो मैं बताना चाह रही थी कि आपके दिमाग में आएगा ना कि मैम यहाँ भी तो बीते हुए दो हफ्तों की बात हो रही है, सिंस लगाइए, बट सिंस के साथ हम प्लूरल नहीं लगाते। दो हफ्ता मिल के ना पॉइंट नहीं बनाता, दो हफ्ता मिल के ड्यूरेशन बनाता है। उसी तरह ये प्रथा चली आ रही है टाइम इमेमोरियल। टाइम इमेमोरियल का मतलब होता है ये प्रथा बहुत प्राचीन, बहुत लंबे समय से चली आ रही है। तो टाइम इमेमोरियल के साथ हम फ्रॉम नहीं लगाते, सिंस लगाते, सिंस। बट कभी-कभी हम टाइम इमेमोरियल के साथ फ्रॉम भी लगा देते हैं, ये भी सही है, both of them are correct.
फॉर तो बिल्कुल मत लगाना। टाइम मेमोरियल का, टाइम इमेमोरियल का मतलब होता है बहुत लंबे समय से ये प्रथा चली आ रही है, तो इसके साथ भी फ्रॉम मत लगाना, सॉरी इसके साथ फॉर मत लगाना, सिंस लगाना। सिंस भी सही है, और अगर आपके एग्जाम में फ्रॉम भी आ गया ना, दोनों सही, दोनों, both of them are correct, both of them are correct, दोनों करेक्ट है, दोनों करेक्ट। ओके, तो कंफ्यूज नहीं होना है कि मैम एंशिएंट टाइम तो प्लूरल है और प्लूरल के साथ तो आपने फॉर बोला, बट यार ancient time is not plural, it is a specific point in history, ancient, medieval, modern. ठीक है। अरे मिड नाइट वाला क्यों पीछे पड़ गए, वो आएगा, पीछे आएगा midnight. <laughs> He has been playing cricket, बचपन से क्रिकेट खेल रहा है, तो आपका बचपन भी तो आपके लाइफ का एक स्पेसिफिक पीरियड ही है ना। पहले आप जब जन्म लेते हो तो आप इन्फेंट होते हो, नवजात शिशु, फिर आप क्या बनते हो, फिर एक टॉडलर बनते हो, चलने फिरने लगते हो, फिर आप चाइल्ड बनते हो, फिर आप एडोलसेंस वाले स्टेज में जाते हो, फिर टीनेज होते हो, ठीक है, फिर अडल्ट बनते हो, फिर मैनहुड आता है, ठीक है, फिर ओल्ड हो जाते हो, ओल्ड बन जाते हो। तो what are all these, all these are the different different point in your life. तो फॉर चाइल्डहुड नहीं होगा, since is a particular point in your life, since, since childhood. If I, if I talk about since and from ना, okay, if, uh, other, uh, from childhood is also correct and since childhood, uh, sorry, from time immemorial is also correct and since time immemorial is also correct, both of them are correct. Okay, when it comes in the error detection na, so that should be no error, we don't have any error in the sentence. But if you face a situation where you have to choose between two, okay, and that is a situation, a situation that comes in fill up the blanks. Whenever in the fill up, fill up the blanks na, you have both the options before you, and in the fill, fill up the blanks you have to choose only one na. So in that case you will have to choose from, because this is a phrase, this is a phrase, okay, previously in modern English, in, uh, old English, this phra-, phrase has been coined from using the word from. ये बना ही है from से, from time immemorial से, but modern English कहता है कि हम from के साथ साथ since भी लगा सकते हैं। वैसे तो दोनों करेक्ट है, अगर दोनों में चुनने की बारी आएगी ना तो हम फ्रॉम को चुनेंगे। ओके, नियोनेटल एज में नहीं चले जाना है, एकदम नियोनेटल है, इतना भी ज़्यादा नहीं चले जाना। He has been playing cricket, that is childhood. Okay, अब आपके दिमाग में आएगा कि मैम चलो इसको करके ख़त्म करती हूँ, फिर कल हम लोग स्टार्ट करेंगे। अब आपके दिमाग में आएगा कि मैम सिंस मंडे भी तो होता है और फ्रॉम मंडे भी तो होता है, हम मंडे के साथ सिंस भी लगा सकते हैं और हम मंडे के साथ फ्रॉम भी लगा सकते हैं, बट दोनों में डिफरेंस क्या है? सबसे पहले दोनों में सिमिलैरिटी क्या है? Monday is a point of time, तो पॉइंट ऑफ टाइम के लिए तो हम सिंस लगाते ही हैं और पॉइंट ऑफ टाइम के लिए हम फ्रॉम भी लगाते हैं, दोनों तो सेम ही है, फिर कैसे पता चलेगा, दोनों तो पॉइंट ऑफ टाइम बता रहा, कैसे पता चलेगा कि कहाँ सिंस लगेगा कहाँ फ्रॉम लगेगा। बट याद रखना ना कि सिंस वाला सेंटेंस, सिंस वाला सेंटेंस क्या बताता है, तब से लेकर अब तक। सिंस क्या करता है, पास्ट को प्रेजेंट से जोड़ता है, इस, इसलिए सिंस वाला सेंटेंस परफेक्ट होता है। अब मैंने लिखा I will start the work from Monday, मैं मंडे से काम स्टार्ट करूंगा, अभी किया नहीं है, तो वहां पे आप सिंस नहीं लगा सकते, क्योंकि सिंस में तो काम पास्ट में स्टार्ट हो चुका है, अभी उसका इफेक्ट है। परफेक्ट में यूज होता है बट, uh, फ्रॉम परफेक्ट में यूज नहीं होता है। नेक्स्ट, चलो बताओ कौन सा सेंटेंस, uh, इनकरेक्ट है, कौन सा सेंटेंस इनकरेक्ट। और सेशंस अच्छे लग रहे हैं तो लाइक भी कर देना है। क्लास, क्लास तो मैं सदियों से डेली ही लेती हूँ, इसको करके ना ख़त्म करती हूँ। I have my class from one o'clock. और पता नहीं स्टूडेंट्स को पता है कि नहीं, मैंने टॉपिक वाइज एरर का फ्री बैच स्टार्ट किया है, ठीक है। टॉपिक वाइज एरर का फ्री बैच है सैटरडे और संडे को। सैटरडे को मैंने कौन सा टॉप, सैटरडे को ग्यारह बजे और संडे को बारह बजे। संडे को मैंने preposition टॉपिक पढ़ाया है और सैटरडे को मैंने क्या पढ़ाया है, सैटरडे को सब्जेक्ट वर्ब पढ़ाया है, सब्जेक्ट वर्ब, ठीक है। और इस सैटरडे संडे ना मे बी मैं क्लास नहीं ले पाऊँ, इस सैटरडे संडे मुझे कुछ काम है, तो मैं कोशिश करूँगी ना कि वीक डेज में ही ले लूँ। ओके, हो सकता है कि एक क्लास में वेंसडे को ले लूँ, एक थर्सडे को, एक फ्राइडे को। ये स्पेशल क्लास है, ठीक है, ये स्पेशल क्लास है, सारे बच्चों के लिए फ्री है। जब भी मैं क्लास सैटरडे संडे के अलावा जब भी ले लूँ, लूँगी ना, तो टेलीग्राम पे जुड़ जाना, नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो इस सैटरडे संडे को ना लेकर मैं मंडे ट्यूसडे में से ही किसी दिन, मतलब फ्राइडे तक मैं किसी दिन ले लूँ, तो जुड़ जाना है टेलीग्राम पे, सारा चीज़ डाल। पहला वाला is correct, he is working here from Monday, पहला वाला is correct, but second वाला is wrong, क्योंकि सिंस, सिंस परफेक्ट में होता है, सिंस का काम होता है पास्ट को प्रेजेंट से जोड़ना, तो he has been, he has been, he has. चलो अब कल मैंने preposition में आपको सिंस एंड फॉर करवाया था, सिंस और फॉर में क्या डिफरेंस है, फिर लास्ट में हमने फ्रॉम भी किया था, और अभी हम preposition of time कर रहे हैं, ठीक है। preposition of time में क्या क्या, आज हम टाइम को ख़त्म कर लेंगे। preposition of time में एट भी आता है, इन भी आता है और ऑन भी आता है, ठीक है। एट भी आता है, इन भी आता है, ऑन भी आता है। अब चलो देखते हैं कि एट कहाँ और इन कहाँ यूज़ करेंगे। अभी हम preposition of time पढ़ रहे हैं, वैसे एट preposition of place के लिए भी यूज़ हो सकता है, हम प्लेस वाला बाद में करेंगे। और स्टूडेंट्स को बोलूँगी टेलीग्राम चैनल का लिंक कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है, टेलीग्राम पे जुड़ जाना, सारे पीडीएफ्स और जितने भी फ्री क्लासेस होते हैं वहाँ पे लिंक मिल जाएगा। एट क्या बताता है, निश्चित टाइम के लिए, एग्जैक्ट टाइम के लिए हम एट का यूज़ करते हैं। और हम इन का यूज़ कब करते हैं, फॉर लॉन्गर ड्यूरेशन, जब ड्यूरेशन लॉन्गर हो, लंबे अंतराल के लिए हम इन का यूज़ करते हैं। देखो, he arrived dash eight o'clock, eight o'clock क्या है, eight o'clock is a exact time, eight o'clock आपका एग्जैक्ट टाइम है, और जो मॉर्निंग है, मॉर्निंग, मॉर्निंग तो चार से पाँच घंटों का होता है, तो morning is a longer duration, लंबा ड्यूरेशन है मॉर्निंग चार से पाँच घंटों का, तो लंबे ड्यूरेशन के लिए हम इन लगाएंगे। और मॉर्निंग का ही एग्जैक्ट कितना, मॉर्निंग का ही एग्जैक्ट एट ओ क्लॉक, एट ओ ठीक है। तो he arrived at eight o'clock in the morning. तो at is for exact and in is for longer duration, ये तो आपको पता भी है पहले से। नेक्स्ट वाला, अब आ जाओ पार्ट्स ऑफ डे के साथ साथ, दिन के पार्ट्स के साथ क्या क्या preposition लगता है। एक दिन की शुरुआत कब होती है? दिन की शुरुआत होती है डॉन से। डॉन, डॉन का मतलब होता है अर्ली मॉर्निंग, ठीक है। Dawn is early morning, early morning जब सन राइज होता है, ठीक है। इस डॉन को, डॉन को hindi में बोलते हैं भोर। भोर अर्ली मॉर्निंग जब सुबह सनराइज होता है उसको हम डॉन बोलते हैं। इसको हम डॉन भी बोलते हैं, सनराइज भी बोलते हैं और डे ब्रेक भी बोलते हैं। दिन शुरू हो रहा है, जब पूरी तरह से उजाला हो जाता है तो मॉर्निंग हो जाता है। और दोपहर का एग्जैक्टली बारह बजे, दोपहर का एग्जैक्टली बारह बजे इज ट्वेल्व ओ क्लॉक डे, ठीक है। ट्वेल्व ओ क्लॉक का एग्जैक्टली बारह बजे इज नून। और आफ्टरनून बारह से चार वाला समय, बारह से चार पी एम वाला समय इज आफ्टरनून, ठीक है। तो अब देखो किसके किसके साथ क्या preposition लगता है। Dawn is the exact time. आपने न्यूज़पेपर में भी देखा होगा ना, सनसेट और सनराइज का टाइमिंग दिया होता है, सूर्योदय और सूर्यास्त का एग्जैक्ट टाइम दिया होता है, जो समर और विंटर के अकॉर्डिंग वैरी करता है। तो dawn is the exact time जब सनराइज होता है, तो डॉन के साथ एट लगाओ। सनराइज के साथ भी एग्जैक्ट टाइम है at. Day break, day break का मतलब है दिन खुल रहा है, इसके साथ भी एट लगेगा, एट एट। और मॉर्निंग, मॉर्निंग इज चार से पाँच घंटे का ड्यूरेशन, तो हम इन द मॉर्निंग लगाएंगे, इन द मॉर्निंग। अब देखो, अब बोलना कि मैम हमेशा इन ही थोड़ी लगता है, हम सिंस भी लगा सकते हैं, लेकिन वहाँ मतलब बदल जाएगा ना, सिंस मॉर्निंग, ठीक है। सिंस मॉर्निंग का मतलब होता है मॉर्निंग से, और इन द मॉर्निंग का मतलब है सुबह में। सिंस भी हम लगा सकते हैं बट वहाँ मीनिंग चेंज हो जाएगा। हम टिल मॉर्निंग भी लगा सकते हैं, मॉर्निंग तक, बाय मॉर्निंग भी लगा सकते हैं, मॉर्निंग सुबह तक। बट सिंस यहाँ हम डिफरेंस डील कर रहे हैं एट, इन और ऑन में, तो हम यहाँ पे यही सब preposition को यूज़ करेंगे, ठीक है। नून, नून एग्जैक्ट टाइम है बारह बजे का, तो एग्जैक्ट टाइम के लिए एट लगाना। अगेन आफ्टरनून बारह से चार का समय है, इसके लिए इन लगाना, in, in, in the afternoon, in the afternoon, ठीक है। डॉन एग्जैक्ट टाइम में एट, मॉर्निंग चार से पाँच घंटों का है इन, नून के साथ एट, आफ्टरनून के साथ भी इन। अब नेक्स्ट आ जाओ इवनिंग, इवनिंग भी दो से तीन घंटों का है तो एट लगा, इन लगा देना।
जैसे जब सनराइज होता है ना उसको डॉन बोलते हैं, उसी तरह शाम में, शाम में इवनिंग के बाद नाइट नहीं आता है। शाम में जब सन सेट होता है, हल्का अंधेरा रहता है, हल्का उजाला रहता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, सुबह वाले फेस को डॉन बोलते हैं और शाम वाले फेस को डस्क बोलते हैं, डस्क, डस्क, ठीक है। शाम वाले फेस को हम लोग डस्क बोलते हैं। तो ये भी सनसेट है, सनराइज के साथ भी एट, सनसेट भी एग्जैक्ट टाइम है जब सनसेट होता है, ट्वाइलाइट भी एग्जैक्ट टाइम है जब सनसेट होता है, तो इसके साथ भी एट लगाना, एट, एट। और दूसरी बात है, अब हमारा कंफ्यूजन इसमें है, कंफ्यूज और मिडनाइट, जैसे आफ्टरनून वाले बारह बजे को हम नून बोलते हैं, उसी तरह रात वाले बारह बजे को, ठीक है, twelve o'clock, twelve o'clock जो नाइट होता है ना, एग्जैक्टली, एग्जैक्टली रात के बारह बजे को हम मिडनाइट बोलते हैं। मिडनाइट के साथ एट लगाना, ठीक है, मिडनाइट के साथ एट, नून के साथ भी एट। अब आपका सबसे बड़ा कंफ्यूजन होने वाला है नाइट के साथ। बोलोगे अरे मैम नाइट भी तो छः से सात घंटों का होता है, तो छः से सात घंटों का होता है and it's a long duration, so in होना चाहिए ना, बट नाइट के साथ हम इन भी लगाते हैं, ठीक है, नाइट के साथ इन भी लगाते हैं, नाइट के साथ एट भी लगाते हैं, दोनों लगाते हैं, दोनों दोनों। अब देखते हैं कि कहाँ नाइट के साथ एट होगा और कहाँ नाइट के साथ इन होगा। देखो अगर आप रोज वाली रात की बात कर रहे हो, जनरल सेंस में बात कर रहे हो, ठीक है, नाइट में अगर जनरल सेंस में बात कर रहे हैं ना, जनरल सेंस में बात कर रहे हैं तो नाइट के साथ एट लगाना, एट, एट, एट लगाना। अगर हम पर्टिकुलर नाइट की बात कर रहे हैं, हादसे वाली रात, ठीक है, पर्टिकुलर की बात कर रहे हैं तो इन लगाना, इन, इन। अगर खा, अगर रोज वाली रात की बात हो रही है तो एट लगाना। तो देखो I sleep, जैसे कोई बोल रहा है कि मैं तो रात में लेट से सोता हूँ, तो रात में लेट से सोना उसका क्या है कि रूटीन है, रोज रात को वो लेट से सोता है। जब रोज वाली रात जनरल सेंस में बात हो रही है तो एट लगाना। वो रात को वॉक के लिए जाता है तो एट नाइट लगाना, रोज वाली रात की बात हो रही है, ठीक है। और देखो इनॉग्रल फंक्शन, जो उद्घाटन समारोह है ना, वो रात में है, तो यहाँ तो किसी खास रात की बात हो रही है ना, तो इन लगाते हैं, इन, इन, इन लगाते हैं। Okay, if you are talking about a particular night then you have to use in, otherwise if you are talking about night in general, जैसे we see, we see stars, we, we see stars at night, हम रात में तारे देखते हैं, तो ये एक जनरल सेंस में बात हो रही है, एट नाइट, रात में हमें तारे दिखते हैं, एट नाइट लगा। ओके, ये हो गया। नेक्स्ट वाला, इन नाइट नहीं होगा, एट नाइट। अब, अब मुझे बताओ कि एट द बिगनिंग होता है या इन द बिगनिंग होता है? ये आपके किसी सी एच एस एल एग्जाम के क्लोज टेस्ट में आया हुआ था, दोनों ऑप्शन था। ऑप्शन में ना एट द बिगनिंग भी होता है, ऐसा सेंटेंस आया था इसलिए मैंने इसको डाल लिया है, ऐसा था इन या At the beginning man did not know know how to count. शुरुआती दौर में मैन को गिनती नहीं आती थी, वो पेड़ों के टहनियों पे या हाथों के निशान पे गिनती सीखते थे। नहीं नहीं, मैं इतना टाइम नहीं दूंगी कि गाइज आप लोग बैठ के लिखो, मैं आराम से यहाँ खड़ी हूँ। अब जल्दी जल्दी करना है हमें, बहुत अब बैच को कंप्लीट कर लेना है। चलो बताओ, एट द बिग, ये मैंने नोट डाल के इसलिए लिया है ना, ये आपके सी एच एस एल के क्लोज टेस्ट में आया था, वहाँ पे बच्चा कंफ्यूज होगा कि एट द बिगनिंग होता है या इन द बिगनिंग, दोनों सही है, दोनों सही है। Confuse, at the at the beginning of the movie और दूसरा at the beginning of the movie और दूसरा in the beginning of, in the beginning of sixteen century. चलो बताओ, करना तो एक ही पड़ेगा, तो वही तो मैं लिख कर बता रही हूँ कौन सा करेक्ट है। एट द बिगनिंग भी होता है और इन द बिगनिंग भी होता है। मूवी के साथ शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए ना, जैसे मूवी, मूवी तीन से चार घंटों का है मैक्सिमम, तो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए इन लगाना, सॉरी शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए एट लगाना। बट सिक्सटीन सेंचुरी के शुरुआती दौर में लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए इन लगाना, ठीक है। एट द बिगनिंग का मतलब है कोई भी इवेंट शुरू हो रहा है, कोई भी फंक्शन ओकेजन शुरू हो रहा है, जैसे मूवी के शुरू में और सिक्सटीन सेंचुरी के शुरुआती दौर में, तो लंबे ड्यूरेशन के लिए इन लगाना और शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए एट। अब ऊपर वाला सेंटेंस मुझे बताना, ऊपर वाला सेंटेंस बताना, in the beginning of the, in the beginning man did not know how to count या एट द बिगनिंग। यहाँ पे इन होगा ना, लंबा ड्यूरेशन है, शुरुआती दौर में मैन को गिनती नहीं आती थी, तो यहाँ पे इन लगाना, इन, इन, ठीक है। शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए अब लिख लिया होगा, अब आप बैठ बैठ के पढ़ते समय लिखोगे ना तब तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। नेक्स्ट, हाँ यही वाला मैंने करवाया, in the beginning of the civilization man did not know how to count, तो यहाँ पे एट नहीं होगा, इन होगा, इन। और मूवी के शुरू में I felt bored at the beginning, at at. क्या क्या सुजीत कुमार यूट्यूब पे क्या क्या होगा जरा बताना, यूट्यूब पे क्या क्या होगा। यूट्यूब पे आपका ए टू जेड ग्रामर का बैच मैंने शुरू कर दिया है, कैसे कैसे क्या क्या होगा, उतना टाइम थोड़ी है। ए टू जेड ग्रामर का बैच चल रहा है, सी एच एस एल का बैच कल से सी एच एस एल का प्रैक्टिस शुरू होगा। अब बताओ कि क्या क्या किया जाए। अब मैं देखती हूँ लास्ट में जब सी एच एस एल वगैरह सब खत्म हो जाए ना, ए टू जेड ग्रामर खत्म हो जाए, तो मेंस के पहले मैं मॉक्स करवा दूंगी, मॉक्स करवा दूंगी, मॉक्स मॉक्स मेंस से रिलेटेड। आज सी एच एस एल का प्रैक्टिस सेशन थोड़ी था, वो तो वेंसडे थर्सडे फ्राइडे को है, वेंसडे थर्सडे फ्राइडे को। एक बच्चा ना अभी नादान आया है, सब कुछ पढ़ाओगे या फ्री बैच में अधूरा पढ़ाओगे, इसका मतलब ये बच्चा मेरे को अभी जानता नहीं है, ठीक है। ये धीरे धीरे इसको मैं क्या आंसर करूँ, इसको मैं अभी क्या आंसर करूं, अधूरा पढ़ाओगे या पूरा पढ़ाओगे? बस फोकस, फोकस करो, जो पढ़ा रही हूँ ना उस पर फोकस करो, ज़्यादा इधर उधर की दिमाग मत लगाओ। एट इन हो गया। नेक्स्ट वाला, और हम इन किसके किसके साथ यूज़ करते हैं? एक तो दिन के जो पार्ट्स थे, मॉर्निंग के साथ, आफ्टरनून के साथ, इवनिंग के साथ और नाइट के साथ भी इन लग जाता है। और हम इन लंबे ड्यूरेशन के लिए लगाते हैं, जैसे ईयर्स। ईयर्स क्या है? ईयर्स एक लंबा ड्यूरेशन है। इन 2016, ठीक है, इन 2016, इन 2018, इन जनवरी, जनवरी भी एक लंबा ड्यूरेशन है, इन जनवरी। समर विंटर के साथ भी लंबा ड्यूरेशन है, इन समर, इन विंटर, ये सब के साथ भी इन लगता है। ही विल कम। अब देखो, अब बोलोगे मैम 2016 तो एग्जैक्ट है ना, तो एग्जैक्ट के लिए तो एट लगा दिया जाए, नहीं, 2016 is the name of a year, year एक लंबा ड्यूरेशन है तो उसके साथ इन। अब May, May is the name of a month, in May, in January, in February. Dabbler बच्चा है, हाँ उसीलिए बोल रहा है ना, अधूरा पढ़ाओगे या ये पढ़ाओगे या वो पढ़ाओगे, क्या बोलूँ मैं। चलो ये हो गया, वेट मत करिएगा, सही बोल रहे हो। हाँ, तो मंथ के नाम के साथ आप इन लगाओगे, ईयर के नाम के साथ इन लगाओगे। अब यहाँ पे देखना, मैंने लिखा he will come, he will come dash May, वो मई मंथ में आएगा। और फिर मैंने लिखा he will come dash May sixteenth. वैसे तो मंथ के नाम के साथ, मंथ के नाम के साथ इन लगता है, बट अगर मंथ के नाम के साथ कोई डेट आ गया, चाहे वो डेट पहले हो या वो डेट बाद में, से he will come dash sixteenth May, ठीक है। ये देखो सेंटेंस, अगर, अगर May is the name of a month और मंथ के नाम के साथ तो इन लगाओ। अब आप बोलोगे मैम यहाँ भी तो मंथ का नाम है, बट मंथ के नाम के साथ डेट आ गया ना, और जब भी डेट आ गया, डेट के साथ हमेशा ऑन लगाते हैं, on sixth, on seventh, at मत लगाना। डेट के साथ हमेशा on sixteenth March, on sixteenth May, चाहे वो डेट बाद में हो चाहे वो डेट पहले हो, ऑन ही लगाना, ऑन, ऑन ही लगाना हूँ। ओके, अब देखो समर, समर भी लंबा ड्यूरेशन है, in. My birthday is, date आ गया है तो एट लगा, चाहे वो डेट बाद में हो, चाहे वो डेट बाद में हो या शुरू में, डेट आ गया तो ऑन लगाना। अकेला मंथ है तो इन लगाना। जिसको वोकैब पढ़ना है ना, कुमकुम गुप्ता, आप शायद इस चैनल के लिए नए हो, वोकैब के लिए ना मैंने एक ए टू जेड वोकैब करवा दिया है, पूरा एक A to Z batch of vocab है, आप उसको कर लीजिए, हो जाएगा। ठीक है, यूट्यूब पे आपको मैराथन इसका मिल जाएगा, ए टू जेड सीरीज वाला, हाँ वो कर लो, हो जाएगा। तो he will come dash summer.
अब आ जाओ ऑन। ऑन किसके साथ लगाते हैं? ऑन हम लगाते हैं निश्चित डेट के और डे के साथ, जैसे मंडे ट्यूसडे के साथ, on Monday, on Tuesday, on Sunday. और उसी तरह डेट के साथ भी सिक्स, अभी तो बताया ये, जहाँ डेट आ जाएगा ना तो वहाँ मत सोचना कि मैम डेट तो एग्जैक्ट बता रहा है तो उसके साथ एट लगना चाहिए, बट डेट और डे के साथ, दिन के नाम के साथ, डेट के साथ on. He will come on Monday. अगर मंडे के साथ इवनिंग है ना, अगर ऐसा रहता he will come, he will come in the evening लगाऊंगी। अगर अकेला इवनिंग रहता ना, अकेला इवनिंग रहता तब तो मैं इन लगाती, बट यहाँ मंडे के इवनिंग के साथ मंडे है ना, on Monday evening, on on on. जल्दी जल्दी करिए, लिख लिया इसको। अब आ जाओ, बहुत अच्छी बात है। The meeting is scheduled, meeting date आ गया है और डेट के साथ तो ऑन लगा, ऑन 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 ऑन, ठीक है। अब देखो ये सब तो सब बच्चों को पता है कि डेट के साथ डे के साथ ये सब आते ही। अब हमारा असली खेल यहाँ पे <laughs> यहाँ पे देखो जहाँ नोट डाला है ना वहाँ पे देखो। अब बोलोगे कि मैम मंडे, मंडे के साथ तो आप ऑन लगा रहे हो, ठीक है, मंडे के साथ ऑन लगेगा, बट जब भी मंडे ट्यूसडे के साथ लास्ट मंडे आ गया, एवरी मंडे आ गया, ठीक है, एवरी मंडे आ गया, नेक्स्ट मंडे आ गया, तो उसके साथ ऑन मत लगाना। He came on last Monday नहीं होगा, ही केम लास्ट मंडे। ये कब आया? लास्ट मंडे को आया। He comes on every Monday नहीं होगा, ही कम्स एवरी मंडे, इसके साथ भी ऑन मत लगाना, ठीक है, ऑन मत लगाना, नो preposition. अगर मंडे ट्यूसडे के साथ he comes each Monday, on मत लगाना, he comes every Monday, next Monday, जब भी आ गया नेक्स्ट ईच एवरी, उसके साथ मत लगाना, हम्म, क्योंकि वो एडवर्ब काम कर गया और एडवर्ब, एडवर्ब ऑफ टाइम का काम कर रहा और एडवर्ब ऑफ टाइम के साथ preposition नहीं लगाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वन, ये हो गया आपका। अब आ जाओ फेस्टिवल्स के साथ। जनरली हम बातचीत में बोल दे देते हैं ना, वो होली में आएगा, he will come in Holi. याद रखना है कि हम फेस्टिवल्स के साथ क्या लगाते हैं, फेस्टिवल्स के साथ एट लगाते हैं। कुछ ऐसे फेस्टिवल्स होते हैं ना, फेस्टिवल्स के साथ तो हम एट लगाते हैं, बट कुछ ऐसे फेस्टिवल्स होते हैं जिसका दिन फिक्स्ड होता है, दिन फिक्स्ड होता है, जैसे कि क्रिसमस, क्रिसमस ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को है, ठीक है। गांधी जयंती भी एक फेस्टिवल ही है, सेकेंड अक्टूबर को गांधी जयंती है। तो जो फेस्टिवल्स का दिन फिक्स्ड हो तो उसके लिए ऑन लगाना, ऑन, जिसका दिन फिक्स हो उसके लिए ऑन लगाना, ठीक है। हाँ, तो चलो इसको देख लेते हैं। He will come on Holi मत करना, he will come, he will come on Holi नहीं होगा, he will come at Holi, at Holi. लेकिन यहाँ पे क्या लग गया, ओकेजन। यहाँ पे होली के साथ ना ओकेजन वर्ड लग गया, ठीक है, ओकेजन वर्ड लग गया है। तो he will come, वो होली के अवसर पे आएगा। तो आप बोलोगे मैम यहाँ भी तो होली है और यहाँ होली के साथ आपने एट लगाया, बट यहाँ पे देखो ओकेजन वर्ड आ गया, तो एट द ओकेजन ऑफ नहीं होता, नहीं नहीं, ऑन द ओकेजन, On, on the occasion of, हाँ ये एट नहीं होगा, ऑन, ऑन द ओकेजन, ठीक है, ऑन द ओकेजन ऑफ। अगर सिंपली अगर ये रहे तो सिंपली फेस्टिवल रहे तो एट लगाना, ओकेजन वर्ड आ गया, ओकेजन के साथ, या ऑन द ईव भी होता है, जैसे he will come, he will come on the occasion of, occasion का स्पेलिंग देख लेना, डबल एस लगा देते हैं, एग्जाम में आता है डबल एस लगा के, बट सिंगल एस होता है, double C. He will come on the occasion of Holi, वो होली के अवसर पे आएगा। He will come, वो होली के एक शाम पहले आएगा। He will come on the eve of Holi, on the eve of Holi मतलब होली के एक सन, एक शाम पहले आएगा। ऑन, जब भी ओकेजन वर्ड आ गया तो on the occasion, on the eve. अगर अकेला होली रहे तो he will come on Monday evening, Monday evening, on Monday evening, in Monday evening नहीं होगा। अकेला मंडे है तो ऑन, अकेला इवनिंग है तो इन, बट मंडे इवनिंग आ गया तो ऑन मंडे, ठीक है। अब कुछ फेस्टिवल्स ऐसे होते हैं ना, क्रिसमस, क्रिसमस का दिन फिक्स है तो ऑन लगाना, और ईव के साथ भी ऑन लगाना। गांधी जयंती 26 जनवरी दिन फिक्स है तो ऑन लगाना। ही इज बिजी, इस क्षण वो बिजी है, एग्जैक्ट इसी क्षण बिजी है, तो इन द मोमेंट नहीं होता, at the moment, at at at. चलो ये हो गया। <laughs> थोड़ा स्लो करिए मैम, थोड़ा स्लो स्लो चलिए। fixed preposition अनंत मैंने करवा दिया है, शायद ना आप लोग देखते नहीं हो। fixed preposition मैंने 400 fixed preposition करवा दिया, हो गया ये। अब नेक्स्ट आ जाओ, एट इन का ड्रामा ख़त्म हो गया। देखो यहाँ से ना कुछ खास एरर्स आने वाला नहीं है, ठीक है, यहाँ से कुछ खास एरर आने वाला नहीं है, क्योंकि ऐसे सेंटेंसेस में ना दोनों करेक्ट है, ठीक है, बता रही हूँ दोनों करेक्ट है, बट ये आपको पता होना चाहिए। मैंने लिखा ना I will return the book in 5 days, मैं 5 दिन में बुक रिटर्न करूँगा, ये भी करेक्ट है, ठीक है। और मैं 5 दिन के अंदर, 5 दिन के अंदर बुक रिटर्न कर दूंगा, दोनों सेंटेंस सही है, यहाँ से कुछ एरर नहीं आने वाला है। बट दोनों में डिफरेंस क्या है? In is used in sense of after. अगर आपको लगता है ना कि आपको बुक पढ़ने में 5 दिन से ज़्यादा लग जाए, तो आप क्या बोले, क्या बोलोगे कि मैं अपना तुम्हारा बुक 5 दिन में रिटर्न करूँगा। बट अगर आपको लग रहा है कि आप 5 दिन के अंदर ही रिटर्न कर दोगे तो विद इन लगाना। विद इन किस सेंस में जाता है? बिफोर के सेंस में, और इन के सेंस में जाता है आफ्टर के सेंस में, आफ्टर के सेंस में। Otherwise both of them are correct. तो यहाँ से कुछ एरर नहीं आएगा। अगर मैंने बोला return the book in 5 days, वो भी सही है। अगर आप कहीं पे जा रहे हो और आपको लग रहा है ना कि आप आधे घंटे से पहले आ जाओगे, तो आप क्या बोलोगे? I will return within half an hour, मैं हाफ एन आवर के अंदर ही आ जाऊंगा। लेकिन अगर आपको लगे कि ज़्यादा लगेगा तो आप बोलोगे I will return in an hour, half an hour. Next वाला ये हो गया, ये दोनों सही है, लिख लो। I will return the book within 5 days, मतलब बिफोर 5 डेज, 5 दिन के अंदर। और यहाँ तो मेरे पास 5 दिन से ज़्यादा लग सकता। ओके, यहाँ से कुछ ऐसे एरर्स आएगा नहीं, बस just for the sake of your knowledge.
ये एक हो गया, टाइम आज ख़त्म कर लेते हैं। I will complete the work in an hour, मेरे को एक घंटा लगेगा काम ख़त्म करने में। अगर मेरे को एक घंटे से ज़्यादा लगेगा ना तो मैं विद इन लगाऊँ, विद इन, विद इन, विद इन हो गया ये। I will return the book in an hour, एक घंटे में मैं कर दूंगी, एक घंटे से ज़्यादा भी लग सकता है। विद इन एन आवर मतलब एक घंटे के अंदर। नेक्स्ट, ड्यूरिंग और वाइल, वेरी इंपॉर्टेंट। ये जो ड्यूरिंग एंड वाइल, पहले तो मुझे लिखना होगा, इसका पार्ट ऑफ स्पीच आपको सीखना है, इसको छोड़ो, यहाँ पे आओ पहले। ड्यूरिंग और while, during the war of Mahabharata there was immense bloodshed, बहुत ज़्यादा ब्लडशेड हुआ, काफ़ी लोग मारे गए। और दूसरा वाइल या ही गॉट हर्ट वाइल प्लेइंग, खेलने के दौरान उसको चोट लग गई। दूसरा while he worked hard he couldn't succeed. Next वाला, चलो अब मुझे बताओ कि क्या डिफरेंस, ठीक है। During the war of Mahabharata, ये जो ड्यूरिंग है ना इसका दो मतलब है, ठीक है। ये जो ड्यूरिंग है इसका दो मतलब है। एक ड्यूरिंग का मतलब, अ, नहीं, ड्यूरिंग का नहीं, वाइल का। एक ड्यूरिंग का, ड्यूरिंग का मतलब है दौरान, ठीक है। और ये जो वाइल है इसका दो मतलब है। एक वाइल का मतलब भी होता है दौरान, खेलने के दौरान उसको चोट लग गई। और एक वाइल का मतलब होता है जबकि, जबकि उसने कड़ी मेहनत की, बेचारा फिर भी फेल हो गया, पास नहीं हो पाया, काम नहीं कर पाया। तो बताओ ऊपर वाला ड्यूरिंग क्या है? ऊपर वाला ड्यूरिंग क्या है? During the war of Mahabharata, Mahabharat war के दौरान बहुत ज़्यादा लोग ब्लडशेड हुआ, मतलब काफ़ी सारे लोग मारे गए। तो ड्यूरिंग का मतलब है दौरान, ठीक है, दौरान होता है। और he got hurt while playing, खेलने के दौरान, तो यहाँ भी वाइल का मतलब दौरान ही है, दौरान है। और दूसरा while he was, while he worked hard, ठीक है, यहाँ पे वाइल का मतलब है जबकि, जबकि उसने कड़ी मेहनत की, बेचारा फेल हो गया। तो यहाँ वाइल, वाइल का दो मतलब होता है, यहाँ वाइल का मतलब दौरान के सेंस में, और यहाँ वाइल का मतलब है जबकि। और जबकि वाला सेंटेंस कॉन्ट्राडिक्टरी होता है, एक पॉजिटिव जाएगा तो दूसरा नेगेटिव जाएगा। और मुझे पार्ट ऑफ स्पीच बताओ, पहला वाला ड्यूरिंग क्या है? पहला वाला during is preposition, during the war. देखो वॉर नाउन है, वॉर नाउन है और नाउन के साथ ही तो preposition आता है। और यहाँ भी जो वाइल है ना, वाइल भी यहाँ पे preposition है। अब वाइल भी preposition है, तो आप बोलोगे मैम वाइल preposition, इसके बाद तो नाउन आना चाहिए ना, तो यहाँ प्लेइंग भी नाउन है जीरेंट के रूप में, ठीक है। अगर preposition के बाद कोई आईएनजी आ गया ना, इसका मतलब वो जीरेंट है, और जीरेंट भी तो नाउन ही होता है, जीरेंट भी तो नाउन ही होता है।
ठीक है, he got hurt while playing, खेलने के दौरान उसको चोट लगी। अब मुझे बताओ कि नीचे वाला वाइल क्या है? ड्यूरिंग तो preposition होता है, ठीक है, ड्यूरिंग हमेशा और हमेशा preposition होता है, बट वाइल preposition का भी काम कर सकता है और कंजंक्शन का भी। यहाँ का वाइल, जबकि यहाँ का वाइल कंजंक्शन है, देखो सब्जेक्ट और वर्ब, और यहाँ भी है सब्जेक्ट और वर्ब को जोड़ रहा है, तो नीचे वाला while is a conjunction and ऊपर वाला वाइल इज अ preposition. और अभी हम कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं? अभी हम preposition पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पे हम वाइल को एज अ कंजंक्शन यूज़ नहीं करेंगे, हम वाइल को एज अ preposition यूज़ करेंगे और देखेंगे कि वाइल एज अ preposition और ड्यूरिंग एज अ preposition दोनों में क्या अंतर है। ठीक है, दोनों में क्या अंतर है। वैसे वाइल कंजंक्शन भी होता है, लेकिन ड्यूरिंग कंजंक्शन नहीं होता। ड्यूरिंग जब भी होगा वो preposition नहीं। ठीक है, तो ये चीज़ मुझे आपको बताना था ताकि आप कंफ्यूज मत हो। ठीक है, तो अभी हम ड्यूरिंग को यूज़ करेंगे एज अ preposition, ठीक है, और वाइल को भी यूज़ करेंगे एज अ preposition, क्योंकि वाइल वैसे कंजंक्शन भी होता है, कॉन्ट्राडिक्टरी विरोधाभास वाले सेंटेंस में हम यूज़ करते हैं। ठीक है, अब आ जाओ हम ड्यूरिंग और वाइल में क्या डिफरेंस। और याद रखना ना कि वाइल के बाद जनरली ड्यूरिंग, ड्यूरिंग वाइल के बाद हम जनरली वर्ब का आईएनजी फॉर्म डालते हैं। ठीक है, वाइल, वाइल preposition है ना, ठीक है, वाइल preposition है तो preposition के बाद नाउन आएगा, और वर्ब का आईएनजी फॉर्म भी तो जीरन के रूप में नाउन का काम करता है, नाउन का काम करता है। ठीक है, अब अब मैं बता रही हूँ कहाँ वाइल यूज होगा, कहाँ पे आप मुझे बताओगे। We enjoyed during the trip, अब बताओ कि यहाँ पे we enjoyed while the trip क्या होगा, वाइल। और जनरली एक चीज़ और याद रखो, एक और डिफरेंस है, ये वाइल जो है ना, वाइल में हम किसी एक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं, किसी एक्शन या किसी एक्टिविटी को रिप्रेजेंट करते हैं, और वाइल के साथ जनरली हम वर्ब का आईएनजी फॉर्म लगाते हैं। ठीक है, आईएनजी फॉर्म। लेकिन ये जो ड्यूरिंग है ना, ड्यूरिंग के साथ हम आईएनजी नहीं लगाते हैं, ड्यूरिंग के साथ आईएनजी नहीं लगता है, वाइल के साथ आईएनजी लगता है। और ड्यूरिंग में कोई इवेंट या कोई ओकेजन के बारे में बात करते हैं। तो अब देखो ये ट्रिप क्या है, ट्रिप इज, ट्रिप कोई एक्टिविटी नहीं है, ठीक है, वो ट्रिप पे गया, कोई ट्रिप कोई एक्शन नहीं है, ओके। और ट्रिप में हम क्या बता रहे हैं, एक ओकेजन की बात हो रही है, हमने ट्रिप में बहुत इंजॉय किया, तो यहाँ पे ड्यूरिंग लगा, during the trip, during, during. दूसरा, everyone was present during the speech, जब वो भाषण दे रहा था, जब उसका भाषण देने वाला क्या था, एक इवेंट था, उसके लिए ड्यूरिंग लगा दिया, वाइल मत लगाना। उसी तरह the fog was during the morning, morning कोई एक्टिविटी नहीं है, तो इसके साथ मॉर्निंग भी एक खास समय की बात हो रही है, कोई खास भाषण की, कोई खास ट्रिप की, तो इसके साथ ड्यूरिंग लगाना। वाइल हम तब लगाते हैं ना जब कोई एक्शन एक्टिविटी बता रहे हैं। देखो नेक्स्ट वाला, ड्यूरिंग वाला, there was a fog in the morning भी हो सकता है।
हाँ, while is used with an action. He got hurt while playing. While playing मतलब खेलने के दौरान, खेलने के दौरान कोई एक्टिविटी कर रहा था ना, खेलने के दौरान, तो वहाँ पे I N G डालना, playing. While I was watching, movie वगैरह देख रहे हो, कोई एक्शन हो रहा है तो वहाँ पे वाइल लगाओ। जब मैं वॉच कर रहा था मूवी तो वो स्टडी कर रहा था। ओकेजन में क्या डबल डाल दिया है मैंने, देखो जरा एक मिनट, अगर डबल डाल दिया है, हाँ तो ओकेजन तो सही लिखा है ना, सही तो लिखा है। ओकेजन में डबल सी होता है, ऐसा ही हुआ है, सही तो है। क्या लिख रहे हैं विकास? ओकेजन होता है, स्पेलिंग रॉन्ग है तो ठीक तो लिखा है, O double C A S I O N. Teacher की गलती निकालने में ना एक्सपर्ट होते हो, थोड़ी अपनी गलती देख लेना है, एग्जाम निकल जाएगा। तो वाइल हमेशा कोई एक्टिविटी दर्शाता है और ड्यूरिंग कोई, हाँ स्पेलिंग सही है, अच्छा क्या ये वाला हो गया। अब आ जाओ टिल और until. It makes the end of an action, yes ये टिल और अनटिल इंटरचेंजेबल है। और ये जो एक चीज़ और बताना है, टिल और अनटिल अगर hindi करोगे ना तो ये टिल का मतलब होता है तक, बारह बजे तक, ओके। और ये अनटिल का मतलब, अनटिल का मतलब तक भी होता है और अनटिल का मतलब है जब तक भी होता है। और ये जो अनटिल है ना, ये वाक्य में preposition भी होता है और ये वाक्य में कंजंक्शन भी होता है। और ये टिल भी preposition भी होता है और कंजंक्शन भी होता है। अब मैं आपको सेंटेंस लिख के बता रही हूँ। जैसे मैंने लिखा I will wait, I will wait till he comes, और फिर लिखा I will wait till Monday, till Monday, मैं मंडे तक वेट करूँ। और दूसरा until, until he comes I will not leave, जब तक वो आ नहीं जाता ना मैं यहाँ से नहीं जाऊँ। और फिर मैंने लिखा I will wait until Monday. तो चलो मुझे बता दो फटाफट, पहला वाला मुझे बताओ, पहला वाला आ, टिल क्या है? पहला वाला टिल इंजॉय के साथ ना हर समय नहीं आता है। I enjoyed myself at the party होगा तब आएगा, I enjoyed the party में नहीं आएगा। हाँ तो चलो बताओ ऊपर वाला टिल क्या है, जब तक वो नहीं आ जाता है ना, ऊपर वाला टिल क्या है? ऊपर वाला टिल देखो यहाँ पे ये सब्जेक्ट है, सॉरी ये सब्जेक्ट है और ये वर्ब है, और यहाँ भी ये सब्जेक्ट है और वर्ब है, और सब्जेक्ट वर्ब सब्जेक्ट वर्ब को जोड़ेगा कंजंक्शन, कंजंक्शन। और यहाँ टिल के बाद मंडे आया, यहाँ का टिल preposition है। और नीचे देखो अनटिल, जब तक वो मेहनत नहीं करेगा ना सफल नहीं होगा, तो टिल अनटिल का दो मतलब होता है, यहाँ जब तक का सेंस है और नीचे वाले preposition है और ऊपर वाला जो अनटिल है ना कंजंक्शन है। तो आपने यहाँ पे सीखा कि टिल preposition भी होता है और कंजंक्शन भी होता है, और अनटिल भी preposition भी होता है, कंजंक्शन भी होता है। बट यहाँ पे हम कौन सा टॉपिक पढ़ रहे हैं, यहाँ पे हम preposition पढ़ रहे हैं ना, तो हम टिल और अनटिल के बीच का टिल और अनटिल को स्टडी करेंगे। और ये दोनों, ये दोनों इंटरचेंजेबल है। इंटरचेंजेबल का मतलब है एक के जगह आप दूसरा लगा सकते, एक के जगह, जैसे I will wait till Monday भी सही है और I will wait until Monday ये भी सही है, ये भी सही है, दोनों सही है, दोनों में से ऐसा कुछ एरर नहीं आएगा, ठीक है। I will wait till Monday भी सही है और I will wait, wait until Monday भी, तो यहाँ से ऐसा कुछ एरर नहीं आएगा, दोनों, दोनों सेम है, इंटरचेंजेबल है, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पे है। It marks the end of an action, मतलब एक्शन के अंत अंत तक मैं वेट करूंगा। I will be there until Wednesday भी सही है और मैं टिल भी लगा देती ना, वो भी गलत नहीं होता। ये दोनों इंटरचेंजेबल है, ये भी लगा सकते हो, ये भी लगा सकते हो। जब दोनों करेक्ट है तो यहाँ से क्या है, ऐसा कुछ एरर्स आएगा नहीं। और अब आ जाओ by, I will be there till Wednesday भी हो सकता है, अनटिल भी हो सकता है। आपने बाय वर्ड सुना होगा, और ये जो बाय वर्ड है ना, आ, चलो यहीं पे साथ साथ लिखती हूँ, वहाँ से मत लिखो, यहाँ पे लिखो बाय। कुछ कुछ ना लिखोगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। बाय, एक बाय का मतलब होता है टाइम बताता है, एक बाय का मतलब होता है तक, बारह बजे तक आ जाओगे। एक बाय को हम द्वारा के सेंस में डूअर के लिए भी यूज करते हैं, द्वारा, the work was done by him passive में। और एक बाय का मतलब होता है बगल में, बिसाइड, ठीक है, बगल में। तो बाय का अलग अलग मतलब जाता है। हम्म, लिखा मैंने the work, the work was done, by भी पॉइंट ऑफ टाइम बताता है, the work was done by, क्योंकि बच्चे याद रखते हैं कि मैम बाय का मतलब तो द्वारा होता है, तो हमेशा द्वारा का सेंस नहीं जाता, एक बगल में भी हो सकता होता है। There is a, there is a temple, there is a temple by the lake, lake के बगल में टेम्पल है, ठीक है। और दूसरा, दूसरा I will come by Monday. आज हम लोग preposition ऑफ ना टाइम खत्म कर लेते हैं, नेक्स्ट क्लास प्लेस शुरू करेंगे। देखो सेंटेंस, हाँ ठीक है विकास, मैंने आपकी बातें सुन ली। The work was done by him, तो यहाँ बाय का मतलब क्या जा रहा है, the work was done by him, work by is acting by him, तो यहाँ बाय किसके लिए लगा है, डूअर के लिए। हिम है ना, हिम डूअर है ना, हिम is doer, वो उसके द्वारा काम किया गया। और there is a temple by the lake, there is a temple by the lake का मतलब क्या है, बाय the lake का मतलब क्या है, लेक के बगल में, तालाब के बगल में मंदिर है, बिसाइड है। और I will come by Monday, मैं मंडे तक आ जाऊंगा। तो यहाँ पे लिख लो, स्लाइड से बेटर है ना, यहीं से लिखो। If two clauses are joined it's till, but after till if we have a noun और a pronoun, so the till over there is a preposition. आपका पेड कोर्स कहाँ से परचेज करें, इस नंबर पे कॉल करना, अभी मत करना, अभी पढ़ लो। Double nine five eight three five eight three two four. सारा चीज़ करो, वहाँ पे अभी डिस्काउंट भी चल रहा है, दो तीन दिन का बचा हुआ है डिस्काउंट ऑफर, ये आपको हेल्प करेंगे। तो बाय का अलग अलग सेंस जाता है, और बाय ना पॉइंट ऑफ टाइम बताता है, ठीक है। एक चीज़ और याद रखना है, बाय पॉइंट ऑफ टाइम बताता है मतलब क्या, जैसे बाय टू आवर्स नहीं करोगे क्योंकि टू आवर्स तो ड्यूरेशन है, तो बाय का यूज़ एक पॉइंट के लिए यूज़ होता है, टू आवर, टू आवर्स तो ड्यूरेशन है। जैसे बाय मंडे करोगे, बाय मंडे, बाय 2016, ठीक है, बाय इवनिंग, एक एक फिक्स्ड है, ड्यूरेशन के लिए मत करना। मंडे तक, 2016 तक, इवनिंग तक, जनवरी तक, उनतीस सौ रुपये लगेगा। पता नहीं आप लोगों को उनतीस सौ देने में लग रहा है ना कि आपका बहुत लॉस हो जाएगा। आप एक बार बैचेस को देखोगे ना, एक बार आप अनअकैडमी में एंट्री पाओ, उसके बाद ना इंग्लिश में आओगे आप मेरे प्रोफाइल पे, तो इतना अच्छा अच्छा बैच है, इतना अच्छा अच्छा बैच है कि आपको कुछ भी उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, कोई बुक की ज़रूरत नहीं। मेरे जितने भी स्टूडेंट्स हैं उसने कोई बुक नहीं खरीदा है। अगर आप देखो स्टूडेंट से बात खुद इंडिविजुअली भी कर सकते हो, इतना ज़्यादा मैंने प्रैक्टिस करवाया। और ये जो आपको उनतीस सौ और ये जो आपको तिरपन सौ ये सब दिख रहा है ना, ये सब एकदम कम फीस है, ये सब बहुत कम फीस है, तिरपन सौ एक साल के लिए। अब बताओ कि इसकी क्या वैल्यू है, जिस हिसाब से आपको कंटेंट मिल रहा है, और सिर्फ इंग्लिश ही नहीं मिल रहा है ना, मैथ्स रीजनिंग जीएस भी मिल रहा है, कोई वैल्यू नहीं है। ये जो थर्ड फोर्थ स्टैंडर्ड के बच्चे होते हैं ना, इनका मंथली फीस होता है, इनका मंथली फीस ना दो हज़ार तीन हज़ार होता है, और आपको तो पाँच हज़ार में एक साल मिल रहा है। आप, आप लोगों को एक साल तो शायद आप लोगों को ये बहुत ज़्यादा लगता है, ठीक है, आप लोगों को बहुत ज़्यादा लगता है। और क्योंकि मुझे पता है थ्री डब थ्री डिजिट्स वाले फीस में ना कितना कोर्स कंप्लीट होता है और कितना प्रैक्टिस होता है ना, दो सौ निन्यानवे तीन सौ निन्यानवे वाले बैचेस में कितना बच्चों का प्रैक्टिस होता है ये मुझे भी पता है। लेकिन हमारे बच्चे टेम्पटेड हो जाते हैं, उनको तो कम फीस में ही अच्छा लगता है, कम फीस में ही उनको अच्छा लगता है। तो ये चलो अब भाई आप ज़्यादा बेटर समझोगे, कम फीस में उस लेवल की प्रैक्टिस नहीं होती है। इसमें ना ये सब फीस वाले बैचेस में बच्चे थक जाते हैं, ठीक है, बच्चे थक जाते हैं प्रैक्टिस कर करके, लास्ट में वो खुद बोलते हैं मैम आपने बहुत ज़्यादा करवा दिया, अब छोड़ दीजिए, इतना ज़्यादा प्रैक्टिस होता है। तो ये वाला एक हो गया। अब नेक्स्ट पे आइए, ठीक है। अब मुझे बताओ, I picked, एक तो व्हेन होता है, व्हेन और वाइल के बीच का भी डिफरेंस बताना है। अभी मैंने आपको डिफरेंस ड्यूरिंग और वाइल का बताया, अब हम डिफरेंस करेंगे व्हेन और वाइल। वाइल तो बता ही दिया, ठीक है। वाइल का मतलब है दौरान और व्हेन का मतलब होता है जब, और वाइल के साथ I N G लगता है। तो बताओ, एग्जाम्पल से क्लियर हो जाएगा। ये सेंटेंस लिखो, I picked up the phone while it rang या when it rang.
नहीं, इस सैटरडे को ना क्लास आपकी वो वाली नहीं होगी, टॉपिक वाइज वाली, क्योंकि इस सैटरडे को ना ssc के 2020 वाले स्टूडेंट्स ने जो 2020 में सेलेक्टेड हो गए हैं ना, इन लोगों ने एक इवेंट रखा है, एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया है 11 बजे, जिसमें मुझे भी इनवाइट किया है। तो इस सैटरडे को आपका टॉपिक वाइज वाला एरर का क्लास नहीं हो पाएगा। ये मैं सोच रही हूँ ना कल परसों किसी दिन करवा दूँ सैटरडे संडे वाली क्लास। हाँ, I picked up the phone, और वाइल के साथ तो I N G लगा ना, I picked up the phone, ऐसा रहता है ना, वाइल it was ringing, जब वो बज रहा था, बजने का काम कंटिन्यूएशन में चल रहा था तो मैंने उठाया, वाइल के साथ I N G, when it rang, when, when जब भी मैं घर जाती हूँ, व्हेन, व्हेन या I, while I get home I help my kids, तो वाइल नहीं है ना, वाइल में तो कोई एक्शन कंटिन्यूएशन में चल रहा है, when, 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 well I was working, देखो मेरे वर्क करने के दौरान, वाइल ही केम आउट, जब बेल बजा, जब बेल बजा आया, while the bell was ringing नहीं होगा, while, while the bell was ringing होता तो हम वाइल लगा देते। ये धीरे धीरे करके ये बैच, अम, चलेगा, अभी इसको तो कंप्लीट कर लेना। तो शायद मुझे लग रहा है ना, हाँ, ही गॉट हर्ट, क्रिकेट खेलने के दौरान, खेलने के दौरान कोई एक्टिविटी चल रहा था, वाइल, ये हो गया, मुझे लग रहा है ना। हाँ, अब हमने preposition ऑफ वो कर लिया है, ठीक है। तो चलो मैंने आपको preposition of time पढ़ा दिया है, आज हम चलेंगे preposition of place पे, ठीक है। preposition of place करने वाले हैं। जैसे मैंने एट में क्या बताया था, एट क्या बता रहा था, एग्जैक्ट टाइम, तो वैसे ही preposition of place में एट क्या बताएगा, एट बताएगा exact place. Preposition of time में इन क्या बता रहा था, लंबे दौरान, मतलब लंबे अंतराल के लिए। उसी तरह preposition of place में इन क्या बताता है, लार्जर एरियाज के लिए, जब एरिया बहुत बड़ा है, जैसे ये बड़ा सा क्लासरूम है, बड़ा सा क्लासरूम है तो in the classroom, in the classroom, but classroom के कॉर्नर में हो, at the corner, at the corner, ठीक है। हाँ, तो एट, uh, डिनोट्स एग्जैक्ट जगह और in is for larger areas. Last में ना हम लोग preposition का, पहले तो मैंने बेसिक बेसिक करवा दे रही हूँ, और जो preposition की लास्ट क्लास होने वाली है ना वहाँ वो हम लोग some basic concepts of preposition करने वाले हैं, ठीक है। अभी तो हम लोग प्लेस, डायरेक्शन वगैरह करेंगे। Mm, yes, the students are sitting dash the room, room बड़ी सी जगह है, the students are sitting in the room, ठीक है। रूम बड़ा सा एरिया है, स्टूडेंट्स रूम में बैठे हुए हैं, in the room, but the students are sitting dash the corner. अब रूम है और रूम का एग्जैक्ट जगह बताया जा रहा है, तो that is at the corner, at the corner, at the corner, ठीक है। नेक्स्ट वाला एग्जैक्ट एरिया के लिए, um, The postman was standing dash the door step. Postman कहाँ खड़ा था? पोस्टमैन एग्जैक्टली दरवाजे पे खड़ा था। एग्जैक्ट जगह बताया जा रहा है ना, तो एट लगाना, एट। दूसरा, the guest were waiting in या एट या ऑन द टेबल, या हाँ, the guest were waiting dash the table या इन और एट द रेस्टोरेंट। बताओ इसमें से क्या लगाओगे? रेस्टोरेंट के लिए इन और एट लगाओगे, और टेबल के लिए क्या लगाओगे? इन लगाओगे, एट लगाओगे या ऑन लगाओगे? थोड़ा सा स्पीड में करते हैं। देखो हाँ, रेस्टोरेंट है, आप रेस्टोरेंट में अंदर जाते हो, ठीक है, कोई भी रेस्टोरेंट में अंदर आप जाते हो तो वो बड़ा सा हॉल रहता है और हॉल में सबके लिए टेबल लगा हुआ होता है, ठीक है, सबके लिए टेबल लगा हुआ है। तो द गेस्ट टेबल के ऊपर नहीं वेट कर रहे हैं, कैट टेबल के ऊपर बैठ सकती है, बुक्स टेबल पे रख सकते हो आप, ठीक है, प्लेट्स वगैरह टेबल पे रख सकते हो, लेकिन गेस्ट टेबल के ऊपर बैठ के थोड़ी वेट कर रहे थे। गेस्ट ऑन द टेबल तो बिल्कुल नहीं होगा, ऑन तो बिल्कुल नहीं होगा। कैट टेबल के ऊपर बैठ सकती है, बुक टेबल के ऊपर रख सकते हो, बट गेस्ट थोड़ी रेस्टोरेंट में जाके टेबल के ऊपर बैठ जाएँगे। अब इन द टेबल या एट द टेबल, अब अब रेस्टोरेंट तो एक बड़ा सा हॉल है, रेस्टोरेंट के अंदर एक बड़ा सा हॉल है और सबको एग्जैक्ट एग्जैक्ट टेबल दिया गया, तो एट द टेबल, एट होगा, एट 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 द टेबल। और रेस्टोरेंट के लिए इन लगाना। बड़ा सा है रेस्टोरेंट का, बड़ा सा हॉल है और अपने अपने स्पेसिफिक टेबल पे है सब, ठीक है। एट ही लिव्स डैश, अब दिल्ली बड़ा है, दिल्ली बड़ा है, इन, और दिल्ली में ही एग्जैक्ट जगह है रोहिणी, एट लगा देना, at. Next, he lives, he lives dash Park Street. अब यहाँ एट लगाने की जरूरत नहीं है, ये जो पार्क स्ट्रीट है ना, ये पूरा एक लोकेलिटी है, ठीक है। ये अगर कोई स्ट्रीट नंबर होता ना, देखो ये मत सोचना कि ये कोई सड़क का नाम है, यहाँ पे कोई पूरा सड़क का स्पेसिफिक नेम होता है, थर्टी, थर्टी नंबर सड़क में रहता है, तो एट लगाना। बट यहाँ पार्क स्ट्रीट, पार्क स्ट्रीट उस पूरे लोकेलिटी को बोलते हैं, तो यहाँ पे इन लगाना, इन इन इन। बट वो लोकेलिटी का कोई गली नंबर, हाउस नंबर दिया हो तो एट लगा। काफ़ी सारे बच्चे इस बार मेंस में आने वाले हैं, अच्छा नंबर लाया है बहुतों ने, 175, 180 तक बच्चों का स्कोर गया है, लेकिन कोई भेदभाव नहीं है, जिसका 140 भी आया है वो वही है और जिसका 180 भी आया है वही है, क्योंकि नंबर तो प्री का जुड़ने वाला नहीं है, प्री इज ओनली क्वालिफाइंग, ठीक है, क्वालिफाई कर गया, असली असली खेल तो मेंस का है। तो पार्क स्ट्रीट के साथ इन लगाना, because Park Street is a locality, ठीक है, और यहाँ पार्क स्ट्रीट का स्पेसिफिक नंबर पूछा है एट।
नेक्स्ट, हाँ अब ये सब नंबर अब मतलब हाँ ये सब याद रखो कि जैसे इंडिया एक बड़ी सी जगह है, okay, India is a big place, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है ना कि हर हर समय इंडिया के साथ इन ही लगेगा, हर समय इंडिया के साथ इन ही लगने वाला है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि preposition सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग वैरी करता है। ये देखो, ही लिव्स इन इंडिया, यहाँ तो मैंने इन इन इंडिया लगा दिया क्योंकि लिव्स इंडिया में रहता है। अब आप बोलोगे मैम यहाँ भी तो इंडिया है, यहाँ भी तो इंडिया है, यहाँ भी तो इंडिया, बट यहाँ सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट देखो, वेंट, ही वेंट, वो इंडिया गया, मतलब एक जगह छोड़ के किसी दूसरे जगह गया, तो ही वेंट इन इंडिया नहीं होगा, he went to India. Go point to be noted, go के साथ, गोज के साथ, गोइंग के साथ, वेंट के साथ, गॉन के साथ कौन सा preposition लगाते हो? To, to. He goes to school, he went to school, is going to school, he has gone to school, सबके साथ टू लगाते हैं। लेकिन लेकिन go went, go went gone के साथ टू तब लगता है ना जब किसी जगह की बात हो रही है। लेकिन लेकिन मैंने देखो लिखा यहाँ पे he went to the park, वो पार्क गया, पार्क एक जगह है, टू लगाया, बट मैंने लिखा he went, he went for a walk, वो सैर के लिए, किसी चीज़ के लिए जाते हैं ना, he went for shopping, he went for a walk, तब वहाँ पे आप फॉर लगा सकते हो, क्योंकि वॉक कोई जगह नहीं है ना, सैर के लिए लगा, बट बट पार्क तो एक जगह है, तो जब भी जगह की बात हो रही है ना तो गो गोज वेंट के साथ टू लगाना, तो यहाँ जगह की बात हो रही है तो टू लगाना, टू टू। अब आ जाओ अराइव, अराइव के साथ क्या क्या आता है, यहाँ तो जगह नहीं है, आ, यहीं पे लिखती हूँ अराइव के साथ क्या क्या आने वाला है। अराइव के, अराइव के साथ इन भी आता है, हमेशा नहीं है कि अराइव के साथ, वैसे अराइव एट टू ओ क्लॉक वो तो टाइम के सेंस में, अभी हम प्लेस वाला preposition पढ़ रहे हैं, अराइव के साथ एट भी आता है और अराइव के साथ इन भी आता है, इन भी आता है। अगर हम लार्जर प्लेसेस की बात कर रहे हैं ना, लार्जर प्लेसेस की बात कर रहे हैं तो आप इन लगाना, बट स्मॉलर प्लेसेस की बात कर रहे हैं, ही अराइव्ड, स्मॉलर स्मॉलर प्लेसेस में क्या है, हाँ स्मॉलर प्लेसेस में हम लगा सकते हैं he arrived, he arrived at the station, बड़ा सा शहर में एक जगह है station, he arrived at the bus stop, he arrived at the airport. शहर में ये सब एक स्पेसिफिक प्लेसेस की बात हो रही है ना, तब एट लगाना, ठीक है। अगर बड़े प्लेसेस की बात हो रही है तो इंडिया, अब लगेगा कि मैम हमने अराइव के साथ इंडिया मतलब अराइव के साथ एट पढ़ा है, बट इंडिया एक बहुत बड़ा सा जगह है, तो ही अराइव्ड इन इंडिया लगाना, in India. But you arrive at the station, ये देखो he arrived at the station, bus stop, वो सब के लिए एट लगाना एयरपोर्ट के साथ।
एट, एट शहर में, बड़े से जगह में एक स्पेसिफिक लोकेशन की बात हो रही है ना, स्पेसिफिक के लिए एट लगाते हैं। At destination, he arrived at his destination, at the destination, at the destination, ठीक है। अब रीच्ड, अब देखो रीच्ड, रीच का मतलब है कोई एक जगह से कहीं पे रीच्ड वर्ड, रीच वर्ड अपने साथ नो preposition नहीं लेता है। विजिटेड वर्ड अपने साथ no preposition, he visited India, ये दोनों का हम लोग अलग से डील करेंगे, ठीक है। ही रीच टू इंडिया मत लगाना, ही विजिटेड टू इंडिया मत लगाना, सिर्फ लगाना ही visited India, he reached India. ये सारे वर्ड अपने साथ preposition नहीं लेते, और बीन वर्ड अपने साथ टू लेते, he has been to India. इसके बारे में हम नेक्स्ट स्लाइड में डिटेल में डिस्कस करने वाले। पहले आप इसको कॉपी कर लो, डिटेल में will be discussing कि विजिट कब लेता है कब नहीं लेता है। नो preposition रिक्वायर्ड। कौन सा सही है पहले तो मुझे बताओ, uh, कौन सा सही है? ही वॉज एट स्कूल या ही वॉज इन स्कूल? दोनों सही है। ही वॉज इन स्कूल का मतलब है वो स्कूल के अंदर था, ठीक है, दोनों सही है। ही वॉज इन स्कूल मतलब स्कूल में था, पढ़ाई करने गया स्कूल में था, but he was at school मतलब वो स्कूल वाले लोकेशन पे था, बट ज़रूरी नहीं है कि वो स्कूल के अंदर ही था, बट यहाँ पे स्कूल के अंदर है, ठीक है। अब आ जाओ ही, अब बोलोगे कि मैम ही के साथ तो आपने बोला है, अ, मतलब वेंट के साथ, गो वेंट के साथ तो आपने टू लगाने के लिए बोला है, बट यहाँ पे आपने टू काट दिया है, और आपने बोला था कि जगह, जब भी जगह का सेंस हो तो वेंट के साथ, गो के साथ टू लगाना, बट यहाँ मैंने आपने काट दिया है, बट यहाँ आपने नीचे वाले में ही वेंट टू न्यूयॉर्क आपने लगा दिया है। अब दोनों सेंस देखो, ही वेंट अब्रॉड, अब्रॉड का मतलब कहाँ गया, वो विदेश गया, और विदेश गया मतलब एक जगह से दूसरे जगह गया, विदेश गया, विदेश में कोई भी कंट्री हो सकता है। और ये जो अब्रॉड है ना, ये एडवर्ब है, एडवर्ब, एडवर्ब, ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है, ठीक है। जब एडवर्ब ऑफ प्लेस है तो उसके साथ हम फिर से preposition ऑफ प्लेस क्यों लगाएँगे, तो मत लगाना। बट यहाँ पे न्यूयॉर्क क्या है, New York is the name of a specific country, New York एक स्पेसिफिक कंट्री का नाम है। What is a noun? Noun is the name of a place. तो यहाँ पे न्यूयॉर्क, अ, नाउन की तरह काम कर रहा है, नाउन की तरह काम कर रहा है तो preposition लगाना। बट अब्रॉड कभी भी, अ, नाउन नहीं होता है, ठीक है। अब्रॉड एक कोई स्पेसिफिक जगह की बात नहीं हो रही, वो अब्रॉड गया, विदेश गया, कोई भी जगह हो सकता है। यहाँ एडवर्ब है, एडवर्ब के साथ preposition नहीं डालना, नहीं डालना, नहीं डालना। हम लोग सारा, नो नीड टू वरी, हम लोग सारा पेपर ना बस सेट हो जा रहा है, हम लोग सारा पेपर डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। सीजीएल में प्री में आए हुए सारे एरर्स एक साथ कर लेंगे, और कुछ कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स में बच्चों को कंफ्यूजन है, कहीं कहीं पे आंसर उन्होंने रॉन्ग भी दिया, वो सारे हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो किसी स्पेसिफिक कंट्री का जिक्र है ना तो टू लगा देना, बट अब्रॉड के साथ मत लगाना, क्योंकि अब्रॉड क्या है, अब्रॉड एक एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ प्लेस है, उसके साथ फिर से टू लग, मत लगाना, preposition ऑफ प्लेस। नेक्स्ट, हाँ, अब मुझे ना यही चीज़ बतानी थी आपको, कहीं पे आप साइड में लिखो, कहीं मैं अपना जगह बना रही हूँ, साइड में लिखो, ये वाला पॉइंट स्लाइड डाला नहीं है, यहाँ पे लिखो। ये जो विजिट है अगर वाक्य में वर्ब का काम कर रहा है, विजिट कैसा वर्ब है, ट्रांजिटिव वर्ब है, और ट्रांजिटिव वर्ब अपने साथ preposition नहीं लेता है। विजिट अपने आ, अप, अगर सेंटेंस में वर्ब का काम कर रहा है तो नो preposition, नो preposition. लेकिन वाक्य में लिखते जाइएगा, अगर विजिट नाउन का काम कर रहा है, नाउन का काम कर रहा है तो उसके साथ टू लगा देना, बट अगर वर्ब का काम कर रहा है उसके साथ मत लगाना, नहीं लगाना उसके साथ। अभी मैं एग्जांपल्स दे देती हूँ, ये सब स्लाइड्स पे मत देखो, मैं सबको अलग अलग समझाऊंगी। ओके, अब मैंने लिखा ही विजिटेड, लिखो कि विजिट अगर वर्ब का काम कर रहा है, विजिट ट्रांजिटिव वर्ब है, ऑब्जेक्ट नहीं लेगा। He visited to the zoo, his visit to the zoo, zoo है, वॉज हेक्टिक, बहुत थक गया जू जाके। अब देखो यहाँ पे विजिटेड किसका काम कर रहा है, यहाँ पे विजिटेड वर्ब का काम कर रहा है ना, यहाँ पे विजिटेड वर्ब का काम कर रहा है। अगर विजिटेड वर्ब का काम कर रहा है, ट्रांजिटिव वर्ब है, उसके साथ preposition मत लगाना। बट यहाँ का जो विजिट है, it is not acting as a verb. यहाँ का, यहाँ का विजिट कौन, यहाँ का वर्ब तो ये है, यहाँ का विजिट किसका काम कर रहा है, his possessive adjective है, पोजेसिव एडजेक्टिव के बाद नाउन आता है, तो अगर विजिट नाउन का काम कर रहा है तो टू लगाना, लेकिन वर्ब का काम कर रहा है नहीं लगाना, नहीं लगाना, ठीक है। सब्सक्रिप्शन में ना थोड़ा थोड़ा बच्चे कंफ्यूज हो जा रहे हैं, ऐसे अनअकैडमी ने ना थोड़ा सा उन्होंने कंफ्यूज कर दिया तरह तरह का इंग्लिश का। देखो ध्यान रखना है कि मेरे कोई भी 500 वाला बैच, 1000 वाला बैच, 1500 वाला बैच कोई भी मेरा नहीं है, ओके। गलती से बच्चा ना इंग्लिश देख के वो ले ले रहा है, ठीक है, इंग्लिश देख के बच्चा ले लिया और उसके बाद वो बोल रहा है ना कि मैम आप तो दिख ही नहीं रहे हो, आप तो दिख ही नहीं रहे हो उस बैच में। और दूसरी बात है कि मैम हमारा पैसा रिफंड करवा दीजिए, हमारा पैसा रिफंड करवा दीजिए। पैसे एक बार चले जाते हैं ना तो मेरे हाथ में है ही नहीं, वो अनअकैडमी वाले वालों के हाथ में है। तो इसीलिए मैं बोलती हूँ ना आपको 200, 400 ये सब ये सब इंग्लिश का बैच 1500 ऐसा दिख रहा है तो वो बैच मेरा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। मेरा बैच लेने और उसके बाद मैं फीस रिफंड नहीं करवा सकती हूँ ना, तो मेरा बैच लेने के लिए ना आपको ssc कैटेगरी में जाना होगा, ठीक है। ssc कैटेगरी में जाइए और वहाँ पे नॉन टेक्निकल चुनिए। ssc कैटेगरी कैटेगरी में जाके नॉन टेक्निकल चुन के तब मेरा बैच मिलेगा, क्योंकि आप इधर उधर चले जा रहे हो और उसके बाद फिर मुझसे बोल रहे हो आप तो दिख नहीं रहे हो मैम, हम तो लाइव बैचेस सोच के आए थे बट हमें तो लाइव वहाँ कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो कन्फ्यूजन में एकदम नहीं रहना है। जब भी कोई दिक्कत हो रही है आपको तो मैंने नंबर दिया है डबल नाइन, और मैं ना कुछ फ़ी वगैरह अनअकैडमी मेरा थोड़ी है कि मैं फ़ी वगैरह रिफंड कर दूँ आप। कुछ भी करने के पहले ना, इस बार एडमिशन लेने के पहले आप लोग एक बार इस नंबर पे कॉल कर लेना, ठीक है, double nine five eight three five eight three two four. Okay, वहाँ पे ना बहुत सारा कैटेगरी उन्होंने डाल दिया है, तो मेरे में एडमिशन लेने के लिए ssc कैटेगरी जाना और नॉन टेक्निकल में जाना, और वहाँ पे कोड डालना है रानी ten, R A N I one zero, तो वहाँ पे मैं मिलूंगी, ठीक है, वहाँ पे मैं मिलूंगी। इधर उधर वो भटक जा रहे हैं और आप दिख नहीं रहे हो, मैं उस बैच में नहीं हूँ, चौदह सौ, पंद्रह सौ, पाँच सौ, दो सौ, तीन सौ वाले बैच में हुई नहीं मैं, तो वहाँ मैं नहीं दिखूंगी। ओके, तो कुछ भी दिक्कत हो ना, और मैं कहाँ से पैसे लौटाऊंगी, कुछ भी दिक्कत हो एक बार अनअकैडमी का उन्होंने ऑफर तो बढ़ा दिया है, फिर से ऑफर तेईस तारीख तक का कर दिया, तो कोई भी दिक्कत हो इस नंबर पे करो, वो आपको सही गाइड करेंगे, ठीक है, क्योंकि अनअकैडमी वाले भी प्रॉपर आपको सही गाइड नहीं कर रहे हैं, वो भी अपना ठीक से बता नहीं रहे हैं आपको, तो एक बार आप इस नंबर पे करना, वो आपको सही से बता देंगे। चलो ये वाला लिख लिया सबने, स्टक हो गया बोर्ड ही, बोर्ड स्टक हो गया, रुक जाओ एक मिनट, एक मिनट, जस्ट विकास एक मिनट देखना, स्टक हो गया, स्टक हो गया बोर्ड, एक मिनट। हाँ
रीस्टार्ट कर दूँ इसको?
हम्म हम्म चाइनीज बोर्ड नहीं है, चाइनीज बोर्ड नहीं है, कुछ हैंग हो गया है।
रीस्टार्ट कर दूँ?
चलो मैं तब तक आपसे बातें कर लूँ। ओके, जब तक वो फिर से रीस्टार्ट करके देखती हूँ, फिर से रीस्टार्ट करके देख रही हूँ। <laughs> ओके चलो एक बार मुझे शेयर करो किसके किसके कितने मार्क्स आए हैं, किसके किसके कितने कितने मार्क्स आए हैं। बंद नहीं हुआ, रीस्टार्ट होगा, ठीक हो जाएगा। <laughs> चाइनीज बोर्ड है। समुद्र मंत, हाँ, विकास भैया तो दिख, विकास भैया तो दिखते ही रहते हैं। स्टक का मतलब क्या होता है? हैंग हो गया, हैंग हो गया। स्टक का मतलब क्या होती है? आपका स्पीच सुन गया। हाँ, ट्वेंटी ट्वेंटी वाले बच्चों से मैं मिली थी दिल्ली में, उन्होंने मीटअप ऑर्गेनाइज किया था, मुझे बहुत अच्छा लगा बच्चों का फेस का कॉन्फिडेंस देख के, बच्चों के अंदर जो कॉन्फिडेंस, जो खुशी है कि वो अब वो ऑफिसर्स बन चुके हैं, ये सब देख के मुझे बहुत अच्छा लगा। ठीक है, तो I want ना कि अभी ट्वेंटी ट्वेंटी वन वाला सिलेक्शन, ट्वेंटी ट्वेंटी वन का रिजल्ट भी तो तुरंत ही आ जाएगा। बच्चों ने बहुत अच्छे से, अ, मीटअप को ऑर्गेनाइज किया था, और वो मीटअप अनअकैडमी का नहीं था, वो हमारे जितने भी ट्वेंटी ट्वेंटी वाले बच्चे थे उन्होंने ऑर्गेनाइज किया था उसको, ठीक है, उन्होंने उस मीटअप को ऑर्गेनाइज किया था। मैम आप पहले लिटरेचर भी कराती थी क्या? हाँ, पहले मैं लिटरेचर भी पढ़ाती थी, बट इस कोचिंग वर्ल्ड में आने के बाद अब मैंने सोच वो सब छोड़ दिया। इंग्लिश में फोर्टी सिक्स आया है, वेरी गुड। काफ़ी सारे बच्चे फिफ्टी में फिफ्टी भी लाए हैं और फोर्टी फाइव प्लस तो बहुत सारे बच्चों का आया है इस बार। ओके, जब तक फिर से अपलोड हो रहा है ना, कुछ भी अपना दुख दर्द शेयर कर सकते हो, कुछ पूछना है पूछ सकते हो। इंग्लिश समझ में नहीं आता है, ऐसा ही होता है शुरू में सबको, वैसे ही होता है। जो बच्चा मुझे ऐसा बोल देता है ना कि मैम मुझे, मुझे इंग्लिश समझ में नहीं आता, वो मुझे फोर्टी फाइव प्लस ला के भी देता है। पढ़ोगे हो जाएगा। बैक जाना है, बैक।
बैक बैक, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, आगे चलो आगे, preposition of place से आगे जाओ। एक दिन मैं बच्चों से बात करूंगी ना आगे, preposition of place से आगे एक दिन हम लोग बातचीत करेंगे ना। बहुत सारे बच्चे ना ओवर थिंकिंग के चक्कर में क्वेश्चंस रॉन्ग कराए हैं, बहुत ज़्यादा जो सोचते हैं ना आंसर्स को लेके, उनका, उनका एग्जाम खराब हो गया है। पहले उन्होंने सही आंसर टिक किया था, फिर उसको सुधार के गलत वाला सही कर दिया। तो मैम ओवर थिंकिंग को कैसे आगे, और वो भी डाल देना
डाल सारा डाल दिया।
स्लाइड्स वगैरह जो, अब कहाँ डालोगे, यहीं तक करवा रही थी मैं। हम्म, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ना। एक दिन ना मैं अपने बच्चों से बात करूंगी, ठीक है, मैं अपने स्टूडेंट से वो स्लाइड, हम्म, बस ठीक है छोड़ दिया, एक दो स्लाइड हो जाएगा, ठीक है।
लास्ट में डाल दिया बच्चों का।
एक दिन मैं ना अपने उन, उन स्टूडेंट से बात करूंगी ना, ठीक है। हाँ बहुत ज़रूरी है, जो बच्चे अच्छा नंबर लेके आ गए हैं वो तो चलो अच्छी बात है। मैं एक दिन उन अपने स्टूडेंट से बात करूंगी ना जिन्होंने ssc प्री में क्या-क्या गलतियां की है। ओके, बहुत सारे बच्चों को देखा ना कि मैम ओवर थिंकिंग ने हमें डुबा दिया, मतलब हमने ना कुछ कुछ क्वेश्चंस ना सही किए थे और बाद में इतना ज़्यादा उस क्वेश्चन को लेके सोचने लगे ना कि वो गड़बड़ हो गया। और कुछ कुछ ने मैम हमने बहुत सिली मिस्टेक्स किया, ठीक है, हमने बहुत, अ, सिली मिस्टेक्स किया और जब आंसर की आया ना तो लगा कि अरे ये तो आता था, ये गलत कैसे हो गया, ये सब कैसे हो गया, और भी बहुत सारा प्रॉब्लम्स बताया बच्चों ने। तो एक दिन हम लोग इस पे बात करेंगे कि ओवर थिंकिंग से कैसे बचना है, ओके, और कैसे सिली मिस्टेक्स को अवॉइड करना, मतलब ऐसा क्या करें ना कि बाद में आंसर की आने के बाद ये फील ना हो कि अरे ये तो आता था, ठीक है, ये तो आता था, गड़बड़ हो गया है। विकास उसको कमेंट्स ले आना, ठीक है। तो ये सब पे हम लोग बात करने वाले हैं, एकदम टेंशन नहीं लेना, नो नीड टू वरी। बहुत सारा आपका दुख दर्द था, ये सब कर लिया था ना। हम्म, ये पहले मुझे बताओ कि विजिट वाला लिख लिया सबने? विजिट वाला लिख लिया है ना? विजिट, अब अभी आपने क्या लिखा था? अगर वाक्य में विजिट, यहीं पे हमारा बोर्ड प्रॉब्लम कर, अगर नाउन का काम कर रहा है तो वहां पे आप टू लगा सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर वाक्य में विजिट वर्ब का काम कर रहा है तो उसके साथ टू मत लगाना, ठीक है। उसी तरह, उसी तरह और भी बहुत सारे सेंटेंसेस है, देख लो यहीं पे, ये तो कर लिया था, यहीं पे हम लोग कहते the thief attacked on the boy. उसी तरह अगर वाक्य में अटैक वर्ब का काम करना, अटैक का मतलब ये किसी पर हमला करना, attack is a transitive verb, तो अटैक अगर वर्ब का काम कर रहा है तो ऑन मत लगाना। लेकिन यहाँ पे अटैक तो नाउन का काम कर रहा है, नाउन का काम कर रहा है तो इसके साथ ऑन ले ले। There was an attack on. हाँ आज वन पी एम वाली क्लास भी है, वन पी एम वाली क्लास भी है आज अनअकैडमी इंद्रधनुष पे, मैंने टेलीग्राम पे उसका लिंक शेयर कर दिया है, ठीक है। वन पी एम वाली क्लास का ले, वो कैप का क्लास है, टेलीग्राम पे शेयर कर दिया है, वहाँ से आप जुड़ सकते हो। बहुत सारी चीज़ें हो रही है, आपको बता दूंगी लास्ट में। ऑर्डर याद रखना कि अगर वाक्य में ऑर्डर वर्ब का काम कर रहा है तो preposition लगाना ही मत, नो preposition. लेकिन अगर ऑर्डर नाउन का काम कर रहा है, ऑर्डर नाउन का काम कर रहा है तो उसके साथ preposition लगाना। देखो ही ऑर्डर्ड, यहाँ ऑर्डर्ड वर्ब का काम कर रहा है तो इसके साथ फॉर मत लगाना। लेकिन यहाँ पे ऑर्डर किसका काम कर रहा है, एंड लगा है, आर्टिकल लगा है, नाउन का काम कर रहा है तो फॉर लगा दे, फॉर लगा देना है। यहाँ से भी बहुत सारे आपके क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। लिख लिया है सबने। उसी तरह अब देखो एक और होगा, will you order for a cup of tea. ये will modal verb है, ठीक है, और मॉडल वर्ब ऑक्सिलरी वर्ब होते हैं और उसके बाद एक मेन वर्ब आता है, तो यहाँ का ऑर्डर मेन वर्ब है, मेन वर्ब का काम कर रहा है तो मत लगाना। कहने का मतलब है ना कि अगर order word, visit word, attack verb, verb का काम कर रहा है तो preposition मत लगाना, नाउन का काम कर रहा है तो लगाना। देखो यहाँ एम्फसाइज का मतलब है किसी चीज़ पे जोर डालना, एम्फसाइज का मतलब ही है किसी चीज़ पर जोर डालना, फिर से ऑन मत लगाना क्योंकि यहाँ पे <coughs> एम्फसाइज वर्ब है, ऑन मत लगाना। बट यहाँ पुट वर्ब है, पुट what, what का जवाब आ रहा है एम्फोसिस, एम्फोसिस नाउन है, नाउन है तो लगा दी, नाउन है तो लगा लेना। कुछ भी अनअकैडमी में आपको कोई भी दिक्कत हो ना, फीस वगैरह सब इस नंबर पे आप कॉल करना, double nine five eight three five eight three two four, सब ये सब आपको बता देंगे अच्छे से। इधर उधर बच्चे फिर ढूंढ रहे हैं, ओके, क्योंकि वो जो आप फी पे कर रहे हो ना वो आप अनअकैडमी को पे कर रहे हो, तो रिफंड वही करवा सकते हैं, मैं नहीं करवा सकती। ये वाला हो गया। अब दूसरा आ जाओ, अफेक्ट। अफेक्ट, हाँ ये चीज़ भी मुझे आपको क्लियर करना है। अगर कोई आपसे पूछे कि ये अफेक्ट और इफेक्ट में क्या डिफरेंस है, इफेक्ट और अफेक्ट में क्या डिफरेंस है, ये जो अफेक्ट है हमेशा और हमेशा वर्ब होता है, but this effect can as as a verb also, it can act as a noun also. ये ये वर्ब का इफेक्ट, वर्ब का काम तब करता है ना जब किसी चीज़ में आप सकारात्मक चेंजेस ला रहे हो, ओके, कोई चीज़ में बदलाव लाया जा रहा है। वैसे तो इफेक्ट, एक इफेक्ट का मतलब होता है प्रभाव, ठीक है, एक इफेक्ट का मतलब होता है प्रभाव, प्रभाव डालना, और अफेक्ट का मतलब भी है किसी चीज़ पे असर डालना, प्रभाव डालना, ओके, किसी चीज़ का असर। तो दोनों तो है, तो एक वर्ब है और दूसरा नाउन है, बट कभी कभी इफेक्ट भी वर्ब का काम कर जाता है अगर किसी चीज़ में प्रभाव ना डाल के बदलाव ला रहे हैं, ठीक है। तो ठीक है, यहाँ पे देखो टेलीविजन अफेक्ट्स, यहाँ पे अफेक्ट्स क्या है, वर्ब है, वर्ब है तो ऑन मत लगाना, बट यहाँ पे इफेक्ट क्या है, इफेक्ट नाउन है, नाउन है तो ऑन लगेगा, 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 लग जाएगा, लग जाएगा। बस याद रखो वर्ब है तो नहीं लगेगा, नाउन है तो लग जाएगा। बैच का प्राइस वगैरह ना वो आपको मैंने जो नंबर दिया है ना उसी पे बात करना, ठीक है। मुझे खुद आइडिया नहीं रहता ये सब, जो नंबर देती हूँ ना उसी पे बात करना, कैसे कम में कम, अभी तो इनका ऑफर भी चल रहा है, ये आपको बता देंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला ये आपका हो गया, नेक्स्ट, हाँ अभी हमने बहुत सारा वो सब कर लिया। अब आ जाओ इन और इनटू। इन और इनटू में क्या डिफरेंस है, ठीक है। सपोज, सपोज, um, सपोज कोई बॉक्स है, ठीक है, इस बॉक्स में पहले से कोई पेन वगैरह है, पहले से कोई पेन वगैरह पड़ा हुआ है, तो आप लिखोगे the box is, the, the pen is in the box. Suppose कोई बॉक्स है, इसमें पहले से यहाँ पे पेन वगैरह है, the box is, the pen is in the box, in the box. लेकिन आप कहीं से उठाकर इस पेन को बॉक्स में डाल रहे हो, तो आप क्या बोलोगे, he put the pen into the box. आप इनटू द बॉक्स भी बोल सकते हो या he put the pen inside the box, ये भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, आप इनसाइड भी बोल सकते हो। तो आप देखो कि इन में कोई मीडियम चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है, इन में कोई मीडियम चेंज नहीं हो रहा है। ये जो पेन है पहले से बॉक्स में है, पहले से बॉक्स के अंदर है, कोई भी मीडियम चेंज नहीं हो रहा है। बट पुट में क्या है, कहीं और से उठा के आप पेन को इस बॉक्स में डाल रहे हो, तो इनटू में मीडियम चेंज होता है, ओके, स्टेट और मीडियम चेंज होता है। एग्जाम्पल से क्लियर हो जाएगा, एग्जाम्पल से और भी क्लियर हो जाएगा। सेंटेंस देखना आप, ही डाइव्ड डैश द रिवर, वो, वो रिवर में, नदी में छलांग लगाया। ही जाइड या ही जम्प्ड, ये अगर यहाँ पे जंप भी रहता था इसका मतलब है पहले वो नदी के बाहर था, ठीक है, नदी के बाहर था, जंप करके नदी के अंदर गया, तो यहाँ मीडियम चेंज हो रहा है ना, इनटू लगाना। बट यहाँ तो वो पानी में तैर रहा था, पानी में तैर रहा था मतलब नदी में पहले से था, पहले से है और तैर रहा है, तो swimming in the river. But यहाँ तो उसने नदी में जंप लगाया, जंप जंप। <laughs> स्टेनो का बहुत सारा बैचेस है, और ना मैं कोई स्टेनो और सबका अलग अलग बैच नहीं है, सिर्फ इंग्लिश का बैच है, वहाँ पे सब मिल जाएगा। The students walked in the room, और मैंने यहाँ पे लिखा, आप मुझे बताओ कि कौन सा correct, the student walked into the room. अब मुझे बताना कौन सा sentence correct, students walked in the room या students walked into the room. अभी बहुत सारे सेंटेंसेस करवाऊंगी जहाँ पे इन और इनटू क्लियर हो जाएगा। दोनों करेक्ट, दोनों, दोनों, दोनों करेक्ट, हाँ ठीक है, दोनों करेक्ट और दोनों का मीनिंग अलग जा रहा है ना। स्टूडेंट्स, ये रूम है और स्टूडेंट्स रूम में वॉक कर रहा था, पहले से ही रूम के अंदर है, वॉक कर रहा था, but the students walked into the room मतलब बाहर से रूम के अंदर घुसा। Both of them are correct, but the meaning conveyed by both the sentences Okay, they are different, they are different. In the room भी सही है और, um, इनटू द रूम भी सही है। जैसे मैं अभी रूम में वॉक कर रही हूँ तो I am walking in the room, but मैं दरवाजा से घुस के रूम में एंटर कर रही हूँ ना, तो I walked into the room. Into में मीडियम चेंज होता है, एक जगह से दूसरे जगह, बट इन में पहले से वो उसी में, बोथ आर राइट। तो ये भी करेक्ट है। द फ्रॉग वॉज, फ्रॉग है पहले से कुएँ में पड़ा हुआ था, ठीक है, ये जो फ्रॉग है, मेढक है, पहले से कुएँ में लाइंग पड़ा हुआ था, पहले से कुएँ के अंदर पड़ा हुआ है इन, बट जंप करके तब कुएँ में गया, jump into. The water is, water पहले से ही बॉटल में है, the water is in the bottle, ठीक है, the water was in the bottle, but आप I put the water into the bottle. Put word आ गया, पुट का मतलब क्या है, मैंने पानी को बॉटल में डाला, कहीं और था कहीं और डाला। तो ही पोर्ड, पोर्ड का मतलब है वही पानी डालना बॉटल में। पोर वर्ड से ना एक मीडियम चेंज हो रहा है, पानी कहीं जग वगैरह में कहीं और था और बॉटल में डाला, into. The residents were in trouble, ठीक है, रेसिडेंट्स ट्रबल में थे, पहले से ही परेशानी में थे। देखो ये सब छोटी छोटी चीज़ें ना आपको लग, आप, आपके मन में आ रहा होगा कि मैम ये सब कैसे आएगा एग्जाम्स में, मतलब ये सब बारीकी से एरर्स कहाँ पे, जैसे जब सेंटेंस इंप्रूवमेंट आ जाता है ना, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में क्या करेंगे, एक ऑप्शन में इन ट्रबल भी लगा देंगे और इनटू भी लगा देंगे। देखो यहाँ पे गॉट वर्ड है, गॉट, एक तो वो मुसीबत में था और दूसरा वाला है वो मुसीबत में पड़ गया। ओके, मुसीबत में पड़ गया, ही गॉट डैश ट्रबल, तो गॉट इन ट्रबल नहीं होता है, गॉट इन टू ट्रबल, पड़ गया एक स्टेट से दूसरे स्टेट पर, और यहाँ तो वो पहले से ही मुसीबत में था। या the, the residents put him into trouble, put in trouble नहीं होता है, put into trouble, get into trouble, get in trouble नहीं होता है। पेन पहले से पॉकेट में है, the pen is in the pocket, पहले से पॉकेट में है, बट इसने पेन को पॉकेट में डाला, कहीं और से कहीं और डाला गया, into, into, into. The filthy roads, ये आपके सीपीओ में आया था, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में था और मैंने यहाँ से उठा लिया, एक जगह में इन था, एक जगह में इनटू था। फिल्दी, फिल्दी वाले मतलब गंदा, गंदा वाला रोड्स को पूरी तरह से बदल दिया गया साफ रोड्स में, तो पूरी तरह से चेंज हो गया वन स्टेट से दूसरे स्टेट में, तो इनटू लगाना, ठीक है, वर चेंज्ड इन नहीं होगा, चेंज्ड इनटू। इस बार, इस बार बहुत सारे हैं ना, देखो समुद्र मंथन के अलावा, अब तो जो बच्चे समुद्र मंथन पढ़ चुके हैं वो तो जानते हैं, मार्केट का कोई बुक खरीदने की ज़रूरत नहीं है। समुद्र मंथन इतना ज़्यादा एग्जाम ओरिएंटेड है ना, इतना ज़्यादा एग्जाम ओरिएंटेड ये वो क्या वाला बैच है, ठीक है। समुद्र मंथन मतलब वो बहुत अच्छा है। इसमें जो अब ये बैच चल रहा है, मेरी कोशिश होती है ना कि मैं तो 50% क्लास में ही उसे रटवा देती हूँ। और अब समुद्र मंथन 3.0 की खा-, खास बात क्या होगी, इस समुद्र मंथन में मेरी कोशिश है कि मैं ये समुद्र मंथन के बाद, अ, इसमें प्रैक्टिस के लिए 4000, वैसे तो मैं 4000 बोल रही हूँ अपनी तरफ से, हो सकता है इससे ज़्यादा भी हो जाए, इसमें प्रैक्टिस के लिए 4000 वर्ड्स जोड़ दूंगी।
क्योंकि ये ना एकदम एग्जाम ओरिएंटेड बनाया गया, ऐसा नहीं है ना कि कुछ भी गूगल से लेके छाप दिया गया, ये भी वर्ड है इसमें। मैंने वही, क्योंकि वोकैब एक समंदर है और आप स्टूडेंट को ना तीन तीन सब्जेक्ट और पढ़ना है इंग्लिश के अलावा, तो ऐसा नहीं है ना गूगल के सारे वर्ड्स डाल देना, स्टूडेंट्स को वही वर्ड्स याद करवाना है ना जो एग्जाम्स में आता है, क्योंकि vocab is a ocean, it's not possible for you ना कि सब चीज़ ही याद हो जाए। वो वर्ड उनको बार बार उनके कानों तक पहुंचाना है जो एग्जाम में आता है। तो ये उसके बाद आपको कोई बुक वुक खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आपका हो जाएगा, पूरा कवर हो जाएगा, नो नीड टू वरी। बस आप उस, आप उसको रिवाइज करते रहना ना, आप लोग रिवीजन नहीं करते हो। ट्रांसलेट द पैसेज, पैसेज को किसी दूसरे एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज में बदल दिया गया, मतलब पैसेज कोई और लैंग्वेज में था, hindi में होगा, उसको इंग्लिश में बदल दिया गया, तो पूरी तरह से चीज़ें चेंज हो गई है ना, मीडियम चेंज हो गया। इनटू, इनटू लगाना, इनटू, इनटू, इनटू। समुद्र मंथन बैच ना, मतलब उसमें बहुत रेगुलरिटी चाहिए, वो यूट्यूब पे नहीं है, अनअकैडमी पे ही है अभी। उसमें बहुत रेगुलरिटी और बहुत लंबा चला जाता है, लगातार लगातार क्लास होता है। हर दिन समुद्र मंथन बैच यूट्यूब पे करवाने लगो ना, बोर हो जाओगे। अब दूसरा आ जाओ, मैम आपने तो ट्रांसलेट के साथ इनटू लगाया, बट यहाँ पे मैंने इनटू नहीं लगाया, क्यों? टू क्यों लगाया? टू क्यों लगाया? Translate the passage from Hindi. आप बोलोगे कि मैम एक जगह से, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में परिवर्तित हो गया, पहले ये दूसरे लैंग्वेज में था, इसको आपने चेंज करके इंग्लिश में कर दिया। पैसेज किसी एक लैंग्वेज में पहले से होगा ना, चेंज होके इंग्लिश में आया, तो यहाँ भी तो ऐसे ही है, पैसेज पहले hindi में था, इंग्लिश में बदला, तो इनटू लगना चाहिए था ना, लेकिन यहाँ पे just because of the word from, from के साथ हमेशा टू लगता है, from Hindi to English, just because of the word from, from के साथ टू लगता है। ओके, हम लोग, हम लोग इन और इनटू कर रहे थे और मैंने क्या बताया था कि इन में मीडियम चेंज होता है, सॉरी इन में मीडियम चेंज नहीं होता और इनटू में होता है। हम लोग, हम लोगों ने लास्ट क्लास ये किया था ना, थोड़ा सा रिकैप कर देती हूँ। ये वाला यहाँ तक मैं शायद मैंने करवा दिया था, ठीक है। ये पेन, पेन को पॉकेट में डाल रहे हो, इंटू, इनटू, गंदे रोड्स पूरी तरह से न्यू रोड्स में बदल गए, क्लीन रोड्स में इनटू। पैसेज एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज में चेंज हो गया, पूरी तरह से चेंज हो गया, परिवर्तित हो गया, तो उसके लिए इनटू लगाई। ये सब मैंने आपको बता दिया था, ठीक है। और चलो, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम का फेवरेट है, ये हर एग्जाम्स में आ जाता है। एंटर वर्ड के साथ ना, एंटर वर्ड के साथ इनटू लगा के दे देते हैं, and this is wrong. Enter word के साथ कभी भी इनटू नहीं आता और ना ही इन आता है। इनफैक्ट एंटर वर्ड कभी भी अपने साथ कोई preposition नहीं लेता है। एंटर वर्ड के साथ हम कोई preposition नहीं लगाएंगे, लेकिन कब? जब एंटर किसी प्लेस के सेंस में हो, किसी जगह पे एंटर होने की बात कर रही है, हो रही है ना, तो उसके साथ कोई preposition मत लगाना, ठीक है।
आ, ये देखो, ही एंटर्ड, क्लासरूम क्या है? Classroom is a place, bank is a place, और किसी प्लेस पे घुसने की बात हो रही है ना, तो उसके साथ इन या इनटू कुछ भी मत लगाना। एंटर वर्ड प्लेस के सेंस में नो preposition लेता है, सिंपली लगा देना ही entered the classroom, he entered the bank. लेकिन ऐसी बात नहीं है कि एंटर के साथ इनटू नहीं आएगा, कभी-कभी आता भी है, जब प्लेस के सेंस में है तो नहीं आएगा। बट एंटर किसी जगह पर एंटर हो रहे हैं तो वहाँ पे इन, इन या इनटू नहीं लगाना है। But enter into an alliance, किसी गठबंधन में घुस एंटर करना, किसी एग्रीमेंट में एंटर करना, किसी डिस्कशन में एंटर करना, यहाँ इनटू सही है, because ये अलायंस, एग्रीमेंट और डिस्कशन किसी प्लेस के सेंस में नहीं है, किसी जगह में घुसने के सेंस में नहीं है। यहाँ एंटर का मतलब ही अलग है, you become a part of. Enter into alliance का मतलब होता है you become a part of that गठबंधन, you become a part of the agreement, you become a part of the discussion. तो यहाँ पे इनटू लगा दो, यहाँ लगा दो। Okay, when whenever we talk in sense of place ना, तो enter will not take any preposition, it won't take into as well as in, no preposition. But if you are entering into an alliance, if you are entering into a agreement, that means you are becoming a part of the agreement. So it is not used in place of sense, uh, it is not used in sense of place, so we don't won't use any preposition. But here we will use because it is not in sense of place. ठीक है, इसको लिख लिया है, जगह के सेंस में मत लगाना, गठबंधन और वो सब में लगा देना। नेक्स्ट, हाँ यहाँ पे ना देखो, यहाँ पे एंट्री के साथ एंट्री, यहाँ पे एंटर। अब आप बोलोगे कि मैम हॉल भी तो प्लेस है, हॉल भी तो प्लेस है और आपने प्लेस के साथ तो यहाँ पे इंटू लगा दिया है, बट मैंने बात किया था enter as a verb, enter as a verb, transitive verb, इसके साथ ना इन लगाना ना इनटू लगाना। बट यहाँ पे entry is a noun, his possessive adjective है, उसके बाद नाउन, तो वहाँ पे लगा सकते हो, एज अ नाउन यूज कर सकते हो। नेक्स्ट आ जाइए, लिख लिया होगा ये। नेक्स्ट, उसी तरह थ्रो या थ्रू, आप बोलोगे कि मैम डस्टबिन में पेपर वगैरह डाल रहे हैं तो वहाँ भी तो मीडियम चेंज हो रहा है ना, हाथ से जा रहा है डस्टबिन में, लेकिन थ्रो या थ्रू के साथ भी इनटू मत लगाना, इन लगाना। ये वर्ड आता है एग्जाम में, थ्रो या थ्रू वर्ड, एक जगह से हाँ अपने साथ इनटू ना लेके इन लेता है। अरे यूट्यूब पे ना दीपक, यूट्यूब पे स्टार्टिंग से बैच नहीं होता है। <laughs> यूट्यूब पे स्टार्टिंग से बैच थोड़ी होता है कि एक बार शुरू हो गया है मैम फिर से शुरू कर दीजिए, ऐसा थोड़ी होता है। आप प्लेलिस्ट में जाओ, ठीक है, आप प्लेलिस्ट में जाओ, ठीक है, और वहां पे जाओ ए टू जेड ग्रामर, प्लेलिस्ट में ऐसा थोड़ी है कि मैम मैं लेट से जुड़ा हूँ ना, बैच को फिर से स्टार्ट कर दीजिए। आप यहाँ पे जाइए, ठीक है, A to Z grammar batch में जाइएगा ना तो आपको मिल जाएगा क्या क्या। आपको नाउन चैप्टर मिलेगा, ठीक है, पार्ट्स ऑफ स्पीच करो पहले, पहले पार्ट्स ऑफ स्पीच करो, ठीक है, फिर नाउन चैप्टर करो, फिर कंजंक्शन चैप्टर करिए, फिर वर्ब चैप्टर करिए, फिर टेंस चैप्टर करिए। ओके, क्योंकि यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है ना जहाँ हर दिन बच्चे जुड़ते हैं, तो इसलिए हमारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मैंने बता दिया है कि अगर आपको ग्रामर का बेसिक पढ़ना है ना, ग्रामर बेसिक ग्रामर एकदम फाउंडेशन बैच चाहिए यूट्यूब पे, तो आप प्लेलिस्ट पे जाओ, ए टू जेड ग्रामर का बैच उठाओ, पहले पार्ट्स ऑफ स्पीच है वो पढ़ो, फिर नाउन पढ़ो, कंजंक्शन पढ़ो, वर्ब पढ़ो, टेंस पढ़ो। अभी तो मैं preposition पढ़ा रही हूँ, preposition तो पढ़ा रही हूँ, ठीक है। हाँ, तो थ्रो या थ्रू के साथ भी ना इनटू मत लगाना, थ्रो या थ्रू के साथ भी इन लगेगा। नेक्स्ट आ जाइए, he threw the paper, threw the paper into the dustbin नहीं होगा, in the dustbin. He threw the bucket in the river, in the बाल्टी को फेंक दिया नदी में। तो थ्रो या थ्रू के साथ, अभी अभी आपने जस्ट लास्ट टेन मिनट्स में क्या सीखा कि एंटर या एंटर के साथ ना इन लगाना, एंटर के साथ ना इनटू लगाना। इनफैक्ट एंटर के साथ कोई preposition मत लगाना, लेकिन कब? एंटर किसी जगह के सेंस में, बट किसी गठबंधन, if you are part of agreement, discussion, alliance, तो वहाँ पे लगा देना। और थ्रो या थ्रू के साथ ना इनटू मत लगाना, इन लगाना, इन। नेक्स्ट वाला, अब आ जाओ ऑन और अपॉन, ठीक है। अभी हम preposition of place कर रहे हैं, छोटा सा डायग्राम बना के बता देती हूँ ऑन और अपॉन क्या होता है, ऑन, अपॉन और ऑन टू क्या होता है। सपोज एक टेबल है, ठीक है, एक टेबल है और टेबल पे पहले से बुक पड़ा हुआ है, यहाँ पे कोई बुक है तो मैं क्या बोलूँगी, the book is on the table, ठीक है। ऑन में कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है, बुक पहले से टेबल पे पड़ा हुआ है। ऑन, ऑन, और फिर मैं, फिर बोलोगे मैम ऑन और ओवर में क्या डिफरेंस है। ऑन का मतलब on in Hindi is known as पर, और over in Hindi is known as ऊपर। तो ऊपर का मतलब ना ये हो गया, ऊपर मतलब यहाँ, तो बुक यहाँ नहीं हो सकता है ना, बुक तो सरफेस से सटा हुआ मिलेगा। Book is over the table मत लिखना, ठीक है, क्योंकि बुक सरफेस से कांटेक्ट में है, यहाँ ऑन है तो ऑन, ऑन द टेबल मतलब कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है, there is no movement, there is no movement, और कोई भी बॉडी सरफेस से, सतह से सटा हुआ है, the book is on the table.
और यही बुक, ओवर मत लिखना, ओवर का मतलब है ऊपर, सरफेस से कांटेक्ट में नहीं। और कोई भी बुक, कोई भी चीज़ ऊपर से नीचे गिर रहा है ना, यहाँ पे है कहीं लगा हुआ, नीचे आकर गिर रहा है, तो वहाँ पे हम बोलेंगे अपॉन। अपॉन में मूवमेंट होता है, अप से अप, अप, अप मतलब ऊपर, ऊपर से आके नीचे सरफेस से सट रहा है, तो अपॉन में मूवमेंट होता है। बट ऑन में नो मूवमेंट। नो मूवमेंट मतलब पहले से बॉडी सरफेस से कांटेक्ट में है, सरफेस से सटा हुआ और गिर के कांटेक्ट में आ रहा है, ये हो गया। अब दूसरा बात है ऑन और अपॉन, और एक हो गया on to. He jumped on to the table. On to का मतलब क्या होता है? जैसे अपॉन का मतलब है ना अपॉन, कोई भी मूवमेंट हो रहा है, और ऑन टू का मतलब क्या है कि आप नीचे कहीं हो सर यहाँ पे और जंप करके जाके बैठ रहे हो, तो that is on to, that is on to, that is on to. जैसे the he mounted up on to the horse, मतलब जंप करके जाके घोड़े पे बैठ गया, तो ऑन टू लगाना। ऑन टू का मतलब क्या है, यहाँ से जंप करके क्लाइंब करके ऊपर जाके बैठ जा रहे। <clears throat> Telegram channel English with Rani ma'am UC live से जुड़ जाना। अच्छा, टेलीग्राम का लिंक नहीं पिन किया, ठीक है, तो अब एग्जाम्पल से क्लियर हो जाएगा, एग्जाम्पल से ये सब चीज़ें क्लियर हो जाती है। अपॉन में, ऑन में, ऑन में कोई मूवमेंट नहीं होता है, ऑन में कोई भी बॉडी सरफेस से पहले से टच में है, अपॉन में गिर के आके टच होता है, और ऑन टू में जंप करके ऊपर कहीं बैठ जा रहे हो। सेंटेंस देखिए, the book is lying on the table या अपॉन द टेबल। अभी हम preposition of place पढ़ रहे हैं, ठीक है। प्लेस में क्या कैसे कैसे आता है, यूज होता है। <coughs> अनअकैडमी पे नया बैच आ चुका है। क्वेश्चन नहीं पूछिए, बस पढ़ने पे ध्यान दीजिए। ये पढ़ाने के बाद ना मैं सम इंपॉर्टेंट प्रेपोजिशंस भी करवाऊँ। The book is lying on या अपॉन द टेबल। लाइंग का मतलब है बुक पहले से टेबल पे पड़ा हुआ, on. But the book fell, fell का मतलब क्या है, बुक गिर के तब टेबल पे आया। फेल यहाँ पे मूवमेंट हुआ है ना, ऑन में तो नो मूवमेंट है, पहले से, पहले से कोई भी चीज़ टेबल पे पड़ा हुआ है और यहाँ पे गिर के आया। The cat is sitting, cat, cat पहले से टेबल पे बैठी हुई है, कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है, on. But the cat jump करके आ रही है टेबल पे, जम्प्ड ऑन द टेबल नहीं होगा, जम्प्ड अपॉन। पाउंस का मतलब होता है झपट्टा, उसने उस पर झपट्टा मारा, मूवमेंट हो रहा है, पाउंस अपॉन, अपॉन, इसको लिखिए। तो यहाँ पे और डाल देती हूँ, he was sitting, sitting on या अपॉन या ऑन टू द हॉर्स।
और फिर मैंने लिखा ही माउंटेड, माउंटेड, माउंट का मतलब है चढ़ना, ही माउंटेड या क्लाइम्ड वर्ड भी डाल दिया, माउंटेड या क्लाइम्ड, ही माउंटेड या क्लाइम्ड ऑन या ऑन टू द हॉर्स। नहीं नहीं पहले देख लो, पहले से हॉर्स पे बैठा हुआ था। ऑन टू कहाँ से आएगा? ऑन टू का मतलब है नीचे से जंप करके चढ़ा। ही वॉज सिटिंग, वो पहले से घोड़े पे बैठा हुआ था, कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है, on the horse, on, but he mount. Mount करना क्या होता है? माउंट में नीचे से ऊपर नहीं होता, माउंटेन, माउंटेन मतलब चढ़ाई, चढ़ के नीचे से जंप करके गया, नीचे से जंप करके गया तो ऑन टू लगा, on to, he climbed on to the horse, he climbed upon the horse, sorry on to the horse, mounted के साथ भी ऑन। एक मैं आपको ना सौ क्वेश्चंस करवाऊंगी जो preposition से रिलेटेड है, इंपॉर्टेंट है। preposition बहुत लेंदी टॉपिक है, अभी तो हम बहुत बेसिक कर रहे हैं। मैंने आपको preposition of place करवाया, फिर अ, मैंने पहले मैंने आपको टाइम करवाया, ठीक है, अब मैं आपको प्लेस करवा रही हूँ। आज मेरी कोशिश रहेगी ना प्लेस करके कल हम डायरेक्शन कर लेंगे, तो हमारा प्रेपोजिशंस खत्म होगा। लेकिन यहीं पे नहीं खत्म होगा, उसके बाद ना हम कुछ preposition से रिलेटेड सौ क्वेश्चंस करेंगे, मतलब सौ सेंटेंसेस करेंगे जो इम्पोर्टेंट है। और उसके बाद तो preposition का एक और हिस्सा है फ्रेजल वर्ब और fixed preposition. तब मान के चलो कि आपका पूरा preposition हुआ, तब आपका पूरा हो गया। अभी तो मैं बेसिक बेसिक बेसिक्स भी आ रहे हैं एग्जाम्स में, मैंने देखा ना अभी हाल फिलहाल में ना ऑन मॉर्निंग लगा दिया था, अभी मैं सी एच एस एल का सेट करवा रही थी तो इन द मॉर्निंग होगा। ए टू जेड सिनोनिम्स और ए टू जेड वोकैब की सीरीज है, सिनोनिम्स एंटोनिम्स की नहीं। ये हो गया आपका, देखो ऑन टू भी बता दिया, लिख के ही बता दिया। ही वो सिटिंग, पहले से घोड़े पे बैठा हुआ है, चढ़ के कूद के गया, ये क्लाइंब के साथ भी ऑन टू, जंप करके ऊपर गाड़ी पे चढ़ गया और सेटल्ड हो गया, ऊपर जाके बैठ गया। Preposition लेंदी टॉपिक है और प्रेपोजिशंस को ना छोड़ना नहीं है, पता चला है ना जो पार्ट छोड़े हो वहीं से आ जाएगा। ये सब बेसिक्स है और हम बेसिक्स को भी अवॉइड नहीं कर सकते, क्योंकि चाहे प्री हो या मेंस हो, बहुत बेसिक बेसिक एरर भी ना इंप्रूवमेंट में आ जाता है। इंप्रूवमेंट में चार ऑप्शंस में ना बस एक preposition का एरर डाल देंगे, उसी के अकॉर्डिंग आपको ऑप्शंस चुनना रहता है।
लिख लिया, नेक्स्ट आ जाओ, ये वाला हो गया। अब आ जाओ ओवर अंडर, हाँ ये तो समझाना होगा, very important point to be noted. लिखते जाइए, बात मत करिए, पहले लिखो ओवर। ओवर का मतलब, ऑन का मतलब होता है पर, ऑन का मतलब होता है कोई भी चीज सरफेस से सटा हुआ हो। और there is a fan over my head, मेरे सिर के ऊपर फैन है, तो ऐसा नहीं है ना ये फैन मेरे सिर से पूरा सटा हुआ है, बस फैन ऊपर है, लेकिन टेबल से जो बुक है वो तो सटा हुआ होगा। तो if you go कि ओवर का मतलब भी तो ऊपर होता है, ठीक है, और अबव का मतलब भी तो ऊपर होता है। लिखते जाओ, पहले लिखते जाओ, दोनों का मतलब होता है ऊपर। और अब आप बोलोगे कि मैम ओवर का उल्टा क्या होता है? ओवर का उल्टा है अंडर, अंडर is नीचे, ठीक है, और अबव का उल्टा बिलो, बिलो is also नीचे, दोनों का मतलब नीचे, डॉट की ज़रूरत नहीं है, नीचे। बट दोनों में क्या डिफरेंस है, यहाँ पे थोड़ी जगह बना के लिखती हूँ। बिलो इज ऑल्सो नीचे, बट दोनों के में क्या डिफरेंस है? कोई भी चीज़ आपसे कितना ऊपर है या कितना नीचे है, या तो आप उसकी हाइट लेते हो या उसकी लेवल लेते हो। जो चीज़ें फैली हुई है, जो चीज़ें ऐसे फैली हुई है उसकी हम लेवल लेते हैं, लेवल, और जो चीज़ें फैली हुई नहीं है ना उसकी हम हाइट लेते हैं। जैसे ये जो फ़ैन है ये मेरे सिर से कितना ऊंचा है, तो मैं इसकी हाइट लूँगी ना, फ़ैन भी फैला नहीं है और मेरा हेड भी फैला हुआ नहीं है, तो ये जो मेरे हेड से फ़ैन कितना ऊंचा पे है मैं इसकी हाइट लूँगी। और हाइट के लिए हम कौन सा वर्ड यूज़ करते हैं? हाइट के लिए हम जैसे वर्टिकल यूज़ करते हैं, आपने सुना होगा ना वर्टिकल लाइंस, वर्टिकल लाइंस इसको बोलते हैं और हॉरिजॉन्टल लाइंस इसको बोलते हैं। आपने तो मैथ्स में पढ़ा ही होगा वर्टिकल लाइंस और horizontal lines. Vertical lines are standing lines, ठीक है, और horizontal lines are sleeping lines. जिस तो हॉरिजॉन्टल चीज़ें हैं जो हॉरिजॉन्टल है उस चीज़ों की लेवल ली जाती है, और जो वर्टिकल है उसकी हाइट ली जाती है। तो हम दो तरह से चीज़ों की हाइट लेते हैं, या तो दो तरह से चीज़ों को मेजर करते हैं, कोई भी चीज़ आपसे कितना ऊपर या नीचे है, या तो हाइट वाइज या तो लेवल वाइज। तो ये जो ओवर होता है ना, ओवर का मतलब भी ऊपर ही है, ठीक है, ओवर का मतलब भी ऊपर ही है, लेकिन ओवर इज वर्टिकली अपवर्ड्स, ठीक है, वर्टिकली, वर्टिकली अपवर्ड्स मतलब हम ओवर तब यूज करते हैं, दोनों का मतलब तो ऊपर ही है, बट हम ओवर वर्ड तब यूज करते हैं जब किसी चीज की हाइट लेते हैं, हाइट। और अबव, अबव का मतलब भी ऊपर ही होता है, बट दिस इज हॉरिजॉन्टली।
Horizontally upwards. Horizontally upwards का मतलब क्या है, हम उसकी लेवल लेते हैं, लेवल बता रही हूँ, एग्जाम्पल से क्लियर हो जाए, ठीक है, एग्जाम्पल से क्लियर हो जाएगा। Vertical lines means standing lines, standing lines means we are taking the height, और horizontal lines means we are taking the level. तो अबव हम लेवल के लिए यूज करते हैं, ओवर is height के लिए, and the opposite of over is under, and the opposite of above is below. तो अंडर का मतलब भी होता है नीचे, और अंडर is vertically नीचे, वर्टिकली जो नीचे के सेंस में है, नीचे के सेंस, जैसे कैट टेबल के नीचे हाइट ले रहे हैं, तो ये हो गया वर्टिकली डाउनवर्ड्स, ये नीचे के सेंस में है हाइट वाइज, और ये भी नीचे के सेंस में है लेवल वाइज। तो हम लोग इसका क्या लेंगे, हॉरिजॉन्टली डाउनवर्ड्स। पहले इसको लिखो, एग्जाम्पल से क्लियर होगा। हॉरिजॉन्टली डाउनवर्ड्स, ठीक है, हॉरिजॉन्टली डाउनवर्ड्स मतलब बिलो में हम लेवल लेते हैं, नीचे के सेंस में लेवल और ये नीचे के सेंस में height. You scored, uh, Shashank scored, uh, 50 out of 50 ना Allahabad high court, just because of me. अरे very good, very good Shashank. तो एक बार शशांक त्रिपाठी को कॉन्ग्रेट्स कर देंगे, उनका इंग्लिश में ना 50 में 50 आया है दिल्ली, uh, not Delhi, Allahabad high court में। बहुत अच्छी बात है, मैनी मैनी कॉन्ग्रेट्स शशांक। आप जैसे स्टूडेंट्स ही ना मेरे मोराल को हाई रखते हैं, आप जैसे स्टूडेंट्स ही मेरे, uh, मेरे मोटिवेटर्स हो, सोर्स ऑफ my motivation. बहुत अच्छी बात है। डिस्टेंस हम नहीं ले रहे, हाइट ले रहे, हाइट, हाइट। ब्रिज वाला होगा, होगा ब्रिज वाला, <laughs> टाइम दीजिए। देखो बच्चा इलाहाबाद के हाई कोर्ट एग्जाम में इंग्लिश में 50 लाया, 50 में 50, और इस बार प्री में भी बहुत लोग 50 में 50 लाए, और मेंस में भी मुझे पूरा होप है ना कि बच्चे बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। सबने कॉन्ग्रेट्स कर दिया, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। बच्चा रेगुलर रहेंगे, टीचर रेगुलर रहेंगे तो बच्चों का रिजल्ट मिलेगा। दोनों का कॉपरेशन ज़रूरी है। ऐसा नहीं है ना टीचर आ के सिर्फ वादा कर करके यूट्यूब पे चले जाएंगे, ये करूँगा, जैसे आता है ना नोटिफिकेशन, ये करूँगा वो करूँगा, ना निभाना है लास्ट तक ना, बच्चों के एग्ज़ाम के साथ तक बच्चों के साथ रहेंगे ना तो सिलेक्शंस मिलेगा। कुछ भी कर ले टीचर, कुछ भी कर ले, अल्टीमेटली सिलेक्शन तो बच्चे का तभी होता है ना जब बच्चा पढ़ेगा। कुछ भी करने से नहीं होने वाला, सिर्फ बच्चा का सिलेक्शन टीचर पढ़ाएंगे, बच्चा पढ़ेगा, टीचर रेगुलर रहेंगे, बच्चा रेगुलर रहेगा, the product is selection, बाकी कुछ नहीं होने वाला। देखो एक बोल रहे हैं कि आप यूट्यूब पे क्लास क्यों नहीं लेती हो, बताओ। ये तो मुझे लग रहा है ना मैटरनिटी होम से निकल कर आया है तुरंत तुरंत। मैम आप यूट्यूब पे क्लास क्यों नहीं लेती हो, ये मुझे लग रहा है कि अभी तुरंत तुरंत इसका जन्म हुआ है, मैटरनिटी होम से सीधा मेरा क्लास करने आया है। कौन ऐसा दिन है जिस दिन मैं क्लास नहीं लेती हूँ?
वादा नहीं है, वादा निभाना है स्टूडेंट्स को भी, टीचर को भी। आज इसी वजह से मेरे कम्युनिटी पे हर दिन सेलेक्शंस आ रहे हैं। और आ, आ, क्या नाम है, मैं बच्चों को बोलती हूँ कि देखो ऐसा नहीं है ना कि ये चैनल सिर्फ ssc और nda और cds के लिए बना है। जो बच्चे हमारे स्टेट एग्जाम्स देते हैं, जो क्वालिफाई कर गए वो भी भेजेंगे। <clears throat> अभी देखना, देखा आपने उड़ीसा सब इंस्पेक्टर का बच्चे ने भेजा था, तो आप लोग रिजल्ट भेज सकते हो। कम्युनिटी पे आपका नाम डाला जाएगा, दूसरे बच्चे भी मोटिवेटेड होंगे। हाँ, नादान परिंदा है ये, कुछ नादान से भी कुछ ज़्यादा ही नादान है, नादान ज़्यादा है। <laughs> नहीं, बेइज्जती नहीं करवा रहे, ये तो मैं मजाक में उसे बोल रही हूँ। चलो हो गया ना। अब ये सब बोलने से तो समझ में नहीं आएगा कि कोई चीज़ हाइट वाइज <clears throat> ऊपर और कोई चीज़ लेवल वाइज ऊपर, कोई चीज़ हाइट वाइज नीचे और कोई चीज़ लेवल वाइज नीचे। ये तो लिखने के लिए लिख लिया, अल्टीमेटली आपको सेंटेंस से ही समझ में आएगा। चलो बताओ, द एरोप्लेन फ्लू ओवर या above my, above my head? चलो आंसर बताना। हम्म, मोटिवेशन अंदर से आना चाहिए, मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं है। टीचर को देखते साथ मोटिवेशन आ जाना चाहिए कि टीचर इतना रेगुलर है तो हम टीचर के साथ हम भी रेगुलर हो जाएं। एक और ना, नादान परिंदा एक और आया, बोल रहा मैम यूट्यूब पे फ्री बैच करवाओ। अभी वाले बैच करने के लिए आपने मुझे कितना पेमेंट किया है? The aeroplane flew over my head, aeroplane मेरे हेड के ऊपर से निकल गया। जब एरोप्लेन मेरे हेड के ऊपर था तो कितनी ऊंचाई पे था, हम लोग उसका हाइट लेंगे ना, और हाइट के लिए हम ओवर लगाए, over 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 over. ठीक है। द फैन, फैन मेरे हेड से कितना ऊंचा है, फैन फैला हुआ नहीं है, मेरा हेड भी फैला हुआ नहीं, फैन कितना हेड से नीचे है, मैं उसका हाइट लूंगी और हाइट के लिए हम ओवर लगाते हैं, ओवर। और किसी के परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस का हाइट नहीं होता है, परफॉर्मेंस का लेवल होता है। या तो बोलते हैं ना अबव एवरेज या बिलो एवरेज, तो परफॉर्मेंस का लेवल होता है, इसके लिए लेवल के लिए अबव लगा, लेवल लेवल। आज बहुत सारे नादान परिंदा आए हैं एंटरटेनमेंट के लिए। हम्म। जरूर मिलने आएंगे, बिल्कुल आएंगे। क्रिएटिव एग्जाम्स क्लियर हो जाएगा, एकदम मिलने आएंगे। हाँ, अब सत्तू वगैरह की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा सत्तू आ चुका है, आप बस मिलने आ जाना।
ओवर का मतलब होता है ऊपर, हाइट वाइज। फैन मेरे सिर से कितना ऊपर है ना, मैं हाइट लूँगी, हाइट। ओवर ये तो लिखा है ना, ये यहाँ, यहाँ पे क्या लिखा है मैंने, ओवर का मतलब होता है ना ऊपर, हाइट वाइज। अबव का मतलब भी ऊपर, बट लेवल, जैसे पानी फैला हुआ है तो पानी का लेवल लेते हैं, किसी के परफॉर्मेंस का भी लेवल लेते हैं। हाँ तो चलो बताओ, we are flying dash the clouds. अरे थैंक यू भाई dreamer Manish, thank you. He rules over, नहीं बता रही हूँ, बता रही हूँ, वो तो रूल ओवर, वो तो वो तो fixed preposition हो गया ना, वो जगह के सेंस में थोड़ी है रूल ओवर करना। We are flying over the clouds नहीं है, क्लाउड्स, क्लाउड्स आसमान में फैला हुआ है, फैला हुआ, आप उसके ऊपर उड़ रहे हो। We are flying above the clouds, above, above, above the clouds. Poverty line, poverty line is below poverty line, BPL, above poverty line, APL, तो अबव पॉवर्टी। ये जो ब्रिज है ना, there is a bridge over the river होगा, ओवर द रिवर। यहाँ पे uh, ऐसा भी कर सकते हैं, देयर इज अ ब्रिज, हम ओवर भी लगा सकते हैं। ब्रिज जो है वो जस्ट नदी के ऊपर है, जो चीज़ें परपेंडिकुलर है जस्ट ऊपर है उसके लिए हम ओवर लगाते हैं। हम ओवर भी लगा सकते हैं और there is a bridge across भी लगा सकते हैं, बस दोनों का सेंस थोड़ा अलग हो गया। नदी के ऊपर ब्रिज है और नदी के एक छोर से दूसरे छोर ब्रिज है, अक्रॉस द रिवर, दोनों सही है, both of them are correct, ठीक है, दोनों दोनों करेक्ट। ओवर भी सही है बट अबव मत लगाना, ठीक है, ब्रिज अबव द रिवर नहीं होगा, अबव मत लगाना, बट अक्रॉस और ओवर दोनों लगा सकते हैं। मेरे भरोसे है, लग रहा है कि मैं ही सबका एग्जाम क्लियर करवाऊंगी, मैं आपके भरोसे हैं। ऐसे ऐसे बातें नहीं करना, मेरे को टेंशन हो जाता है। मैम आपके भरोसे हैं हम, हम पेड नहीं लिया हूँ, आपके भरोसे हैं। अभी आपके पास एक वीडियो आएगा, हम लोग का एक स्टूडेंट है जो लकीली दिल्ली आए थे, उन्हें मैंने स्टूडियो में बुलाया था, जिन्होंने सिर्फ पेड, बिना पेड बैच यूट्यूब देख के ही सिलेक्शन लिया है। तो देख तो सब रहे हैं बट सिलेक्शन तो आपके ऊपर है।
चलो ये हो गया, अब आगे चलते हैं। हाँ, ओवर का एक और क्या मतलब होता है, देखो एक तो ओवर का मतलब होता है ऊपर, एक ओवर का मतलब ऊपर होता है, ठीक है। अभी मैंने ऊपर वाला सेंस लिया, जैसे एक स्टूडेंट्स ने बोला कि ma'am he rules over a vast empire, वहाँ मैं बता रही हूँ। और एक ओवर का मतलब ना कोई भी चीज स्प्रेड के सेंस में भी है, कोई भी चीज फैला हुआ है, स्प्रेड है, ओके, स्प्रेड के सेंस में भी है। यहाँ पे सेंटेंस देखना, put the blanket over, over या अबव द चाइल्ड, बच्चे के ऊपर कंबल डाल दो। एक तो ओवर का मतलब ऊपर भी होता है, ठीक है, ऊपर कोई भी चीज़ ऊपर है हाइट वाइज, बट यहाँ पे वो सेंस नहीं आ रहा है ना, बच्चे को कंबल उड़ा दो, रजाई उड़ा दो, तो यहाँ ओवर किस सेंस में, यहाँ ओवर किस सेंस में, स्प्रेड के सेंस में। तो ब्लैंकेट को ओवर द चाइल्ड डाल दो, ओवर उड़ा देना है, एक स्प्रेड के सेंस में भी होता है। Spread the cloth, spread, spread, but, uh, जो टेबल क्लॉथ है उसको टेबल पर बिछा दो, बिछा दो मतलब फैला दो, फैलाने के सेंस में भी ओवर होता है, ओवर, ओवर, एक ओवर ऊपर भी होता है और एक फैलाने के सेंस में भी होता है। जैसे he rules over a vast empire, अभी आपने पूछा ना, he rules over, over a vast empire, तो यहाँ ऊपर का सेंस नहीं जा रहा है, मतलब उसका जो साम्राज्य है ना पूरा फैला हुआ है, मतलब फैला हुआ है तो पूरा वो रूल करता है, फैला हुआ स्प्रेड है उसका साम्राज्य। लिख लिया होगा ये स्टूडेंट्स ने। कल हम लोग ना फाइनली प्रेपोजिशंस खत्म करेंगे और ए टू जेड बैच को जल्दी से जल्दी ग्रामर का खत्म हो जाना। मेरे को A to Z gram, A to Z vocab का बहुत अच्छा फीडबैक मिला है। ए टू जेड वोकैब से जो बच्चों का कहना ही होता है कि मैम जो ए टू जेड पढ़ के चला गया ना, चाहे प्री हो या मेंस हो, अच्छा से करके चला गया, उसका सारा वर्ड यहीं से आ जाएगा। Cloth over the table, on the table मत करना। जैसे पुट द ब्लैंकेट, जैसे यहाँ पे मैं ऑन भी रखती ना, ऑन का मतलब होता है ना एक जगह पे ब्लैंकेट को रख देना। जैसे बच्चे के ऊपर ब्लैंकेट रखना नहीं है, बच्चे के ऊपर फैला कर डालना है। टेबल क्लॉथ को टेबल पे फैला कर डालना है, स्प्रेड करके डालना है। सेंटेंस का सेंस देख के समझना है ना। स्प्रेड कर लो, टेबल पे टेबल क्लॉथ को फैला कर डालो। बच्चे के ऊपर ऐसे कंबल फेंक के थोड़ी आ जाओगे, फैला कर डालोगे। <clears throat> द कैट, अब अंडर वाला आ जाओ, the cat is under the table या below the table.
बताओ, कैट जो है वो टेबल से कितना नीचे है? क्या लोगे? हाइट लोगे, ये हाइट है और बिलो लेवल है, तो हाइट के लिए तो हम अंडर लगाएंगे ना, under the table. What is horizon? Horizon is क्षितिज। क्षितिज किसको बोलते हैं? जहाँ धरती और आसमान मिलते हुए प्रतीत होते हैं। धरती भी फैला हुआ है, आसमान भी फैला हुआ है, तो क्षितिज वो लाइन है जहाँ धरती और आसमान मिलते हैं। तो क्षितिज एक लेवल है, क्षितिज is a line, a level. Level, level के लिए तो below the horizon, below, below. जल्दी जल्दी करिए, आज एक बजे से क्लास भी है। जिस, जिस बच्चे का एग्जाम है ना डीआरडीओ का, कुछ नहीं करो। जो बच्चों का एक दो एक आध महीने में एग्जाम है, कुछ नहीं करो। 60 इंपॉर्टेंट रूल्स ऑफ ग्रामर पढ़ो, 60 इंपॉर्टेंट रूल्स ऑफ ग्रामर पढ़िए, फिर टॉपिक वाइज एरर करिए, टॉपिक वाइज एरर करने के बाद मिसलेनियस करिए, ठीक है, और उसके बाद ए टू जेड वोकैब का बैच करिए। Tarun, A to Z vocab batch. आ, ये हो गया। नेक्स्ट आ जाओ। Students dash 25 years of age can not take the exam. जो बच्चे 25 इयर्स से नीचे है वो एग्जाम नहीं ले सकते हैं। एक बजे से भी क्लास है आज, उसका लिंक मैंने टेलीग्राम पे डाल दिया। एक से दो अनअकैडमी के इन, हाँ, टू पी एम है, अनअकैडमी के इंद्रधनुष पे वोकैब का practice batch. Student, students 25 years, 25 years का हाइट थोड़ी होता है। 25 below, 25 years is a level. 25 साल के नीचे वाले बच्चे एग्जाम नहीं दे सकते हैं, तो below. He was sitting just below the tree नहीं है, जस्ट पेड़ के नीचे, under the tree, under the tree, under the tree, yes. Age के लिए ना अबव और बिलो लगाएंगे। <clears throat> लेकिन मुझे एक और चीज़ बताना है। हम्म। अब देखो, अब बोलोगे कि मैम जब हम फॉर्म भरते हैं ना तो वो बोला जाता है कि तुम फॉर्म नहीं भर सकते हो क्योंकि तुम ओवर एज हो, तुम फॉर्म नहीं भर सकते हो क्योंकि तुम्हारा एज अभी कम है, अंडर एज। और आपने तो बोला है कि मैं एज का और ये ओवर तो हाइट बताता है और अंडर भी हाइट ही बताता है, तो अभी आपने बोला कि एज का हाइट नहीं होता है, एज का तो लेवल होता है, तो फिर यहाँ आपने ओवर एज क्यों लगाया, अंडर एज क्यों लगाया? क्योंकि ये एक फ्रेज है, ये ऐसे ही बना हुआ है, ठीक है। ओवर एज मतलब एज से ऊपर, अंडर एज मतलब एज से नीचे, ओवर एज अंडर एज बना है। लेकिन अगर इन्होंने लेवल बता दिया एक लेवल बताया कि एज से कितना ज़्यादा, यहाँ तो बस एज से ज़्यादा, एज से कम, बट एज से कितना ज़्यादा, पंद्रह साल ज़्यादा, एक लेवल बता रहे हैं। तो अब फिफ्टीन ईयर्स, एज से कितना कम, पंद्रह साल, तो एक लेवल बता रहे हैं ना, कुछ सालों का लेवल बता रहे हैं, तो वहाँ पे अबव बिलो लगाना, otherwise over age under age. अरे thank you create villa Riyaz, thank you so much. कितनी बार आप वो स्पैम कर रहे हो? ये डिटर्मिनेशन, ये अनफ्लिंचिंग एफर्ट्स ऑफ स्पैमिंग ना, ये पढ़ाई में दिखाना। मैंने पढ़ लिया आपका कमेंट, एक ही चीज को बार बार बोल रहे हो। एक होता है बीनीथ, अंडर का मतलब भी नीचे और बीनीथ का मतलब भी नीचे। अंडर का मतलब नीचे, जो कैट टेबल के अंदर है, टेबल के नीचे है, बट वो कैट टेबल से दबी हुई नहीं है ना, अंडर है। बट बीनीथ का मतलब होता है ना कोई भी चीज़ बहुत नीचे और ऊपर किसी चीज़ से दबा हुआ। जैसे द ग्राउंड इज स्लिपरी, मेरे पैर के नीचे जो ग्राउंड है उसमें बहुत फिसलन है, तो ये जो ग्राउंड है पैर से दबा हुआ है, बीनीथ। पिलो के बीनीथ, स्वेटर बीनीथ, दबा हुआ है। <clears throat> I I found the purse beneath the pillow. हम बातचीत में अंडर बोल देते हैं, बट दोनों आ गया है तो बीनीथ। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और पी क्यू आर एस नहीं हो पाता है ना, तो सैटरडे संडे बैच में आइए, अभी आपके पास टाइम है। अंडर द पिलो बोल देते हैं बातचीत में, स्पोकन वगैरह में उतना ध्यान नहीं देते, बट बीनीथ, पिलो से दबा हुआ आपका पर्स, आपका स्वेटर आपके कोट के अंदर है। <coughs> अब आ जाओ आपका फेवरेट। <coughs> अरे यहाँ जगह नहीं दिया है, नहीं दिया है मेरे को स्लाइड, चलो यहीं से बताती हूँ। हम्म, ये मैंने आपको पहले भी करवाया। ये जो ऑफ है, ये ऑफ क्या क्या बताता है, डबल ऑफ और सिंगल ऑफ के बीच का डिफरेंस, ठीक है। ये ऑफ एक तो पोजेशन बताता है, का के की, का के की जैसे संबंध, संबंधवाचक होता है ना, संबंध बताता है। राम की किताब काके की के लिए ओनरशिप बताता है, रिलेशनशिप बताता है। एक ऑफ, एक ऑफ पोजेशन बताता है, मालिकाना अधिकार। द बुक ऑफ राम, किसका बुक? राम का, राम की किताब। एक ऑफ तो ये बताता है। और एक ऑफ क्या बताता है? एक ऑफ हम यूज करते हैं जब भी सिलेक्शन करते हैं, सेलेक्ट करते हैं या चूज करते हैं, उसके लिए भी यूज करते हैं। और एक ऑफ हम और किसके लिए करते हैं? कोई भी चीज क्या से बना है, बता रही हूँ, व्हाट समथिंग is made of, ठीक है, ये बताते हैं ना। और एक ऑफ और भी होगा, एक मिनट देख लेती हूँ, एक और छूट रहा होगा कोई शायद, इसने ना मेरे को, हाँ कॉज बताता है, कॉज सबसे इम्पोर्टेंट वाला ही छोड़ रही थी, इसने मेरे को स्लाइड ही नहीं दिया है। और एक बताता है कॉज, कॉज का मतलब है कारण, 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 ठीक है। हाँ अभी मैं सबका एग्जाम्पल दे रही हूँ, सबका एग्जाम्पल दे रही हूँ, लिखो जब तक मैं लिख रही हूँ आप भी लिखो। द ड्रामाज, मेरे को बेसिकली ना पहले तो ये जानना है, ये ऑफ और ये ऑफ के बीच का डिफरेंस बताना है, दोनों ऑफ के बीच का डिफरेंस बताना है। लेकिन पहले मुझे बता देना है ना कि ये वाला ऑफ बहुत सारा चीज़ बताता है, हो सकता है ये सब लिखने से क्लियर ना हो, एग्जाम, एग्जाम्पल दूंगी तो क्लियर हो जाएगा। The dramas of Shakespeare are very interesting. दूसरा, he died of cancer. The table is made of wood. और क्या है, हाँ, और one of the students, one of the students was absent. पहले आप इसको लिखो, फिर ये ऑफ क्या क्या बता रहा है ना, मैं डील कर। कैंसर से वज-, के वजह से मरा, गुजर गया। आप मुझे फीडबैक देना, पुतिन ने मुझे फीडबैक दिया था, आ, किसका, जो ई बुक है ना, ईडीएम्स का ई बुक है, उसका फीडबैक देना, उसमें और क्या-क्या सुधार किया जा सकता है। मैंने आपको साढ़े सात सौ ईडीएम्स का एक ई बुक बना के, अ, अपने वेबसाइट पे डाल दिया है, ठीक है, english with rani ma'am dot com पे। हम्म। ये मेरा वेबसाइट है रानी मैम डॉट कॉम, इस पे मैंने ई बुक का ईडीएम्स वाला डाला है, तो उसका फीडबैक ज़रूर देना।
मैं सब बताऊंगी, सब बताऊंगी, अभी आप पहले लिख तो लो, पहले तो लिख लो। सर हाँ, साढ़े सत्रह सौ ईडियम्स है और सारे एग्जाम ओरिएंटेड ईडियम्स है। इस साल तक जितना आया है वो मैंने डाल दिया है, उसको और भी कैसे सुधारा जा सकता है सब आप बताऊंगी, पहले वो लिखो तो लिखो। नॉडी बोल रहे हैं एक बार फिर से ऑफ वाला बता दीजिए। एक बार फिर से क्यों, अभी तो मैंने एक बार भी नहीं बताया, ठीक है, एक बार भी आपको नहीं बताया है ना, फिर से कहाँ से हो गया। आ, तो ये ऑफ क्या क्या बताता, देखो the dramas of Shakespeare are very interesting. जो शेक्सपियर के ड्रामाज है ना बहुत इंटरेस्टिंग है। किसके ड्रामाज, का के की का सेंस आ रहा है ना, किसके ड्रामाज, शेक्सपियर के। Who is the owner of the drama, Shakespeare is the owner, owner of the drama. Who does this drama belong to, who is the possessor, Shakespeare. तो यहाँ पे ओनरशिप बता रहा है, का के की का सेंस आ रहा है, ओनरशिप, तो यहाँ का ऑफ ओनरशिप बता रहा है। ही डाइड ऑफ कैंसर, उसकी डेथ कैंसर से हुई, तो यहाँ पे ऑफ क्या बता रहा है, यहाँ पे कॉज बता रहा है, कारण बता रहा है। The table is made of wood, ये जो टेबल है वुड से बना हुआ है। Okay, the, uh, the cup is made of glass, made from glass, made of glass. तो यहाँ पे कोई भी चीज़ किसी चीज़ से बना हुआ है ये बता रहा है। और वन ऑफ द स्टूडेंट्स, यहाँ पे ऑफ सिलेक्शन के लिए बहुतों में से एक, हम सेलेक्ट कर रहे हैं, तो ये ऑफ ये सब चीज़ बताता है, ठीक है। तो ऑफ ये सारी चीज़ें बताता है। एक तो selection, one of the students, इधर of the students, neither of the students. Table wood से बना है, okay, this table is made of wood, this ring is made of gold, he died of malaria, dengue, cancer, cancer cause बता रहा है। द बुक्स ऑफ राम, राम की किताबें, तो ये ऑफ तो ये बता रहा है। ओके, यस, सॉरी, ये ना मेरे को आज वो वाला स्लाइड नहीं दिया, इसीलिए मेरे को थोड़ा, तो यही वाला सब बताया है मैंने। देखो यहाँ पे जो लिखा है, फिर से लिखने मत लग जाना, फिर से लिखने मत लग जाना। ड्रामाज ऑफ शेक्सपियर, तो यहाँ का क्या बता रहा है, ओनरशिप। कैंसर वाला में कॉज बता रहा है। वाटर ऑफ गंगा, किसके ग्राम पानी, किसका पानी, गंगा का पानी, रिलेशनशिप बता रहा है। नेकलेस जो गोल्ड से बना है, कोई भी चीज़ किसी चीज़ से बना हुआ है। भाई ये कौन है भाई, एंटी सोशल एलिमेंट जो आ गया, विकास, विकास, एक एंटी सोशल एलिमेंट की एंट्री हुई है जिसका नाम है रोशन कुमार, रोशन पांडे। हाँ, पर वो उसको पता नहीं क्या हो गया है। आप मेरी टीम को कॉल करो, मैं आपसे बात करूंगी, आपका कुछ इलाज होगा, आपका इलाज होगा भाई, टेंशन नहीं लेने का है। इतनी ठंड में भी दिमाग खराब हो जा रहा है लोगों का।
अम, चलो नेक्स्ट वाला। हाँ, अब ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। वुंड इंजरी, यहाँ पे लिखते जाना। अब क्या है ना, पॉइंट टू बी नोटेड। अभी तो मैंने बोला कि ऑफ क्या बता रहा है, ऑफ कॉज बताता है, कॉज बताता है, ऑफ कारण बताता है। और हम लोग क्या करते हैं ना कि डायरेक्ट hindi से इंग्लिश करते हैं, ठीक है, डायरेक्ट hindi से इंग्लिश करते हैं ना, तो उसी वजह से, um, he died of hunger and starvation ना भूल जाते हैं, मतलब डायरेक्ट hindi से इंग्लिश में गड़बड़ हो जाता है। रुको यहाँ पे लिख के बता रही हूँ, लिखूंगी ना तब आपको क्लियर होगा, क्योंकि आप लोग का डिमांड रहता है ना मैम आप लिख लिख के पढ़ाते हो ना, तो लगता है कि ऑफलाइन बैच कर रहे हैं। लिखो यहाँ पर पॉइंट टू बी नोटेड। आ, hindi हम लोग, हम लोग की हैबिट क्या होती है, हम डायरेक्ट hindi से इंग्लिश और इंग्लिश से hindi करने लगते हैं, उसी वजह से ना सब गड़बड़ हो जाता है। He died लगा देंगे, ही डाइड फ्रॉम कैंसर, इसकी hindi करेंगे वो कैंसर से मरा, और से का मतलब तो फ्रॉम होता है, गलत है। ही डाइड ऑफ कैंसर, और सिंगल वाला ऑफ लगाना, ये जो डबल वाला ऑफ है ना ये अलगाव के लिए यूज करते हैं, सेपरेशन के लिए, तो ये मत लगाना। ये सिंगल वाला ऑफ कॉज बताता है, तो हम यहाँ पे कॉज बता रहे हैं तो हम सिंगल एफ डालेंगे, single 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 single, ठीक है। डबल वाला आप मत डालना, सिंगल वाला डाल। He he died of cancer, ठीक है, सिंगल डालना, क्योंकि सिंगल ऑफ कारण बताता है, डबल एफ तो अलग होने के लिए बताता है, ठीक है। तो हम ऑफ लगाते हैं, लेकिन यहाँ नोट करने वाली बात क्या है कि अगर कोई व्यक्ति बीमारी से मर रहा है, डेथ ड्यू टू डिजीज, कोई भी व्यक्ति का डेथ ना किसी डिजीज से हो रहा है, जैसे कैंसर, डेंगी, डेंगू, मलेरिया, ये सब से हो रहा है, तब क्या लगाओगे? रुको, तब ऑफ लगाओगे। अब मैं लगाऊं डेथ, डेथ ड्यू टू, लिखते जाओ, एक्सीडेंट, सब में अलग अलग preposition, death due to wound, ठीक है, ओवर ईटिंग, ज्यादा खा के भी मर जाते हैं लोग, डेथ, तरह तरह के मरने का स्टाइल है भाई, डेथ ड्यू टू हंगर, इसमें ज़्यादा ना एक्सीडेंट और बीमारी वाला आता है, ये दोनों ज़्यादा आता है, बट हम सब पढ़ेंगे। डेथ ड्यू टू हंगर, भूखमरी से मर रहा है, स्टारवेशन, ये सबसे मर रहा है, तो क्या क्या लगाएंगे।
आज मैंने समुद्र मंथन बैच में टेस्ट लिया था, बच्चे बोल रहे थे कि मैम आपने तो हमें छोटा छोटा, मतलब अभी समुद्र मंथन वर्ड, वर्ड को स्टार्ट हुए पंद्रह दिन हुआ है और आपने हमें मिनी डिक्शनरी बना दिया है। आप लोगों का दुख दर्द ना मैं अच्छे से समझती हूँ, आपने हमें एक छोटा सा डिक्शनरी के रूप में तैयार कर दिया। मार्केट में ना बहुत सारे बुक्स अवेलेबल है, बहुत सारे इतने अच्छे अच्छे बुक्स अवेलेबल है ना, जिससे आप वोकैब को याद कर सकते हो, आप आराम से याद कर सकते हो वोकैब को याद, लेकिन आप लोग करते नहीं हो ना। आप लोग को लगता है काश कोई ऐसा होता जो हमारी हेल्प कर देता है, तो वही काम मैं समुद्र मंथन बैच में करती हूँ। आपको थर्टी फोर्टी परसेंट क्लास में रटवाती हूँ। फिर आज मैंने फिफ्टी एट वर्ड्स का टेस्ट लिया था, जो जो पढ़ाते जा रही हूँ टेस्ट लेती हूँ, क्योंकि आपकी साइकोलॉजी मुझे पता है कि टेस्ट के नाम पे ना आप लोग रिवीजन करके आओगे, और टेस्ट लेने के बाद मैं फिर से वो वर्ड रिवाइज करवाऊंगी ना, तो आपका तीसरा चौथा बार हो जाएगा और आपको याद हो जाएगा, जो कि आप खुद भी कर सकते हो, मेरे बिना भी कर सकते हो, बट आप करते नहीं हो। आपको चाहिए ना कि कोई आ जाए हमें याद करवा दे। <laughs> मैं आपको अनअकैडमी पे फॉलो नहीं कर पा रहा हूँ। हर फिफ्टी धनंजय, हर फिफ्टी क्वेश्चन के बाद ना एक लिंक दिया है, उस पर आंसर करना। इसी चीज़ का धनंजय मैंने याद रखा है ना कि सारा आंसर लास्ट में तो रखा ही है, लेकिन हर फिफ्टी क्वेश्चन के बाद ना एक लिंक है, तो आ-, वहाँ पे आपको आंसर मिल जाएगा, आंसर मिल जाएगा। हम्म, यस, आओ जाओ। अगर कोई व्यक्ति, थोड़ा सा इसको ध्यान रखना, अगर कोई व्यक्ति बीमारी से मर रहा है ना, कोई व्यक्ति किसी बीमारी से मर रहा है तो ऑफ लगाना, अगर किसी एक्सीडेंट में मर रहा है तो इन लगाना। He died of an accident, he died from an accident नहीं हुआ, he died in an accident, in an accident. और बीमारी में डबल एफ नहीं, सिंगल वाला। और ज़्यादा खा के भी मर जाते हैं, कोई एक्सटर्नल चीज़ से मर रहा है, बाहरी चीज़ से, घाव से, ओवर ईटिंग से, फ्रॉम लगाना। हंगर और स्टारवेशन, हंगर और स्टारवेशन भी तो भूख और भूखमरी भी अंदर ही की चीज़ है, तो यहाँ भी ऑफ लगा। अभी और भी है, और भी है। मेंस के लिए एडमिशन लेना है तो अनअकैडमी पे एडमिशन ले लीजिए, नहीं लेने का मन है तो सैटरडे संडे अनअकैडमी पे फ्री क्लास चलता है मेंस का, वहाँ पे कर लीजिए, आपके ऊपर है। ई बुक घर पे ऐसा नहीं है कि कोई पोस्टमैन आएगा और घर पे घंटी बजने वाला, ई बुक परचेज करना होगा ऑनलाइन। थर्टी वन रुपीज़ है, thirty one rupees, one, one one rupees भी म-, बचाओगे पूरे मंथ तो आ जाएगा ई बुक।
ओके, लिख लिया है, भूखमरी से ये सब है। अब कुछ यहाँ पे और भी होगा, इतना ही नहीं है, डेथ बहुत तरह तरह की डेथ। और भी लिख लो, और भी लिख लो। हम्म, यहाँ तक तो मैंने लिखवा दिया है डेथ, और भी लिख लो। अब, अब यहाँ पे लिखो, जो आपने चार पांच लिखा है ना उसमें लिखो वहाँ पे डेथ ड्यू टू शर्मिंदगी, शेम से, दुख से कोई मर रहा है। लिखते जाइए वहाँ पे, फिर हम एग्जाम्पल्स करेंगे, फिर एंड करेंगे। शेम, सॉरो, किसी व्यक्ति का डेथ ना दुख से हो रहा है, शर्मिंदगी से हो रहा है, तो वहाँ पे विथ लगाना, विथ, विथ लिखते जाइए, लिखते जाइए, फोर फाइव जो भी लिखा है। ओके, फिर यहाँ पे लिखो death, death due to violence, violence में हो रहा है तो बाय लगाना, पहले इतना दूर लिखिए, बाय लगाना, वॉयलेंस के साथ बाय लिख के एक बार डन बोलिए, उसके बाद मैं पिछला वाला एग्जाम्पल भी लाती हूँ। मेरे वेबसाइट पे चले जाइए, इस नंबर पे कॉल करिए ना, आपको हेल्प कर देंगे वो। ई बुक कहाँ से खरीदना है, थर्टी वन रुपीज़ का है, थर्टी वन रुपीज़ का ई बुक है, बहुत फ्रूटफुल है, बहुत नॉमिनल चार्जेस में है। Double nine, double nine five eight three five eight three two four, ये आपको हेल्प कर देंगे, गाइड कर देंगे कैसे खरीदना है। कोरोना भी तो बीमारी है ना, ऑफ लगाना। <laughs> कोरोना भी बीमारी है। खुश रहिए अमर, खुश रहिए। चलो लिख लिया सबने, बहुत अच्छा है। थर्टी वन रुपीज़ के हिसाब से ना बहुत ज़्यादा ही अच्छा है। इस नंबर पे कॉल कर लेना, सौरभ का नंबर है double nine five eight three five eight three two four, वो हेल्प करेगा। चलो ये हमारा हो गया। अम, हम्म, मलेरिया क्या है? मलेरिया इज अ बीमारी, तो उसके साथ ऑफ लगाना, एक्सीडेंट के साथ इन लगाना, वुंड के साथ फ्रॉम लगाना, हंगर एंड ये सब के साथ, स्टारवेशन के साथ ऑफ लगाना। लिख लिया है। नेक्स्ट देखो, ग्रीफ, दुख से मर रहा है, शर्मिंदगी से मर रहा है, विथ। अगर कोई व्यक्ति हिंसा में मर रहा है ना तो ही डाइड बाय वॉयलेंस। लेकिन अगर मैं हिंसा का कोई पर्टिकुलर एग्जाम्पल दे रही हूँ, कोई खास हिंसा का उदाहरण दे रही हूँ ना, हिंसा की उदाहरण, तो इन लगाना। He died in the Gujarat riots. Violence में तो कोई भी हिंसा की घटना हो सकती है। और कभी-कभी आप अपनी कंट्री के लिए भी मरते हैं, he died for his country.
जो जो सी जी एल मेंस का है वही सी पी ओ मेंस का भी है, भाई भाई है दोनों। देखो हाँ, मेड ऑफ और मेड फ्रॉम वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम के पर्पज से this is very very important point to be noted. Made of का मतलब भी है कोई भी चीज़ किसी से बना हुआ है, और मेड फ्रॉम का मतलब भी है कोई भी चीज़ किसी से बना हुआ। अगर मैं इजी लैंग्वेज से बोलूँ ना, आपने केमिस्ट्री पढ़ा होगा, केमिस्ट्री में आपने फिजिकल चेंज पढ़ा होगा, फिजिकल चेंज जैसे <laughs> जैसे जब बर्फ, बर्फ प-, पिघल कर पानी बन जाता है, फिर हम पानी से बर्फ बना सकते हैं, बर्फ से पानी, पानी से बर्फ, तो ये सब फिजिकल चेंज है। फिजिकल चेंज का मतलब है रिवर्सिबल, मतलब हम, हमें दोबारा वो प्रोडक्ट मिल जाता है। बट, बट मेड फ्रॉम, अ, क्या कर दिया, हाँ सही तो कर रही है, made from, made from is chemical change. इसमें ना, अ, फिर से वो मटेरियल मिलता नहीं है। ओके, दूध से दही बना दिया तो ऐसा नहीं है कि फिर दही से आपको दूध मिल जाएगा, तो दिस इज केमिकल चेंज। और केमिकल चेंज में आपको वो पदार्थ फिर से मिलता नहीं है, इरिवर्सिबल है, ठीक है, इरिवर्सिबल। तो ये basic material, yes, made of जब हम तब लगाते हैं ना when the basic material doesn't change, वही रह जाता है। जैसे यहाँ पे एक टेबल रखा है और ये टेबल क्या से बना है, वुड से, और मैं टेबल को डिसमेंटल तोड़ूँगी भी तो मुझे वुड मिल जाएगा ना, वुड मिल जाएगा। सिंपली क्या है, तोड़ने पे भी तो वो वुड ही है, उस वुड को हमने शेप दे के टेबल बनाया था। ये अलमीरा आयरन से बना हुआ है, तोड़ूँगी भी तो आयरन मिल जाएगा फिर से, मटेरियल चेंज नहीं हो रहा, मेड ऑफ लगाना। बट मेड फ्रॉम में तो चेंज हो जाता है, दूध से दही बन जाना, पेप-, वुड से पेपर बनना। केमिकल चेंज में मेड फ्रॉम और फिजिकल चेंज में मेड ऑफ। चलो इसको करके ख़त्म करते हैं। preposition टाइम ले रहा है कुछ कुछ, मैं सोच रही हूँ ना कि रिकॉर्डेड वीडियोस भी डाल दूँ। देखो पेपर इज मेड, वुड से पेपर बना, ऐसा नहीं है कि फिर से पेपर तोड़ोगे तो वुड मिल ही जाएगा। फ्रॉम अलमीरा आयरन से बना है, तोड़ोगे भी तो आयरन मिल जाएगा। दही से, दूध से दही बना है, ऐसा नहीं है कि फिर वापस मिल जाएगा। फ्रॉम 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 आटा से गेहूँ बना है, आटा से गेहूँ बना है तो ऐसा नहीं है कि फिर आपको गेहूँ से आटा, मतलब flour is made of wheat, okay, फिर ऐसा नहीं है कि आपको आटा से फिर गेहूँ मिल जाएगा। पूरी तरह से वो चीज़ चेंज हो गया, पूरी तरह से चेंज हो गया तो फ्रॉम लगाना। Glass is made from melted sand, sand को मेल्ट करके ग्लास बना।
भाई हाँ, एक चीज़ मुझे क्लियर कर देना था कि मुझे अपने एक बिहार के स्टूडेंट सत्तू लेकर आए थे, तो मैं कमेंट्स देख रही थी और मुझे कमेंट्स में हंसी भी आ रही थी। कमेंट्स में yes yes I know what exactly sattu is, मुझे पता है कि सत्तू क्या होता है, ये गेहूं से बनता है। इतना गलत नॉलेज नहीं रखना है, ओके, इतना गलत नॉलेज नहीं रखना है। सत्तू गेहूं से नहीं बनता है, सत्तू चना से बनता है, ठीक है, सत्तू चना से बनता है, गेहूं से नहीं बनता। और दूसरे का कमेंट आया कि मैम इतनी ठंड में कोई सत्तू खाता है? हम सत्तू गर्मी में भी खा सकते हैं, हम ठंड में भी खा सकते हैं। लिट्टी चोखा पराठे में हम ठंड में खा सकते हैं, मतलब ऐसा नहीं हम कभी भी कुछ भी खा सकते हैं। सत्तू को नो डाउट हम पीते हैं गर्मी में, तो इतना ज़्यादा सत्तू को लेके मिसकंसेप्शन और गलत नॉलेज नहीं रखना है, ठीक है। हाँ, गलत गलत नॉलेज नहीं रखना है। और कुछ तो पूछते हैं सत्तू होता क्या, गूगल करो। First you have to take this chana, you have to roast it, उसके बाद ग्राइंड करके वो सब करते हैं, देख लेना। मैम कोई ठंडा में सत्तू खाता है? अरे मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट पे चलते हैं, मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट पे चलते हैं, लिखना शुरू कर दो। जनरली ये फुट वाला आता है, जैसे आप कहीं पे पैदल जा रहे हो ना, तो वहाँ पे एग्जाम में लगा के दे देते हैं बाय फुट। बाय फुट का मतलब पैदल लगा, मतलब पैदल के सेंस में, बट ये गलत है, कभी भी बाय फुट नहीं होता है, it's on foot, on foot, on foot, on foot. बाद में भी ये क्लास देख सकते हैं, हाँ हाँ <laughs> यूट्यूब पे तो बाद में भी देख सकते हो। इतना इनोसेंट क्वेश्चन है आपके। हाँ, तो मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट के लिए है ना, वो ऑफिस जाता है पैदल जाता है, तो एग्जाम में बाय फुट लगा के दे देंगे, आप ऑन लगाओ। और कभी-कभी ऐसा भी लगा के दे देंगे he goes to office walking on foot. Walking लगाने की जरूरत नहीं है, ऑन फुट का मतलब ही होता है पैदल, तो इसमें वॉकिंग मत लगाना, सिंपली ऑन फुट। अगर आप ट्रेन से जा रहे हो, कहीं आने जाने का आपका मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट, यातायात का साधन आपके आने जाने का बाय ट्रेन है, तो आप बाय ट्रेन बाय बस लगाते हो, by bus, by train, by car, ठीक है। आपके आने जाने का साधन ट्रेन से है, बस से है, तो by bus, by car, by train लगाते हो। बट अगर, अगर किसी स्पेसिफिक ट्रेन की बात कर रहे हो, किसी खास ट्रेन की, किसी खास, जैसे देखो वो दिल्ली जाता है बाय कार, बाय कार जाता है, बाय बस जाता है, ठीक है। लेकिन अगर किसी खास कार की बात हो रही है ना, मिस्टर शर्मा की कार, तो बाय मिस्टर शर्मा कार नहीं होगा, शर्मा इन इन। उसी तरह बाय ट्रेन होता है, किसी खास ट्रेन की बात हो रही है, राजधानी वगैरह की, तो इन लगा, ठीक है। लिख लीजिए फटाफट लिख लीजिए, आज हम लोग मूड में हैं कि इसको फटाफट खत्म कर लिया जाए, ठीक है, इसको आज फाइनली खत्म किया जाए प्रेपोजिशंस। कल से वॉइस शुरू करूंगी। खास का, खास कार बस की बात हो रही है, इन लगाना, नहीं तो बाय लगाना। नेक्स्ट आ जाओ बिटवीन और अमंग, ये तो आपको पता ही है, लिख लो बिटवीन और अमंग के बीच का डिफरेंस, बिटवीन और अमंग, ठीक है। Between is for two persons, between two persons या थिंग्स के लिए, थिंग, थिंग्स के लिए, but among is more than two, more than two.
दो से ज़्यादा के लिए, यही लिख के बता दे रही हूँ। यस, एग्जाम्पल दे रही हूँ। The two cats divided the bread between या among themselves. The two cats divided the bread between or among themselves. There was a confusion among या between the students of the class. अब ऐसा नहीं है ना क्लास में दो ही बच्चे हैं, लिखते जाइए, स्लाइड से बेटर है यहीं पे लिखते जाइए। बिटवीन दो के लिए और अमंग दो से ज़्यादा के लिए, बिटवीन दो के लिए और अमंग दो से ज़्यादा के लिए, ठीक है। तो दो कैट की बात हो रही है ना, दो कैट की बात हो रही है, दो कैट की बात हो रही है। यहाँ पे तो इन्होंने बहुत अच्छे से मेंशन कर दिया, दो कैट की बात हो रही है तो आप अमंग तो लगा नहीं सकते, क्या लगाओगे, बिटवीन लगाओ। बट अंडरस्टूड है, there was a confusion between the students नहीं है, अमंग अंडरस्टूड है कि क्लास में दो से ज़्यादा ही स्टूडेंट होंगे, दो तो होंगे नहीं, अमंग तो बिटवीन दो के लिए, अमंग दो से ज़्यादा के लिए। अब यहीं पे मैं एक और चीज़ आपको समझाती हूँ, अब कुछ के दिमाग में आएगा ना, कुछ ने ये भी पढ़ा होगा, यही बोला है अमंग, कुछ ने ये भी पढ़ा होगा कि मैम तो ये अमंगस्ट क्या होता है। आपने एक वर्ड अमंग पढ़ा होगा और अमंगस्ट पढ़ा होगा, ध्यान से मेरी बातों को सुनना, ठीक है, पॉइंट टू बी नोटेड, उसको नोट करना है, ठीक है। अमंग भी मोर देन टू और अमंगस्ट भी मोर देन टू, ये भी दो से ज़्यादा के लिए और अमंगस्ट भी दो से ज़्यादा के लिए। But amongst before a vowel sound, but इसमें भी कंडीशन है, बिफोर अ वॉवल साउंड, ठीक है। वॉवल साउंड का मतलब क्या है, जो अ आ ई ई ए ई आई ओ यू वाला साउंड है ना, उसके साथ लगता है। ऐसे है तो दोनों, ऐसे है तो दोनों दो से ज़्यादा के लिए, ठीक है, लेकिन अमंग कॉन्सोनेंट के साथ और अमंगस्ट वॉवल साउंड के साथ। बट मॉडर्न इंग्लिश इसको भी नहीं मानता है, ठीक है, मॉडर्न इंग्लिश नहीं मानता। पहले अब मेरी बात को ध्यान से सुनना। आ, ये वाला जो रूल है ना, ये वाला रूल को स्टार करके रखो। मॉडर्न इंग्लिश कहता है ना कि ज़रूरी नहीं है कि अमंगस्ट हमेशा वॉवल के साथ लगता है, अमंगस्ट को हम वॉवल कॉन्सोनेंट के साथ भी लगा सकते हैं। अभी मैं बताती हूँ, पहले ये देख लो। ओल्ड इंग्लिश के अनुसार अमंगस्ट हमेशा वॉवल के साथ लगता है, बट मॉडर्न इंग्लिश कहता है कि ज़रूरी नहीं है कि अमंगस्ट हमेशा वॉवल के साथ ही होगा, हम कॉन्सोनेंट के साथ भी लगा सकते हैं। लेकिन अगर ऐसा ऑप्शन आ गया जहाँ पे दोनों में आप फंस गए हो, सेंटेंस देखना, मैंने लिखा share the sweets, share the sweets among या अमंगस्ट, अमंगस्ट द स्टूडेंट्स, ठीक है, शेयर द स्वीट्स अमंगस्ट या अमंग द स्टूडेंट्स। और दूसरा लिखा मैंने शेयर द स्वीट्स अमंग या अमंगस्ट अस। अब इसको ना ऐसा वाला, ऐसा वाला आपका या तो क्लोज टेस्ट में आएगा या तो फिलअप्स में आएगा, जहाँ पे आपको चार ऑप्शन में से कोई एक ना एक चुनना है, वहाँ तो नो एरर होता नहीं है। तो यहाँ पे आपको दोनों में से एक चुनना है, ओके, दोनों में से कोई एक ही आपको यू हैव टू सेलेक्ट ना। तो उस केस में आप क्या करो, ये जो द है, ये द वोवल कॉन्सोनेंट साउंड है, द कॉन्सोनेंट साउंड है, तो कॉन्सोनेंट साउंड के साथ अमंग लगा दो, अमंग। बट अस, अस अ वाला साउंड है, वोवल साउंड है, तो इसके लिए अच्छा इसके साथ अमंगस्ट लगा देना, ठीक है, अमंगस्ट वाला लगा देना। लेकिन अभी हाँ, अभी अभी इसके अगर, अगर ऐसा सिचुएशन आ गया ना, ऐसा सिचुएशन फिलअप्स में आता है या क्लोज टेस्ट में आता है कि आपको दो में से चुनना है, तो देख लेना कि ये द कॉन्सोनेंट साउंड है, कॉन्सोनेंट साउंड के साथ अमंग लगाना, बट ये जो वोवल साउंड के साथ हम अमंगस्ट लगाते हैं, अमंगस्ट। तो ये तो ऐसा सिचुएशन है जहाँ दो में से कोई एक चुनना हो, लेकिन, लेकिन मॉडर्न इंग्लिश कहता है ना, मॉडर्न इंग्लिश कहता है कि ज़रूरी नहीं है कि हम अमंग को, अगर एरर में आए ना तो इसको एरर नहीं मानना, ज़रूरी नहीं है कि हम अमंग को कॉन्सोनेंट के साथ और अमंगस्ट को वोवल के साथ। अब मॉडर्न इंग्लिश के अनुसार दोनों किसी के साथ भी लगा सकते हैं, ठीक है, अमंग भी वोवल के साथ, अमंगस्ट भी वोवल के साथ, मतलब कॉन्सोनेंट और वोवल के साथ दोनों का यूज हो जाए। अगर ये एरर में आए तो इसको एरर नहीं मानना। अगर सेंटेंस एरर में ऐसा आ गया, शेयर द स्वीट्स ऐसा आ गया, शेयर द स्वीट्स, और ऐसा आ गया amongst, amongst the students of the class, ऐसा आ गया, तो आप तो ये पढ़ के जाओगे ना कि हमने तो क्लास में पढ़ा है कि अरे अमंगस्ट तो वोवल के साथ यूज होता है, ठीक है, अमंगस्ट तो वोवल के साथ यूज होता है, बट ये तो कॉन्सोनेंट है, तो आप क्या करोगे ना, ये कॉन्सोनेंट साउंड देख के यहीं पे एरर मान लोगे और इसको अमंग में बदलोगे, बट ये भी सही, ये भी सही है, both of them are correct, ये both of them are correct. हम अमंग को ना मॉडर्न इंग्लिश में अमंग को वोवल कॉन्सोनेंट दोनों के साथ यूज कर सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अमंगस्ट हमेशा वोवल के साथ ही होगा, अमंगस्ट कॉन्सोनेंट के साथ भी हो सकता है, वोवल के साथ भी, उसी तरह ये भी हो सकता है। इसको, इसको वोवल और कॉन्सोनेंट वाला डेफिनेशन हम तब लगाएंगे ना जब दोनों आ गया और दोनों में से एक चुनना है, तो वहाँ वोवल कॉन्सोनेंट वाला देख लेना, अदरवाइज इट्स करेक्ट, ठीक है, both of them are correct. But अभी है, अभी और भी एक चीज़ बताना है, अभी तो ये हमने बहुत बेसिक बेसिक किया, नो एरर है, नो एरर। अभी तो हमने पढ़ा ना कि बिटवीन दो के लिए, ठीक है, बिटवीन दो के लिए और अमंग दो से ज़्यादा के लिए। बट कभी कभी ना दो से ज़्यादा होता है, बट फिर भी हमें वहाँ पे अमंग ना लगा के बिटवीन लगाना होता है। दीपक, आपकी इंग्लिश एंड वोकैब से मेरा सीजीएल प्री क्वालिफाई हुआ है, बहुत अच्छी बात है। अब मेंस का या तो पेड बैच लीजिए दीपक, अगर मेंस का पेड बैच लेने में कोई दिक्कत है तो आप सैटरडे संडे को फ्री बैच मेंस का चल रहा है अनअकैडमी प्लस। कितना खुश होंगे आप मुझे बताओ कि आपने मेरे यूट्यूब से पढ़ के प्री निकाल लिया। फिर मैं एक दिन ये भी बोलूँगी ना, बच्चे ने मेरा सैटरडे संडे को मेंस का फ्री क्लास करके मेंस निकाल लिया, तो मैं भी तो बहुत प्राउडली बोलूँगी ना। तो यहाँ पे आ जाना, यहाँ पे आ जाना, अगर आपको लेने में दिक्कत हो, कोर्स लेने में दिक्कत हो तो यहाँ भी कर लो, यहाँ से भी आप निकाल सकते हो, क्योंकि पढ़ाते वक्त तो पेड वाले बच्चे भी जानते हैं कि कोई भेदभाव नहीं होता है। ये हो गया। चलो, ये जो मैं लिख रही थी ना वही है। हाँ, the negotiations among the countries, ये वाला छोड़ो अब। हाँ, और एक चीज़, और एक चीज़ याद रखना कि ये जो बिटवीन है ना, और एक चीज़ और याद रखना बिटवीन और अमंग में कि बिटवीन के साथ एंड का यूज़ होता है, बिटवीन दो चीज़ों को जोड़ता है ना तो एंड का यूज़ होगा, बट अमंग के साथ, अमंग के साथ एंड का यूज़ नहीं होता है। पहला डिफरेंस तो मैंने बता दिया बिटवीन दो के लिए, अमंग दो से ज़्यादा के लिए, और अमंग और अमंग्स में भी डिफरेंस बता दिया, वॉवल और कॉन्सोनेंट वाला, बट मॉडर्न इंग्लिश उसको नहीं मानता है। अब ये लिखो, फिर एग्जाम्पल दे रही, लिख लिया ये। हाँ, अब ये वाला, ये वाला ऑप्शन देख लो, इनोवेशन। इनोवेशन मतलब कुछ नया, कुछ नया करने के का जो आपके अंदर लगन है ना, वही तो लीडर और फॉलोअर के बीच का अंतर बताता है। लीडर लोग कुछ नया नया करते हैं और फॉलोअर उसको फॉलो करते हैं। तो यहाँ पे देखो एंड लगा है ना, और अमंग तो होगा नहीं एंड के साथ, बिटवीन <clears throat> बिटवीन बिटवीन। जब मैं अनअकैडमी छोड़ूंगी ना तब यूसी लाइव एक्टिव हो जाएगा। अभी मैं अनअकैडमी पे हूँ ना, इसलिए ना मेरे से बार बार नहीं पूछना है कि आप अपने ऐप पे बैच कब स्टार्ट करोगे, ठीक है। अभी मैं अनअकैडमी पे पढ़ा रही हूँ, जितना दिन जिसके साथ जुड़े हुए हो तो उसके प्रति आपको ऑनेस्ट रहना है ना। आप भी जब जॉब करने जाओगे तो अपने डिपार्टमेंट, अपने ऑफिस के लिए ऑनेस्ट रहोगे। जब छोड़ूंगी तो फिर स्टार्ट होगा, बट अभी मैं अनअकैडमी पे, अनअकैडमी को मेरे मेरे को अनअकैडमी से एट प्रेजेंट कोई दिक्कत नहीं है, अनअकैडमी को मेरे से कोई दिक्कत नहीं है, तो अभी मैं अनअकैडमी पे ही हूँ, ठीक है। नहीं पूछना है, नहीं पूछना है सब, ये सब बातें पढ़ते वक्त का मतलब है कि आपका ध्यान ना इधर उधर है। हाँ, आ, आम, ये देखो, अब ये सेंटेंस देखो, the negotiations dash the countries of South Africa are going. पहला और दूसरा का आंसर बताओ। फ्री लिंक टेलीग्राम पे मिलेगा। अभी मैं एक मेंस का क्लास ना थर्सडे को लूँगी, वैसे तो मैं वैसे तो मेंस का क्लास सैटरडे संडे को लेती हूँ ना, लेकिन इस संडे को ना न्यू ईयर है तो बच्चे हमारे बिजी रहेंगे, तो संडे को क्लास नहीं ले पाऊंगी मैं, तो सैटरडे तो बिल्कुल लूँगी, और एक मेंस का क्लास मैं थर्सडे को लूँगी। जो संडे को नहीं ले पाऊंगी ना उसकी जगह थर्सडे, तो याद रखना थर्सडे को शाम में ही कभी होगा, थर्सडे और सैटरडे। टेलीग्राम पे लिंक चला जाएगा। पहला वाला में अमंग होगा, द नेगोशिएशंस अमंग, अमंग, लेकिन यहाँ पे तो एंड आ गया ना, एंड आ गया। अब आप बोलोगे कि मैम यहाँ भी तो तीन कंट्री है, इंग्लैंड है, रशिया है और अमेरिका है, तो आपने बोला है कि तीन से ज़्यादा के, दो से ज़्यादा के लिए तो अमंग लगता है ना, दो से ज़्यादा के लिए तो अमंग लगता है, तो आपने अमंग नहीं लगाया क्योंकि एंड आ गया, एंड के साथ बिटवीन, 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 तो कभी कभी दो से ज़्यादा है ना उसके लिए भी हम <clears throat> बिटवीन लगा देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वाला लिख लिया होगा। हाँ, और कभी कभी एक चीज़ और, एक चीज़ और बताना है कि कभी कभी बिटवीन हम कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जैसे डाई, डाई का मतलब है to, divide to, die to, तो कुछ ऐसे वर्ड्स हैं ना जहाँ पे दो से ज़्यादा होने के बावजूद भी हम वहाँ पे बिटवीन लगाते हैं। ओके, डिस्टिंग्विश दो से ज़्यादा है, बट डिस्टिंग्विश का मतलब ये है क्या, दो लोग में या दो ग्रुप में अंतर पता कर रहे हो। चूज बिटवीन, डिफरेंशिएट अमंग नहीं होगा, डिफरेंशिएट बिटवीन, लिंक अमंग नहीं होगा, link between, difference between, connection among नहीं है, कनेक्शन बिटवीन। तो पहले आप देखो मेरा ऐप बना हुआ है, यूसी लाइव ऐप बना हुआ है ना, जिसमें मैंने बैच भी शुरू किया था, बैच भी शुरू किया था, फिर अनअकैडमी ज्वाइन किया था तो उसको बंद कर दिया था। तो लिख लो, कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिसमें जो दो से ज़्यादा ही है क्यों ना हो, उसके साथ हम बिटवीन लगाते हैं। जैसे distinguish between, choose between, divide between, differentiate between, connection between, difference between, link among नहीं होगा, लिंक बिटवीन, रिलेशनशिप बिटवीन। हाँ बना हुआ है। चलो नेक्स्ट वाला। हाँ अब मुझे बताओ, I don't, I didn't want to choose, मैं सिंगर्स के बीच में, सिंगर्स वर्ड से दो भी हो सकता है, दो से ज़्यादा भी होता है, but choose, I want to choose between, is there any difference between, there is no connection among नहीं होगा, क्योंकि हो सकता है ना दो से ज़्यादा इंसिडेंट है, हो से, हो सकता है दो से ज़्यादा ब्रदर हो, हो सकता है दो से ज़्यादा सिंगर हो, क्योंकि प्लूरल है तो प्लूरल तो दो के लिए भी होता है, दो से ज़्यादा के लिए भी होता है, but all these words take between, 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 among नहीं होगा। I didn't want to choose, among नहीं, चूज बिटवीन, डिफरेंस अमंग नहीं है, difference between, connection between, link between, link between. और सेशंस अच्छे लगे तो लाइक भी कर देना है। अपना ऐप पे कोर्स दीजिए, अब तो मुझे आपसे पूछ पूछ के सब करना होगा ना, लाइक नहीं करते हो सेशन को। और भी होगा, divide the property between, divide word भी बिटवीन लेता है, ठीक है, चूज बिटवीन, लिंक बिटवीन, ये सब हो गया। अब अभी मैंने, आ, अभी मैंने आपको क्या बताया, अमंग, अभी मैंने आपको डिफरेंस किसके किसके बीच में बताया, बिटवीन में, बिटवीन और अमंग के बीच में डिफरेंस बताया। बिटवीन दो के लिए, अमंग दो से ज़्यादा के लिए। बिटवीन के साथ एंड आता है, अमंग के साथ एंड नहीं आता है, ठीक है, नहीं आता, ये सब बता दिया। और कभी-कभी दो से ज़्यादा होने के बावजूद भी अमंग ना लग के बिटवीन लगेगा, वो डिवाइड और डिफ्रेंशिएट वो सब वर्ड में बता दिया। अब एक वर्ड आता है, आपने सुना होगा, अमिड। अमिड, अमिड, मिड अलग है, ठीक है। मिड का मतलब होता है मध्य, मध्य। मिड का मतलब होता है एकदम बीच वाला पॉइंट। अगर hindi करोगे ना तो अम-, अमंग का मतलब भी के बीच, ठीक है, और अमिड का मतलब भी के बीच। शेयर द स्वीट्स, स्टूडेंट्स के बीच में मिठाई बांट दो। But amid is in sense of place, place, place के सेंस में, प्लेस, ठीक है, प्लेस, प्लेस के सेंस में। जैसे मैंने लिखा he was sitting, he was sitting amid या among his friends, he was sitting amid या अमंग हिज फ्रेंड्स। और दूसरा मैंने लिखा, हम्म, लिख दिया शेयर द स्वीट्स अमंग या अमिड द स्टूडेंट्स। तो बताओ क्या है? लाइक कर दिया है सेशन को, लाइक कर देना है। fixed preposition का 400 का fixed preposition मैंने करवा दिया है। नेक्स्ट वीक नए साल में फ्रेजल वर्ब करवाऊंगी। अब तो पुराना साल खत्म हो रहा है, अब मैं fixed preposition नए साल में होगा। fixed preposition का विनय है एक। हाँ तो बताओ क्या है? वो अपने दोस्तों के बीच में बैठा हुआ था, दोस्तों के बीच बैठा हुआ था तो जगह का सेंस आ रहा है ना, तो अम, आ, अमिड होगा ना, अमिड, अमिड, अमिड होगा, ठीक है। और मिठाइयों को दोस्तों के बीच में बांट दो तो जगह का सेंस नहीं आ रहा है, अमंग, अमंग, अमंग। और ठीक वही बात है जो मैंने अभी अमंग और अमंगस्ट में डिफरेंस बताया ना, वही डिफरेंस होता है अमिड और अमिड्स में, ठीक है। अमिड और अमिड्स जगह के सेंस में है और अमिड और अमिड्स में वही डिफरेंस है। अमिड्स वॉवल साउंड के पहले, लेकिन मॉडर्न इंग्लिश वॉवल कॉन्सोनेंट दोनों के साथ मान लेता है। बट अगर दोनों में चुनने की बात आ जाए तो देख लेना, जहाँ पे वॉवल होगा अमिड्स लगा देना, कॉन्सोनेंट है अमिड लगा देना, अमिड लगा देना, अमिड इज फ्रेंड। नेक्स्ट वाला आ जाओ। अब हाँ, अब मुझे एक चीज़ और बताना था कि वॉक्ड अमिड द ट्रीज, ये तो सही है। एक चीज़ मुझे और बताना था, अमिड वर्ड है ना, अमिड, ये जो अमिड और अमंग एक तो बताया मैंने, अमिड और अमंग के बीच का डिफरेंस, ठीक है। और एक चीज़ मुझे और बताना था कि ये जो अमिड है ना, अमिड है अनकाउंटेबल के लिए भी यूज होता है और काउंटेबल के लिए भी, बट अमंग इज हमेशा काउंटेबल, ठीक है। ये एक चीज़ और डिफरेंस लिख लेना, एक और डिफरेंस लिख लेना अमिड और अमंग। एक तो अमिड प्लेस के लिए, अमंग प्लेस के लिए नहीं होता है, और अमिड काउंटेबल अनकाउंटेबल दोनों के साथ, लेकिन अमंग इज ऑलवेज काउंटेबल। अब देखो, she has written a story of love, ये टेंशन के बीचों बीच इसने एक लव और होप का स्टोरी लिख डाला। हम्म, बताओ टेंशन के बीचों बीच, और टेंशन क्या है? टेंशन तो अनकाउंटेबल है, और अनकाउंटेबल चीज़ों के साथ अमिड तो नहीं मिलता ना। अमिड, अमिड लगाना, amid, amid. The robbers escaped, confusion के बीचों बीच ये चोर सारे बच के निकल गए। कंफ्यूजन भी अनकाउंटेबल है, बट अमंग तो काउंटेबल के साथ होता है। ये तो सही है। लिख लिया हमारे स्टूडेंट्स ने, हमने बहुत डिटेल में डिस्कस कर लिया between, among, amongst, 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 amid, midst. हाँ, अनकाउंटेबल के लिए हम अमिड का यूज़ कर लेंगे। टेंशन, कंफ्यूजन, ये सब अनकाउंटेबल चीज़ें हैं ना, एक टेंशन को हम नहीं गिन सकते हैं, तो वहाँ पे अमिड लगाना, अमिड टेंशन, ये भी हो गया। कहानी अमंग और अमिड वाली ख़त्म हो गई। अब आ जाओ विथ और बाय। विथ और बाय के बीच का डिफरेंस। वैसे ये बाय का बहुत सारा मतलब है। एक बाय का मतलब ना द्वारा भी होता है, the work was done by him, ये एक, एक बाय हम डूअर के लिए भी यूज करते हैं, कर्ता के द्वारा, पैसिव वॉइस में ना, कर्ता के द्वारा जो काम किया गया उसके लिए हम बाय का यूज करते हैं। जैसे the work, the work was done by him, work उसके द्वारा किया गया, तो एक बाय का मतलब ये भी होता है, ये तो सब बच्चों को पता है, बट एक डूअर के लिए, कर्ता के लिए यूज करते हैं। और एक बाय का मतलब होता है ना बिसाइड, एक बाय का मतलब बिसाइड भी होता है। बिसाइड का मतलब है बगल में, ठीक है, बगल में, बगल से नहीं, बगल, बिसाइड का सेंस भी जाता है। There is a, there is a house, या, या ऐसा लिख दो ना, he lives, he lives by the lake, तालाब के किनारे रहता है, तनाब, तालाब के किनारे उसका घर है, रहता है, ओके। तो यहाँ पे ये मत सोचना ही लिव्स, वो तालाब के द्वारा रहता है, यहाँ बाय का मतलब बिसाइड है, तालाब के बगल में रहता है, बट काम उसके द्वारा किया गया। तो यहाँ जो बाय ना हम डूअर के लिए लगा रहे हैं, डूअर के लिए, डूअर। और एक बाय टाइम भी बताता है as a preposition, I will come by two o'clock, three o'clock, time के लिए। अरे इसको क्या करूँ मैं, इसको ब्लॉक करूँ? अनअकैडमी पैसा ज़्यादा लेते हैं तो मैं क्या करूँ, अनअकैडमी मेरा थोड़ी है। अभी ना आप अगर टी सी एस टू थाउजेंड अगर आप कमेंट ऑफ नहीं करोगे ना, ब्लॉक हो जाओगे। इसका मतलब है कि आपको पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं है। अगर अनअकैडमी ज़्यादा पैसा ले रहा है तो यहाँ भी तो पढ़ा रही हूँ ना, आपको सिर्फ ये सब बातों में इंटरेस्ट है ना, कौन कम पैसा ले रहा कौन ज़्यादा ले रहा है। पढ़ने वाला बच्चा ना जहाँ भी पढ़ा रही हूँ चुपचाप पढ़ेगा। एक बाय टाइम भी बताता है, ठीक है, टाइम बताता है। तो आ, हाँ, हम यहाँ पे क्या डिस्कस करने वाले हैं ना, जो एग्जाम्स में क्वेश्चन आता है, एक तो बाय चलो बताता है बिसाइड, एक बाय का मतलब बिसाइड भी होता है, बगल में होता है। हम यहाँ यूज करेंगे बाय को डूअर के सेंस में, डूअर। हम बाय और विथ में डिफरेंस करेंगे। एक तो विथ का, चलो विथ का भी पहले मैं बता देती हूँ। विथ, एक विथ का मतलब होता है ना के साथ, ठीक है, साथ, और एक विथ हम इंस्ट्रूमेंट के लिए यूज करते हैं। पहले इसको लिख लो, फिर एरर कैसा आएगा मैं बता रही हूँ। एक विथ इंस्ट्रूमेंट के लिए, इंस्ट्रूमेंट के लिए ये सेंटेंस देखो, मैंने यहाँ पे लिखा, उम, Ram, Ram with his brother was ready to work. Ram अपने भाई के साथ रेडी था काम करने के लिए। तो यहाँ विथ का मतलब तो के साथ के सेंस में, के, के साथ के सेंस में है, ओके। हाँ तो नहीं होगा वैसे तो यूट्यूब से पढ़ो ना, के साथ के सेंस में। और यहाँ मैं एक और लिख रही हूँ, he killed, he killed the dog with a stick, उसने छड़ी से डॉग को मार डाला, ठीक है। तो यहाँ, यहाँ विथ का मतलब देख रहे हो, यहाँ विथ किस सेंस में यूज हो रहा है, यहाँ विथ किस सेंस में यूज हो रहा है, हाँ उसने छड़ी से मार डाला, तो यहाँ विथ इंस्ट्रूमेंट के सेंस में यूज हो, इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। तो एक विथ ना, जिस चीज से कोई कार्य करते हो, जिसके द्वारा कोई कार्य किया गया, उसके उसके लिए तो बाय लगाओगे, डूअर के लिए, और डूअर ने जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज किया है काम करने के लिए, उसके साथ विथ लगाओ। वैसे एक विथ का मतलब के साथ भी होता है, के साथ भी होता है। अभी मैं आपको एग्जांपल दूंगी। कहाँ से आए हो भाई? सीमा सोलंकी, आपको hindi समझ में नहीं आता है? कहाँ से आए हो? यूएस से आए हो आप? You are not able to understand Hindi. द्वारा किसको नहीं समझ में आता है? जैसे सच अ सिंपल hindi के साथ किसको नहीं समझ में आता है कि मेरे को hindi नहीं समझ में आता है? Okay, by is used, by has two meanings. One meaning of by is in sense of beside, बगल में, and the other is by is used in passive voice for doer, जिसके द्वारा काम किया गया। और with also has two meanings. With का भी दो मीनिंग होता है। एक with का मतलब होता है के साथ, the teachers with the students, teacher students के साथ, और एक with का मतलब होता है इंस्ट्रूमेंट के लिए। इतना सिंपल इंग्लिश नहीं समझ में आया है। आप अपना शट योर माउथ शुभम, वो ये पूछ रही है, वो वो पूछ रही है, आपको जवाब देने की जरूरत नहीं है। hindi नहीं समझ में आ रहा है। राम अपने भाई के साथ रेडी है और उसने डॉग को छड़ी से मार डाला। आपको स्पोक्स पर्सन इंटरलोक्यूटर बनने की जरूरत नहीं है शुभम चौधरी, कि वो ये पूछ रही होगी, वो वो पूछ रही होगी। चलो अब एरर कहाँ से आएगा? आप बोलोगे मैम आपने ये क्यों पढ़ाया, ये विथ और बाय को एक साथ कंपेयर करके क्यों पढ़ाया, इस पे रिलेटेड कैसा क्वेश्चन आता है? आता है, बिल्कुल अच्छा वाला क्वेश्चन आता है, ठीक है, अच्छा वाला क्वेश्चन आएगा। हाँ अब बताओ कि क्या होगा इसका आंसर। आ, वही लिखा है, विथ इंस्ट्रूमेंट वगैरह के लिए यूज होता है। He open the box with a screwdriver या by a screwdriver. Arbitrator, interlocutor और बैंकिंग ओम्बड्समैन बनने की जरूरत नहीं है। सब एक दूसरे का, वो ये पूछ रही होगी मैम, वो क्या पूछ रही है ना मेरे को पता है। देखो अच्छा बच्चा है, सब बच्चा से बोल रहा है सेशन को लाइक करो।
इधर आके हाय गाइस हाय गाइस करने लगो ना, तुरंत लाइक करना शुरू कर दोगे। हाँ, उसने छड़ी, उसने स्क्रू ड्राइवर से ब-, खोला ना, बट बाय तो हम डूअर के लिए यूज करते हैं, और यहाँ तो स्क्रू ड्राइवर इंस्ट्रूमेंट का काम कर रहा है ना, तो उसके साथ विथ लगा। ही कट हिज फिंगर, उसने चाकू से अपने नाइफ, आ, मतलब अपने उंगली काट लिया, तो knife is also acting as a instrument, और इंस्ट्रूमेंट के साथ विथ लगा, विथ विथ विथ। फाइनली आज हम लोग प्रेपोजिशंस खत्म करेंगे। हाँ, and tomorrow itself will start voice. जो भी पूछना है ना मेरे से पूछो, मैं हूँ ना सामने। आ, एक रुको, हाईवे मैन वाला एग्जाम्पल नहीं दिख रहा है, रुको, ये वाला पहले, हम्म, ये वाला पहले करो। हाँ, ये वाला सेंटेंस मुझे लाना था। ही वॉज किल्ड। नोट्स को बहुत क्रिस्प बनाओ, लेंदी लेंदी नोट्स नहीं बनाओगे पढ़ने का मन नहीं करे। ही वॉज, अब तीसरा एग्जाम्पल ये लिखो आप, he was killed dash a dagger. Dagger, dagger का मतलब होता है खंजर, खंजर मतलब बड़े, बड़ा वाला चाकू। नॉर्मल चाकू से तो सब्जी काट, काटते हैं, बड़े वाले खंजर। तो ये dagger is acting as an instrument, तो बाय अ डैगर नहीं होगा, with a dagger, with a dagger, ठीक है। और हाईवे मैन, वो चोर लुटेरे जो लोगों को हाईवे पे लूटते हैं, तो हाईवे मैन यहाँ पे डूअर है, और डूअर के साथ विथ मत लगाना, डूअर के साथ बाय लगाना। तो सेंटेंस क्या हुआ, he was killed with a dagger, खंजर से, इंस्ट्रूमेंट से मारा गया हाईवे मैन के द्वारा, बाय लगा, बाय। ये एग्जाम्पल लिखना। नोट्स को ऐसा बनाना है ना कि पढ़ने का मन करे बार बार, लेंदी लेंदी नोट्स नहीं बनाना। हाँ, मर्डर करते हैं बड़े चाकू से। बाय हाईवे मैन, ये एग्जाम्पल लिख लिया, और जो मैंने लिखा है ना वही वाला एग्जाम्पल है। देखो अभी मैंने बोला ना कि बाय किसके लिए, एक बाय का मतलब बगल में भी होता है। आपको ये सब उतना लिखने की ज़रूरत नहीं, बस आप लिख लिया, लिख लिया ना आपने कि बाय उसके लिए। अब मैं, हाँ, अब बताओ, he wrote the answers dash a pen. Pen instrument का काम कर रहा है, ठीक है, उसने पेन से आंसर को लिखा, इंस्ट्रूमेंट का काम कर रहा है तो विथ लगाना। But ink, ink is not a instrument, ink तो पेन के अंदर भरा जाता है, तो write the answers with ink नहीं होगा, write the answers in blue ink, in black ink, red ink, ऐसा टाइप से कुछ, ठीक है। In blue ink, with blue ink नहीं होगा, because ink is not acting as a instrument, but pen, pen is acting as a instrument. Okay, चलो वही वाला जो मैंने समझाया, घर, तालाब के बगल में घर है, यहाँ बाय का मतलब हो गया बिसाइड। एक बाय का मतलब द्वारा भी होता है, एक बाय का मतलब बिसाइड भी होता है। She came and sat by me, वो आई और मेरे बगल में बैठ गई, मेरे बगल में बैठ गई, beside. In blue ink, pen और, uh, पेंसिल के साथ विथ लगाना, with a pencil with a pen, but in blue ink black.
और यहाँ पे I will stand by you, I will stand by you मतलब मैं हमेशा तुम्हारे बगल में रहूँगा। थ्रू थिक एंड थिन मतलब अच्छे अच्छे और sad times, happy and sad times में मैं तुम्हारे बगल में खड़ा रहूँगा, मतलब मैं तुम्हारे साथ रहूँ। विथ अ पेंसिल, ये हो गया आपका। एक मैं बिसाइड और हाँ एक, एक तो वही ब-, जो लिखा था ना वही बताया। डूअर के लिए बाय, ये मत सोचना ना कि मैम ये क्यों आप हटा रहे हो, ये बता दिया। She was taken to the hospital by her, तो यहाँ काम हर कर रही है तो हर डूअर का काम है, ठीक है, ठीक वही है। उतना भर भर के नोट्स नहीं बनाना, नोट्स क्रिस्प रहना चाहिए, प्रैक्टिस भर भर के ज़बरदस्त। अब आ गया, शायद मुझे बिसाइड वाला मिलेगा, नहीं मेरे को एक, एक कहीं का कहीं का स्लाइड ना मेरे अब छूटा हुआ है, ये लिखो, ये वाला एक छूटा हुआ है बिसाइड, ये एग्ज़ाम का फेवरेट है, फेवरेट है बिसाइड और बिसाइड्स, हर एग्ज़ाम में आ जाता है, ठीक है। ये बिसाइड का मतलब होता है बगल में, बाय द साइड ऑफ, hindi में लिख लो बगल में, वो आया और मेरे बगल में बैठ गया। और ये बिसाइड्स में एस लग गया, एस लगने से भी इसका मतलब चेंज हो गया। इस बिसाइड्स का मतलब होता है के अतिरिक्त, इन एडिशन टू, के अतिरिक्त, के अलावा। एग्जाम्पल दे रही हूँ, बस अब खत्म ही है। देयर इज अ टेम्पल। एक दिन ना, एक दिन मैं किसी दिन प्रेपोजिशंस का बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स करवा दूंगी, ठीक है, कुछ कुछ कहाँ कहाँ से कैसे कैसे और भी एरर्स आता है। अभी तो मैंने क्या पढ़ाया, सिर्फ preposition of time पढ़ाया, प्लेस पढ़ाया, और अब मैं डायरेक्शन पढ़ाऊंगी। उसके बाद preposition लेंदी टॉपिक है, अभी तो आपने बहुत बेसिक पढ़ा, फिर आपको फ्रेजल वर्ब जो कि पढ़ा दिया है, fixed preposition पढ़ा दिया है, आप कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स पढ़ाऊंगी तो फाइनली प्रेपोजिशंस खत्म होगा। There is a temple beside my house, beside या besides English, he speaks French, beside या besides food, the pilgrims, pilgrims मतलब तीर्थयात्री, the pilgrims took some medicines. हाँ, आंसर बताना है। जब ये बैच पूरा तैयार हो जाएगा ना तो आपके लिए और इजी हो जाएगा। ए टू जेड ग्रामर जैसे हमने पूरा कर लिया है वोकैब, वैसे ग्रामर भी पूरा हो जाएगा। उसके बाद मैं भी कॉन्फिडेंटली बोल सकती हूँ कि जाओ वहाँ ग्रामर का बैच देख लो और यहाँ से प्रैक्टिस कर लो। तो पहला वाला में क्या है, घर के बगल में मंदिर है, और बगल में मतलब बिसाइड होगा, और इंग्लिश के अतिरिक्त उसको फ्रेंच भी आता है। भोजन के अतिरिक्त तीर्थयात्रियों ने दवाइयाँ भी, ये तो ईजी है, लिख लिया है। अब आ जाओ, अब हम लास्ट चलते हैं preposition ऑफ डायरेक्शन, बस थोड़ा सा बच गया है। Preposition ऑफ डायरेक्शन, हमने, हम लोगों ने पढ़ा preposition of time, प्लेस खत्म हो गया, मैंने टाइम खत्म कर दिया, प्लेस खत्म कर दिया, अब डायरेक्शन। preposition of time में आपने क्या पढ़ा था कि एट क्या बताता है, एग्जैक्ट टाइम, ठीक है। preposition of place में एट क्या बताता था, एग्जैक्ट प्लेस। वैसे ही preposition ऑफ डायरेक्शन में एट क्या बताएगा, एग्जैक्ट डायरेक्शन, एग्जैक्ट दिशा के लिए, डायरेक्शन के लिए। तो ही एम्ड, अगर hindi करेंगे ना, उसने बर्ड पर निशाना लगाया, उसने बर्ड पर निशाना लगाया तो पर वाला सेंस जा रहा है, लेकिन नहीं, ये तो सरफेस के लिए होता है ना, ऑन तो सरफेस वगैरह के लिए होता है। उसने एग्जैक्टली एम्ड एट, एम के साथ एट, एट लिखते जाना। द हंटर शॉट, यहाँ पे हंटर ने टाइगर पे निशाना लगाया और यहाँ हंटर ने टाइगर को मार ही डाला। आप बोलोगे कि मैम यहाँ पे तो आपने शॉट, शॉट, यहाँ पे शॉट के साथ एट लगाया, the hunter shot at the tiger, ठीक है। और यहाँ तो आपने कोई preposition नहीं लगाया बिकॉज यहाँ का मतलब अलग जा रहा है, ठीक है। यहाँ the hunter shot the tiger मतलब हंटर ने टाइगर को मार ही डाला, बट यहाँ उसने निशाना लगा, निशाना, तो बगैर preposition का भी शॉर्ट वर्ड आएगा। नेक्स्ट वन, अब आ जाओ टू और टूवर्ड्स। टू क्या डिनोट करता है? टूवर्ड्स की, टूवर्ड्स का hindi क्या होता है? की ओर, की तरफ। तो ये जो टू और टूवर्ड्स में क्या डिफरेंस है? ये जो टूवर्ड्स है ना, ये सिर्फ मूवमेंट बताता है from one place to another या from one destination to another, but towards जो है ये मूवमेंट के साथ साथ डायरेक्शन भी बताता है, ठीक है। टूवर्ड्स, टूवर्ड्स का hindi होता है की ओर, की तरफ। तो this towards denote, denotes direction और this to simply denotes movement from one place to another. ये क्या लिख रहा है भाई? फर्स्ट में बाय क्यों यूज किया है जबकि बिसाइड में बाय है ही? कौन वाला, कौन वाला पूछ रहे हो? फर्स्ट में कौन वाला क्वेश्चन पूछ रहे हैं बताइए, सेंटेंस लिख के बताइए कौन वाला आप क्या पूछ रहे हैं, मुझे नहीं समझ में आ रहा है। The work was done by he, by her, कौन सा एग्जाम्पल की बात कर रहे हो? I will stand by you, मैं तुम्हारे बगल में, स्टैंड बाय मतलब तुम्हारे बगल में रहूँ। सेंटेंस बताइए, ऐसे वेग क्वेश्चंस मत पूछिए। हाँ, तो टू सिर्फ मूवमेंट बताता है एक जगह से दूसरे जगह और टूवर्ड्स डायरेक्शन बताता है। अब बताओ कि ही वेंट टू स्कूल और he went towards the school, दोनों में से कौन सा करेक्ट है? दोनों में से कौन सा करेक्ट है? सेंटेंस लिख के मुझे भेजिए, सेंटेंस लिख के भेजिए ना, दोनों करेक्ट है। ही वेंट टू स्कूल मतलब वो सीधा स्कूल ही गया, but he went, uh, towards the school का मतलब क्या है? वो स्कूल की ओर गया, वो स्कूल की तरफ गया। नीचे वाले में ना पक्का उसका डेस्टिनेशन स्कूल था, यहाँ तो वो स्कूल ही गया, बट वो स्कूल की तरफ कोई सिनेमा मार्केट वगैरह कहीं चला गया। दोनों सही है। अ स्नेक वॉज मूविंग, एक स्नेक है ना, स्नेक का डेस्टिनेशन आप नहीं हो, स्नेक आपकी दिशा में, आपकी तरफ आ रहा था, टूवर्ड्स, आप शीशे की ओर, शीशे की तरफ मुड़े, तो डायरेक्शन बताया जा रहा है। Every day, every day I come at 11:30, ठीक है, मेरे यूट्यूब टाइमिंग <laughs> शुरू से ही 11:30। Every day means Monday to Friday, Monday to Friday. Many students ना, every day the students they join the platform, as a result of which na they get confused at what time the class starts, what are the topics we have to complete first. Prior to this also I have made a lot of videos. Suppose a newcomer comes to our channel, so how to start with the basics of grammar or vocab. I have done a lot of cloze test, miscellaneous practice, topic wise practice. Just give, give time, okay? Give Saturday and Sunday you are free na, so just try to browse, do the surfing of all the content provided on this platform. दोनों में टुवर्ड्स होगा। अब आ जाओ, he walked till the end of the road. आप बोलोगे ना वो रोड के अंत तक वॉक किया, रोड के और तक आ गया तो टिल मॉर्निंग, जैसे बोलते हो ना टिल मॉर्निंग, मॉर्निंग तक, टिल इवनिंग, टिल जनवरी, टिल 2020, ऐसा ऐसा। लेकिन ये टिल नहीं होगा क्योंकि टिल टाइम बताता है, बट यहाँ टाइम नहीं बता रहा है, यहाँ तो रोड के अंत तक वॉक किया। To the send the parcel, parcel आपके एड्रेस की ओर नहीं जाएगा, पार्सल एग्जैक्टली आपके डेस्टिनेशन पे पहुंचेगा, आपके एड्रेस पे पहुंचेगा। Address. There is a temple by my house, हाँ तो, अ, बिसाइड भी लगा सकते हो, बाय भी लगा सकते हो, दोनों का मतलब सेम ही है। घर के बगल में by is equal to beside. Can you tell me the way, आप मुझे स्टेशन का रास्ता बता सकते हो? स्टेशन की hindi में तो हम बोल सक-, बोल देते हैं ना, स्टेशन की ओर का रास्ता बताओ। स्टेशन की ओर उसे नहीं जाना है, उसे स्टेशन पहुंचना है। Can you tell me the way to the station, to to to. Next, अब आ जाओ अक्रॉस और अलोंग। एक तो अलोंग का मतलब के साथ भी होता है, ठीक है, Ram along with his friends, across और अलोंग। सपोज ये एक रोड है, ठीक है, रोड है, रोड के अलोंग वॉक कर रहे हो मतलब सीधे वॉक कर रहे हो, और रोड के अक्रॉस मतलब एक साइड से दूसरे साइड। तो अक्रॉस का मतलब होता है फ्रॉम वन साइड, ठीक है, from one side to another. और अलोंग का मतलब होता है एकदम सीधे, in the same line, in the same line. तो यहाँ पे एग्जाम्पल्स लिख रही थी, he walk along the road या he walked across the road. The clothes, the clothes were hung, hung, hung across या along the rope. दूसरा, he, there are trees, there are tall trees, बड़े बड़े पेड़ हैं, अक्रॉस या along the sea side.
जल्दी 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 अब ख़त्म किया जाए, बहुत टाइम हो गया, एक घंटे से भी ज़्यादा हो गया है। सेशंस अच्छे लग रहे हैं तो लाइक भी कर देना है। सी साइड है लास्ट वाला, लिखिए इसको मैं एक्सप्लेन करूँ और अब लास्ट ही है। हाँ चलो बताओ, ही वॉक्ड, दोनों करेक्ट है, दोनों करेक्ट है। He walked along the road भी हो सकता है, ही वॉक्ड अक्रॉस भी हो सकता है। रोड है, आप रोड के सीधे भी चल सकते हो, रोड के एक साइड से दूसरे साइड भी चल सकते हो, दोनों सही है। अब मुझे बताओ, कपड़ों को जो हैंग किया गया, जो रस्सी है, ऐसे रस्सी है, रस्सी में कपड़ों को हैंग किया गया, अक्रॉस नहीं है। अक्रॉस का मतलब एक साइड से दूसरे साइड नहीं, कपड़ों को एक ही कतार में, अलॉन्ग the rope, along. और नदी है, नदी के अक्रॉस पेड़ थोड़ी होता है। अक्रॉस मतलब नदी के यहाँ ऐसे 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 पेड़ थोड़ी होगा, नदी के किनारे किनारे पेड़ होगा, नदी के बीचों बीच कहाँ से हो। अक्रॉस का मतलब होता है ना, नदी के एक छोर से दूसरे छोर तक पेड़ नहीं है, नदी के एक छोर से दूसरे छोर तक ब्रिज हो सकता है, ब्रिज हो सकता है across the bridge, but clothes के लिए भी अलॉन्ग और इसके लिए भी अलॉन्ग। अब हम एक थ्रू वाले पे काम करेंगे। अक्रॉस नहीं होगा, there are tall trees across the sea side कहाँ से होगा? सपोज ये नदी है, ये नदी है तो नदी के अक्रॉस थोड़ी होगा पेड़, नदी के साइड साइड होगा, अलॉन्ग अलॉन्ग। अब हमारा लास्ट है, लास्ट वाला आ गया है थ्रू। अब लास्ट करके मैं ख़त्म करती हूँ। थ्रू, एक तो थ्रू का मतलब द्वारा भी होता है, किसी प्रोसेस से गुजरना। अब देखो, अब आप मुझे बोलोगे कि मैम थ्रू और अक्रॉस में क्या डिफरेंस, थ्रू और अक्रॉस में क्या डिफरेंस है। एक एग्जाम्पल दे रही हूँ। There is a the train, the train passed through या अक्रॉस द टनल। टनल का मतलब है सुरंग। आई कैन सी अक्रॉस या see through the tunnel, through the window, tunnel नहीं <laughs> विंडो, इसी में कवर हो जाए। अब लास्ट है, जैसे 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 देखो टनल बना हुआ है, कोई सुरंग है, सपोज ऐसे कर दिया, suppose there is a tunnel, ऐसा टनल बना हुआ है, तो अक्रॉस द टनल का मतलब होता है ना टनल के एक साइड से दूसरे साइड, ठीक है, ये अक्रॉस हो गया। लेकिन थ्रू द टनल का मतलब है, थ्रू का मतलब है अंदर से गुजरते हुए, थ्रू द टनल का मतलब है ये सर सुरंग से गुजरना, ये थ्रू हो गया। थ्रू का मतलब है आर पार के। तो अब मुझे बताओ कि ट्रेन जो है ये अक्रॉस द टनल थोड़ी पास करेगा, ट्रेन तो सुरंग के अंदर से गुजरेगा, आर पार वाला सेंस। अभी तो आपने preposition का ट्रेलर पढ़ा है, अभी fixed preposition है, फ्रेजल वर्ब है, जो कि मैंने पहले भी पढ़ाया है, फिर नया नया पढ़ा दूंगी।
उसी तरह जैसे मैं यहाँ पे हूँ और सपोज़ यहाँ पे एक खिड़की है, शीशे का है, तो मैं इस पार हूँ और मुझे उस पार की चीज़ें भी दिख रही हैं, ठीक है, इस पार हूँ, मुझे उस पार की चीज़ें भी दिख रही हैं, तो I can see through the window, through the window. High time वाला टॉपिक ना उसमें पढ़ा दिया है मैंने, टेंस में पढ़ा दिया है, टेंस में पढ़ा दिया है, थ्रू थ्रू। तो फाइनली हम लोगों ने आज वही क्लोथ्स वाला जो एग्जाम्पल वगैरह दिया था ना, ये सब आप यही सब है। There is a bridge across पहले भी पढ़ा दिया है, हंग अलोंग वही सब है, वही है। देयर आर टॉल ट्रीज जो मैंने लिखवाया है वही सब है, ठीक है। तो फाइनली एक बार लाइक तो बनता है ना, बहुत डिटेल में मैंने आपको preposition स्टार्ट किया था, बहुत डिटेल में ख़त्म भी किया, और fixed preposition तो चलते रहेगा। कल से वॉइस चैप्टर शुरू होगा। और चलो मैं अपने उसके बारे में बता दूं, ही स्वैम अक्रॉस द रिवर होगा, हाँ ये भी लिख लो। I can see through the window, he swam through the river नहीं होगा, थ्रू द रिवर नहीं होगा, वो नदी के ऊपर है स्विमिंग कर रहा है। ही स्वैम अक्रॉस द, एक छोर से दूसरे छोर। और जो टाइगर है लिख लीजिए, हाँ एक लाइक बनता है ना इसी बात पे, लाइक बनना चाहिए, लाइक करते रहोगे तभी तो मैं हड़बड़ी में नहीं डिटेल में आपको पढ़ाते रहूँगी, क्योंकि ये एक जैसे मैंने एक परमानेंट बैच डाला है ना वो कैप का, ए टू जेड भी एक परमानेंट बैच होगा ग्रामर का, और इस बैच से मुझे भर भर के सिलेक्शन मिलेंगे। कोई एक्सक्यूज़ नहीं चाहिए, कोई एक्सक्यूज़ नहीं चाहिए कि मैम हमने तो पेड बैच नहीं लिया था। आप बस बोलोगे कि हमने आपका यूट्यूब देख के एग्ज़ाम पहले भी निकालते थे, अभी भी निकाल रहे हैं और आगे भी निकालेंगे। अभी रिसेंट एक वीडियो आएगा जिन्होंने हम लोग के यूट्यूब से ही अपना निकाला है। हाँ, पीडीएफ पीडीएफ नहीं करना है, पीडीएफ से कोई नहीं पढ़ता है, अल्टीमेटली नोट से ही पढ़ता है।